नमस्ते भाई, welcome to the pundits. कैसे हैं आप सभी लोग? तो ये the pundits का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है। आप सभी स्टूडेंट इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लो। तो इस चैनल पर हम geometry की complete conceptual single video upload करने वाले हैं, जिसमें हमने geometry के चाहे वो ट्रायंगल हो, चतुर्भुज हो या सर्कल वृत्त हो, उसकी हर छोटी मोटी Theorems को, हर एक कंसेप्ट फॉर्मूले को बहुत डिटेल में मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन किया है। देखिए, पिछले कुछ टाइम में geometry जो पूछी जा रही है वो ऐसी है कि उसमें आपको कोई एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगाना, कोई अलग से कंस्ट्रक्शन नहीं करना, बहुत हाई तोपा वाले सवाल नहीं है। मतलब आप सिंपल सा फॉर्मूला रिजल्ट जानते हैं तो आप geometry के सवालों को कराओगे। geometry पूरे एडवांस मैथ का सबसे बड़ा चैप्टर है, पूरे मैथमेटिक्स में सबसे बड़ा चैप्टर है और बच्चों को इस सब सबसे ज्यादा डर लगता है। क्यों डर लगता है? क्योंकि बड़ा है इसलिए नहीं, क्योंकि इसमें बच्चे बार-बार भूलते रहते हैं। अकेले geometry में 200 से ज्यादा Theorems और फॉर्मूले हैं, तो हमने हर एक फॉर्मूले को बहुत डिटेल में यहाँ पे एक्सप्लेन किया है हिंदी और इंग्लिश में। बहुत मेहनत से मैंने वीडियो कंपाइल की है। जो भी बच्चे चाहे प्री की तैयारी कर रहे हैं, चाहे मेंस की तैयारी कर रहे हैं, इस सिंगल वीडियो को देखने के बाद मुझे नहीं लगता geometry का कोई भी सवाल आपसे गलत होगा। बहुत मेहनत से हमने आपके लिए वीडियो प्रिपेयर की है, आप इससे ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट उठाएँ और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करें।
हमने क्या किया कि geometry में जितने भी कंसेप्ट है, छोटे बड़े, हर कंसेप्ट की बनाई है हमने पीपीटी स्लाइड। मैं आपको कंसेप्ट का रिवीजन करवाऊँगा, ठीक है भैया। अगर एग्जामिनर ने डायरेक्ट Theorem बेस्ड सवाल दिए तो आप केवल इन कंसेप्ट के रिवीजन से ही उनको कराओगे, स्टूडेंट्स चलेगा। तो हम शुरू करते हैं आज की कहानी को, ट्रायंगल। सबसे पहले हम ट्रायंगल शुरू करेंगे। ये इसमें हम पढ़ेंगे ट्रायंगल की इनइक्वालिटी और ट्रायंगल के इंटीरियर और एक्सटीरियर एंगल के जो सवाल बनते हैं। आज की क्लास में हम क्या पढ़ेंगे? ट्रायंगल के आंतरिक कोण और बाहरी कोण के जो सवाल बनते हैं और ट्रायंगल की प्रॉपर्टी, किसी भी ट्रायंगल की इनइक्वालिटी पे जो सवाल बनते हैं वो करेंगे, ठीक है ना। चलिए मेरे प्यारे भाई, ट्रायंगल के तीन साइड, तीन वर्टेक्स, तीन एल्टीट्यूड, तीन एंगल, सम 180। ट्रायंगल की तीन भुजाएँ होती हैं, तीन हाइट होती है, सामने वाले वर्टेक्स से परपेंडिकुलर हाइट। ट्रायंगल का एरिया एक बटे दो base into height, one by two A H one, one by two B H two, one by two C H three. यानी कि किसी भी ट्रायंगल की साइड और उसके ऊपर हाइट का जो प्रोडक्ट है वो कांस्टेंट होता है, फिक्स वैल्यू होती है, ठीक है ना। हाइट क्या होता है मेरे दोस्तों? सामने वाले वर्टेक्स से जब हम परपेंडिकुलर डालते हैं, ये ट्रायंगल की हाइट कहलाती है, जैसे बेस ए पर ये हाइट है। हाइट का मतलब होता है ट्रायंगल किन दो पैरेलल लाइन के बीच बना, जैसे जो ट्रायंगल है इन दो समांतर रेखाओं के बीच बना है, इन दोनों समांतर रेखाओं के बीच की दूरी ट्रायंगल की हाइट कहलाएगी। तो ट्रायंगल की जो हाइट का रेशियो है वो साइड के रेशियो का रिवर्स होता है। हाइट का जो रेशियो है वो करस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो का रिवर्स यानी कि उल्टा होता है मेरे प्यारे भाई। आगे चलेंगे। अच्छा यहां से था क्या? ये सब मुझे बताने की जरूरत नहीं, आप जानते हैं कॉम्प्लीमेंट्री एंगल सम 90, सप्लीमेंट्री एंगल सम 180 डिग्री, ठीक है ना, ये बात आप जानते हैं। पैरेलल लाइन मेरे दोस्तों, पैरेलल लाइन आप जानते हैं, ऐसी लाइन जिनके दो लाइन, ऐसी दो रेखाएँ जिनके बीच की दूरी हमेशा बराबर रहे। अब अगर ये दो समांतर रेखाएँ उनकी ट्रांसवर्सल लाइन है तो ये करस्पॉन्डिंग एंगल बराबर होते हैं। जैसे यहाँ पे एंगल 1 एंगल 5 के बराबर होगा, समझ में आ रहा है भाई? है भाई एंगल 4 जो है मेरे दोस्तों आपका एंगल 8 के बराबर होगा, एंगल 2 एंगल 6 के बराबर होगा, जो एक जैसी जगह रखे हो बराबर होंगे। इंपॉर्टेंट है अल्टरनेट एंगल, अगर ये तो समांतर रेखाएँ तो अल्टरनेट एंगल, ये एंगल 4 और इधर साइड देखो ये एंगल छह बराबर होगा, ऐसे क्रॉस, ये दोनों एंगल आपस में बराबर होंगे, इनको बोलते हैं अल्टरनेट एंगल, एकांतर कोण। ऐसे ही एंगल तीन और एंगल पांच, ये दोनों कोण भी आपस में बराबर होंगे। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आया। अगला कंसेप्ट कि भाई ये दो समांतर रेखाएं हैं ए बी और सी डी, पैरेलल लाइन है, उनकी ट्रांसवर्सल लाइन तिर्यक रेखा है। तो भाई ये जो इंटीरियर एंगल बनते हैं एंगल चार और एंगल पांच, इनका जो योग होगा, इन दोनों एंगल का जो योग होगा, एंगल चार का और एंगल पांच का, इन दोनों एंगल का योग होगा 180 डिग्री, सब 180 डिग्री होगा। ऐसे ही यहां पर मेरे दोस्तों ये जो एंगल बनेंगे एंगल तीन और एंगल छह, इन दोनों एंगल का योग भी 180 डिग्री होगा, दोनों का योग 180 डिग्री होगा। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर आया। बेस्ट रिवीजन करवाता हूं मेरे प्यारे भाई, इससे बेस्ट रिवीजन नहीं हो सकता। अब जैसे मेरे दोस्तों पैरेलल लाइन है, समांतर रेखाएं ए बी, ये जो है इस तरीके से A B C D, A E B B F C G और डी एच, ये ट्रांसवर्सल लाइन है, ट्रांसवर्सल लाइन। समझ में आया? माना ये लेंथ स्मॉल ए है, ये स्मॉल बी है और ये आपका स्मॉल सी है मेरे दोस्तों। ये जो लेंथ है आपकी कितनी है, स्मॉल सी। समझ में आया? ए बी सी। ये लेंथ स्मॉल पी है, ये स्मॉल क्या है, स्मॉल आर है। ये कोई भी दो ट्रांसवर्सल लाइन है, रैंडम लाइन है मेरे दोस्त, यहाँ पे आपको चित्र में लग नहीं रहा कैसी आड़ी टेढ़ी कैसे भी खींच दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो जो रेशियो एबीसी का होगा सेम वही रेशियो पी क्यू आर का होगा, जो रेशियो एबीसी का होगा वही रेशियो पी क्यू आर का होगा। अगर ये समांतर रेखाएं, सीएचएसएल के पेपर में बहुत तगड़े सवाल आए इस पे, मैं आपको करवाऊंगा, ठीक है मेरे प्यारे बच्चे। अब देखिए यहाँ पे जो है समांतर रेखा है मेरे प्यारे स्टूडेंट, तो जो रेशियो लेफ्ट साइड में होगा वही रेशियो राइट साइड में होगा, ठीक है जी। नाउ अब ध्यान सुनिएगा, very very important concept, important concept है मेरे दोस्तों, ट्रेपेजियम में इस्तेमाल करता हूं मैं कंसेप्ट ट्रेपेजियम में। भाई समांतर रेखाएं हैं, ये उनकी ट्रांसवर्सल लाइन है, ये एम रेशियो एन है मेरे दोस्तों, एम रेशियो एन है, ए बी से बी सी का जो रेशियो वो एम रेशियो एन है। अगर ये रेशियो एम रेशियो एन है तो जाहिर सी बात है डी से ई एफ का रेशियो भी एम रेशियो एन ही होगा मेरे दोस्तों। तो ये जो रेशियो है ये एम रेशियो एन, एग्जैक्ट वैल्यू की जरूरत ना है, रेशियो से भी काम चल जाएगा, एम रेशियो एन है। आपको ये लेंथ दी है स्मॉल ए, ये लेंथ दी है स्मॉल बी, आपसे पूछा है बीई कितना होगा, बीई आपसे पूछा है, बीई बताओ कैसे करेंगे बच्चों। बी ये लेंथ दी है, ये लेंथ दी है, ये एम रेशियो एन दिया, बीई की लंबाई कैसे निकालेंगे भाई, इसकी मल्टीप्लाई इसमें एम गुणा बी, एम गुणा बी, इसकी मल्टीप्लाई इसमें क्रॉस मल्टीप्लाई ए गुणा एन, तो ए गुणा N plus B M upon में रेशियो का सम, रेशियो का सम एम प्लस एन, रेशियो का सम एम प्लस एन। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कंसेप्ट क्लियर है, मजा आ गया सर, आगे चलो, आगे चलते हैं मेरे दोस्तों। ये मैंने आपको समझाया है मेरे प्यारे भाई, ठीक है ना। ना इसके आगे मेरे दोस्तों जी मेरे प्यारे भाई, ट्रायंगल, ट्रायंगल क्या होता है, तीन भुजाओं से घिरी आकृति को ट्रायंगल कहते हैं। ट्रायंगल को दो उसमें बांटा गया, इक्विलेटरल, अ, साइड के बेसिस पे और एंगल के बेसिस पे मेरे दोस्तों। साइड के बेसिस पे इक्विलेटरल ट्रायंगल, समबाहु त्रिभुज, तीनों भुजाएं बराबर, तीनों कोण बराबर, साठ साठ डिग्री के। आइसोसेलेस ट्रायंगल, समद्विबाहु त्रिभुज, दो साइड बराबर होंगे, उनके सामने के एंगल बराबर होंगे, ठीक है ना। आइसोसेलेस ट्रायंगल मेरे दोस्तों, आइसोसेलेस ट्रायंगल में मेरे प्यारे भाई समद्विबाहु त्रिभुज में आइसोसेलेस नहीं है, सॉरी, स्केलन ट्रायंगल है, यहाँ पे गलत लिखा हुआ है मेरे दोस्तों। इक्विलेटरल ट्रायंगल, आइसोसेलेस ट्रायंगल और यहाँ पे आना चाहिए scalene triangle, scalene, scalene triangle, विषमबाहु त्रिभुज। छोटी मोटी चाहे कमजोर बच्चे हैं वो भी समझ पाएंगे मेरे दोस्त। स्केलन ट्रायंगल, विषमबाहु त्रिभुज, मतलब एक ऐसा त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं अलग लंबाई की हों, तीनों भुजाएं अलग लंबाई की तो तीनों एंगल भी अलग अलग होंगे, ठीक है ना। फिर एंगल के बेसिस पे एक्यूट एंगल ट्रायंगल, न्यून कोण त्रिभुज, न्यून कोण त्रिभुज, सारे एंगल 90 डिग्री से छोटे होंगे। राइट एंगल ट्रायंगल, समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज, एक एंगल 90 डिग्री का होगा। ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल, 90 डिग्री का एंगल कब होता है, ये एंगल 90 डिग्री है तो बाकी दोनों एंगल का सम भी 90 डिग्री होगा। ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल जिसमें एक एंगल ऑब्ट्यूस एंगल होगा, अधिक कोण 90 डिग्री से बड़ा, ठीक है जी। आगे चलेंगे नेक्स्ट कंसेप्ट की तरफ, ये बताइएगा मेरे प्यारे भाई, बहुत बेहतरीन सवाल।
ठीक है बच्चों, बताइएगा, ध्यान सुनेगा। देखिए मेरे दोस्तों नेक्स्ट कंसेप्ट की तरफ। किसी भी ट्रायंगल में सबसे बड़े एंगल के सामने की भुजा सबसे बड़ी और सबसे छोटे एंगल के सामने की भुजा सबसे छोटी होती है। लार्जेस्ट एंगल के सामने लार्जेस्ट साइड आएगी और स्मॉलेस्ट एंगल के सामने स्मॉलेस्ट साइड आएगी। जैसे यहाँ पे सपोज एंगल बी लार्जेस्ट है, एंगल बी सबसे बड़ा है ये वाला, तो इसके सामने की जो भुजा होगी स्मॉल बी ये लार्जेस्ट होगी। एंगल सी सपोज सबसे छोटा है तो इसके सामने की जो भुजा होगी स्मॉलेस्ट साइड होगी। अगला कंसेप्ट, ट्रायंगल की किसी भी भुजा की वैल्यू अदर टू साइड के मेरे दोस्तों डिफरेंस से बड़ी होती है और अदर टू साइड के सम से छोटी होती है। त्रिभुज की किसी भी भुजा की जो वैल्यू है मेरे दोस्तों, ट्रायंगल की किसी भी साइड की जो वैल्यू है वो अदर टू साइड के डिफरेंस से बड़ी होगी और अदर टू साइड के सम से छोटी होगी। जैसे साइड ए को पकड़ो, ए की वैल्यू बी माइनस सी तो से बड़ी होगी और बी प्लस सी से छोटी होगी। इस साइड बी की वैल्यू ए माइनस सी से बड़ी होगी और ए प्लस सी से छोटी होगी। अब जैसे मेरे दोस्तों आपके सामने ट्रायंगल आ गया पांच दस पंद्रह, क्या ये ट्रायंगल पॉसिबल है? नहीं, या दो साइड का सम तीसरी साइड के बराबर है। अब मैं आपसे पूछूं कि सात बारह पंद्रह, क्या ये ट्रायंगल पॉसिबल है? एक ट्रायंगल की साइड सात बारह पंद्रह, क्या ट्रायंगल पॉसिबल है? ऐसा नहीं कि आपको सारी प्रॉपर्टी चेक करनी पड़े, आप किसी भी एक साइड को पकड़ के चेक कर लो, किसी भी एक साइड को। सपोज मैंने सेवन को पकड़ लिया तो ट्रायंगल तभी पॉसिबल होगा जब सेवन की वैल्यू बाकी अदर टू साइड के डिफरेंस से बड़ी हो। पंद्रह बारह का डिफरेंस तीन से बड़ी और अदर टू साइड के सम से छोटी हो, पंद्रह प्लस बारह सत्ताईस से छोटी। हाँ जी, ऐसा है, सेटिस्फाई कर गया तो ये ट्रायंगल पॉसिबल है। ठीक है जी। तो ट्रायंगल की किसी भी भुजा की value sum of any two side is always greater than third side. त्रिभुज की मेरे दोस्तों किन्हीं भी दो भुजाओं का योग हमेशा तीसरी भुजा से बड़ा होगा। क्लियर है? अगला कंसेप्ट ये भी है मेरे दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है कि ट्रायंगल की किन्हीं भी दो साइड का सम हमेशा तीसरी साइड से बड़ा होता है। नेक्स्ट, ट्रायंगल की किन्हीं भी दो साइड का डिफरेंस हमेशा तीसरी साइड से मेरे दोस्तों छोटा होता है। Difference of any two side is always less than third side. Triangle की किन्हीं भी दो भुजाओं का अंतर हमेशा तीसरी भुजा से छोटा होता है। ये लिखा हुआ है कि ट्रायंगल की किसी भी साइड के वैल्यू बाकी दोनों साइड के योग से छोटी है। ट्रायंगल की किसी भी साइड के वैल्यू बाकी अदर टू साइड के डिफरेंस से बड़ी होती है। ठीक है ना, चलिएगा, घबराना नहीं है मेरे प्यारे भाई, वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट। आपको मजाक लग रहा होगा लेकिन मेंस के पेपर में सीधा यही रिजल्ट पूछा गया। तो मैंने आपके सामने तीन ट्रायंगल बनाए, एक एक्यूट एंगल ट्रायंगल, एक राइट एंगल ट्रायंगल, एक ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल। तीन त्रिभुज बनाए हैं हमने आपके सामने, तीन ट्रायंगल। अब यहां पे ध्यान से मेरे प्यारे बच्चों समझने की कोशिश करना। सपोज इस एक्यूट एंगल ट्रायंगल में ये वाला एंगल सबसे बड़ा है, ये वाला एंगल मैंने मान लिया कि लार्जेस्ट है, तो इसके सामने की भुजा स्मॉल सी भी लार्जेस्ट होगी। तो एक्यूट एंगल ट्रायंगल में सबसे बड़ी भुजा का स्क्वायर अदर टू साइड के स्क्वायर के सम से छोटा होता है। न्यून कोण त्रिभुज में सबसे बड़ी भुजा का वर्ग अदर टू साइड के स्क्वायर के सम से छोटा होता है। समझ में आया? राइट एंगल ट्रायंगल में ये एंगल लार्जेस्ट होगा नब्बे डिग्री का, तो इसका स्क्वायर बाकी अदर टू साइड के स्क्वायर के सम के बराबर होता है, पाइथागोरस थ्योरम। जबकि ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल में अधिक कोण त्रिभुज में ये एंगल सबसे बड़ा है, ये वाला, ये वाला एंगल, इसके सामने की जो भुजा है इसका स्क्वायर ये सबसे लार्जेस्ट होगा, साइड सी सबसे लार्जेस्ट होगी, इसका स्क्वायर बाकी अदर टू साइड के स्क्वायर के सम से हमेशा बड़ा होगा। तो बच्चों ये है ट्रायंगल के बनने की शर्त। ट्रायंगल, ये अब ट्रायंगल में भी स्पेशलिटी ढूंढनी है। ट्रायंगल में अगर हमें एक्यूट एंगल ट्रायंगल बनाना है तो इस बात को फॉलो करना चाहिए। सबसे पहले तो ट्रायंगल बनाने के लिए ये शर्त फॉलो होनी चाहिए, फिर ट्रायंगल में भी स्पेशल बनाना है ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल, तो तभी बनेगा जब ये बात फॉलो होगी, लार्जेस्ट साइड का स्क्वायर अदर टू साइड के स्क्वायर के योग से बड़ा होना चाहिए।
ठीक है स्टूडेंट, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। आगे चलते हैं नेक्स्ट। ट्रिपलेट बच्चों मैं आपको बता ही चुका हूं, ट्रिपलेट्स सारी पीपीटी मैं आपको अपलोड करवा दूंगा। राइट एंगल ट्रायंगल तीन चार पांच, पांच बारह तेरह, सात चौबीस पच्चीस, आठ पंद्रह सत्रह, आजकल ये फैशन में नए नए आए हैं। मैं फिर से एक बार रिमाइंड करा दे रहा हूं, पैंसठ बहत्तर संतानवे, उनतालीस अस्सी नवासी, तैतीस छप्पन पैंसठ, अड़तालीस पचपन तिहत्तर, वेरी वेरी पॉपुलर हो रहा अड़तालीस पचपन तिहत्तर, अट्ठाईस पैंतालीस तिरपन और बीस निन्यानवे एक सौ एक। Pythagorean triplet right angle triangle बनाते हैं, ठीक है ना। ओके, दिमाग में रखिएगा मेरे दोस्तों इन बात को, त्रिकोणमिति में भी हमने पढ़ाया है ये बात। आगे चलते हैं, चलो मेरे दोस्तों। उसके बाद ये, ये आप जानते हैं मेरे दोस्तों, मुझे बताने की जरूरत नहीं कि पाइथागोरस थ्योरम का कैसे इस्तेमाल करते हैं। दो रेखाओं के बीच झुकाव को कोण कहते हैं। देखो ट्रायंगल के तीन आंतरिक कोण होते हैं, तीनों का सम 180 डिग्री होता है। जब भी ट्रायंगल की किसी भुजा को आगे बढ़ाएंगे तो ये बनता है एक्सटीरियर एंगल, तो इंटीरियर एंगल के साथ साथ एक्सटीरियर एंगल भी बनता है। ये एक्सटीरियर एंगल बाह्य कोण एट वर्टेक्स ही है। अब मैं आपसे कहूं कि एंगल 70 डिग्री का है, तो आंतरिक कोण 70 है, बाह्य कोण कितना है 110 डिग्री का। आप बोलोगे हाँ जी सर ये तो आसान सी बात थी, कुछ इसमें बताने लायक नहीं है। आगे चलेंगे मेरे प्यारे भाई, कोण तो आप जानते ही हैं मेरे दोस्तों, एंगल तो आप जानते ही हैं, है भाई। एक्यूट एंगल 90 डिग्री से छोटा, राइट एंगल 90 डिग्री, ऑब्ट्यूस एंगल 90 से 180 के बीच में, ठीक है भैया। स्ट्रेट एंगल 180 डिग्री का, कंप्लीट एंगल 360 डिग्री का होता है, रिफ्लेक्स एंगल 180 से 360 डिग्री के बीच में होता है, ठीक है ना। एंगल के प्रकार हैं, आप सभी लोग जानते हैं। अभी धीरे धीरे वार्म अप कर रहे हैं, अभी मजा आएगा, ध्यान सुनेगा मेरे दोस्तों। यस, ये वाला कंसेप्ट जानेंगे मेरे प्यारे भाई सभी लोग, बहुत प्यार से समझिएगा। क्या उत्तर है भाई? देखिए दोस्तों, आपके सामने हमने ट्रायंगल बनाया है, ट्रायंगल एबीसी, सम, ये त्रिभुज है एबीसी, ठीक है भाई, ये त्रिभुज एबीसी है, एबीसी। मैंने एंगल बी का बाइसेक्टर खींचा है, ये बाइसेक्टर का मतलब समद्विभाजक, कोण समद्विभाजक। हमने कोण बी का बाइसेक्टर खींचा, हमने कोण सी का बाइसेक्टर खींचा, बी और सी का बाइसेक्टर यहां पे मिले हैं पॉइंट डी पर। तो ये जो एंगल होगा बीडीसी कितनी डिग्री का होगा? ये जो एंगल बीडीसी होगा, बीडीसी होगा 90 degree plus A by two. अब ये भूल जाओ ये क्या, ऊपर देखो, अगर मैं त्रिभुज के किन्हीं भी दो कोणों के इंटीरियर एंगल बाइसेक्टर खींचता हूं तो ये जो एंगल होगा BDC 90 degree plus A by two. Clear है? अगला कंसेप्ट सुनेगा, अगर मैंने ट्रायंगल की साइड एबी को आगे बढ़ाया, साइड एसी को आगे बढ़ाया, आगे बढ़ाने पर मैंने एंगल बी का एक्सटीरियर बाइसेक्टर खींचा, ये एंगल सी का एक्सटीरियर बाइसेक्टर खींचा, बाह्य कोण समद्विभाजक, तो ये जो एंगल बनेगा, ये जो एंगल बनेगा मेरे प्यारे भाई, ये एंगल ये कितनी डिग्री का होगा? ये बनेगा 90 degree minus A by two. ये एंगल ए है 90 degree minus A by two. तो interior bisector 90 degree plus A by two, exterior angle 90 degree minus A by two. आप जानते हैं कि ट्रायंगल के दो कोणों के बाइसेक्टर जहां पर मिलते हैं तीसरा भी वहीं पर मिलेगा और ये पॉइंट इन सेंटर होगा। तो यानी कि ये जो लाइन है मेरे दोस्तों, ये एंगल ए का भी बाइसेक्टर होगी और ये स्ट्रेट लाइन होगी। ये जो एडीओ है सीधी रेखा होगी मेरे दोस्तों, सीधी रेखा, ये आंतरिक कोण समद्विभाजक में है, यहां दोनों एक्सटीरियर एंगल बाइसेक्टर मिल रहे हैं बी और सी के। क्योंकि इन दोनों एंगल का सम 180 डिग्री हो रहा है, तो ये जो क्वाड्रिलेटरल बनता है बीडीसीओ, ये एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बनता है, चक्रीय चतुर्भुज बनता है। बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है मेरे प्यारे भाई। चलो सबसे पहले साइन रूल को, साइन रूल आप जानते हैं मेरे दोस्तों, साइन रूल कि किसी भी ट्रायंगल में साइड का जो रेशियो होता है वो अपोजिट एंगल के साइन के रेशियो में होता है। ए बटे साइन ए बराबर बी बटे साइन बी बराबर सी बटे साइन सी। साइड का जो रेशियो होता है वो अपोजिट एंगल के साइन के रेशियो में होता है। यहां से हम ट्रायंगल, ये प्रूफ भी इसका दिया हुआ है, इसका प्रूफ भी स्लाइड में अपलोड करवा दूंगा, ठीक है भाई।
ट्रायंगल का जो एरिया होता है वो होता है एक बटे दो साइड्स का प्रोडक्ट बीच के एंगल का साइन। जैसे मुझे ट्रायंगल का एरिया निकालना है, इसकी दो ही साइड दी है, बीच का एंगल दिया है, तो ट्रायंगल का एरिया हो जाएगा एक बटे दो साइड ए गुणा सी बीच के एंगल का sine, one by two side A गुणा बी बीच के एंगल का साइन, साइड बी गुणा सी बीच के एंगल का साइन। कंसेप्ट है मेरे दोस्तों, जानते हैं आप लोग। आगे चलते हैं अगले कंसेप्ट की तरफ मेरे दोस्तों, कोसाइन रूल मेरे प्यार में, कोसाइन रूल ध्यान से सुनेगा, ठीक है बच्चों। अच्छा, ये ट्रायंगल की साइड है एबीसी, तीनों साइड दी है। अगर मुझे ये वाला एंगल निकालना है कॉस ए, इस ये एंगल निकालना है तो एंगल कैसे निकालूँगा भाई, इसका कॉस ए होगा आजू बाजू की साइड के स्क्वायर का sum, B square plus C square minus A square upon two B C. समझ में आया, क्लियर है? अगर जैसे मुझे यहां से कॉस बी निकालना है तो बी क्या आएगा भाई, आजू बाजू की साइड के स्क्वायर का sum minus third side, A square plus C square minus B square upon two C A. Clear है भाई? इसका एडवांस वर्जन समझते हैं मेरे दोस्तों, ध्यान सुनेगा भाई। जैसे कोसाइन रूल लगता कहां है, कोसाइन रूल वहां लगता है जब किसी ट्रायंगल की दो साइड दे रखी है और एक एंगल दे रखा हो। ट्रायंगल की दो साइड दी हुई है, एक एंगल दिया हुआ, तीसरी साइड निकालने के लिए है भाई। जैसे मुझे साइड ये निकालनी है, ये साइड किसके सामने, एंगल ए के सामने, तो ए स्क्वायर बराबर होगा B square plus C square minus two B C cos A. A square बराबर B square plus C square minus two B C cos A. बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ठीक है, आपके सामने। ट्रायंगल का एरिया आप जानते हैं एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई, और हीरोन्स फॉर्मूला भी जानते हैं, ट्रायंगल का एरिया का Heron's formula root S, S minus A, S minus B, S minus C. आगे चलते हैं, अगला very very important concept, very very important concept, important. In any triangle ABC, आप कोई भी ट्रायंगल ले लीजिए मुंह उठा के, कोई भी ट्रायंगल बना लो मुंह उठा के एबीसी, ये परपेंडिकुलर डाला गया है साइड बीसी पर एडी, परपेंडिकुलर डाला गया है, इस परपेंडिकुलर पर ये लंब डाला गया है एडी बीसी पर लंब, इस लंब पर कोई भी पॉइंट ओ है, O is any point on side on perpendicular AD, perpendicular AD पर कोई पॉइंट ओ है। तो कंसेप्ट ये कहता है मेरे दोस्तों कि एबी का स्क्वायर, ध्यान सुनिएगा सॉरी, ये एबी का स्क्वायर प्लस ओसी का स्क्वायर, एबी का स्क्वायर प्लस ओसी का स्क्वायर बराबर होगा, किसके बराबर होगा, एसी का स्क्वायर प्लस ओबी का स्क्वायर। यानी कि इन चार वैल्यू हैं, तीन वैल्यू देगा और आपसे चौथी वैल्यू पूछेगा, ओ कोई भी पॉइंट एल्टीट्यूड पे, तो A B square plus O C square बराबर होगा अभी O B square plus A C square. मुझे लगता है मेरे भाइयों को ये कंसेप्ट समझ में आया है। तो साइन रूल और कोसाइन रूल अच्छे से समझ में आ गया। अब आगे चलते हैं मेरे दोस्तों, स्टुअर्ट Theoreम। आज की क्लास में सारे कंसेप्ट हम लेंगे। स्टुअर्ट Theoreम, स्टुअर्ट Theoreम बहुत इंपॉर्टेंट Theoreम है स्टुअर्ट Theoreम, ठीक है ना, गोरी Theoreम। सीवीएन तो आप जानते ही ना, सीवीएन, सीवीएन का मतलब होता है ट्रायंगल में वर्टेक्स को अपोजिट साइड के किसी भी पॉइंट से मिला दो, ये सब सीवीएन कहलाती है। सीवीएन साइड को, साइड के किसी भी पॉइंट को अपोजिट वर्टेक्स से मिलाने वाली लाइन। अब जैसे दोस्तों ट्रायंगल एबीसी है, वर्टेक्स ए के सामने स्मॉल ए, ये स्मॉल बी, स्मॉल सी, और ये एक सीवीएन है मेरे दोस्तों, सीवीएन, इसकी लंबाई है एक्स, ये लेंथ मेरे दोस्तों एम है, ये लेंथ यहां से यहां तक की एम है, और ये लेंथ जो है यहां से यहां तक की एन है। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। तो अगर आपको ए दिया है, बी दिया है, एम दिया है, एन दिया है, और आपको सीवन की लंबाई पूछी जाए, सीवन की लंबाई तो कैसे निकालेंगे, वो निकालेंगे स्टुअर्ट Theoreम से। भाई इसकी यहां मल्टीप्लाई करेंगे, ए स्क्वायर एन, इसकी मल्टीप्लाई यहाँ पे करेंगे ए स्क्वायर एन, थोड़ा मुश्किल है ये, ए स्क्वायर एन, इसकी मल्टीप्लाई यहाँ पे करेंगे B square M plus B square M बराबर, बराबर क्या आएगा मेरे दोस्तों, A square N plus B square M बराबर, इस एक्स स्क्वायर की सी में गुणा करेंगे, X square C, X square C, C one का स्क्वायर की तीसरी साइड में गुणा, एक्स स्क्वायर सी प्लस फिर इन तीनों की गुणा एम गुणा एन गुणा सी प्लस एम एन सी। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना, ये है। अब आपको इसमें से कोई भी, ठीक है भाई, पाँच वैल्यू को भी चार वैल्यू देगा और आपसे जो पांचवी वैल्यू पूछ लेगा, ठीक है ना, A square N plus B square M बराबर X square C plus M गुणा एन गुणा सी, ठीक है बच्चों। नाउ ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है इन आइसोसेलेस ट्रायंगल। अगर आपके पास आइसोसेलेस ट्रायंगल है, अगर आपके पास समद्विबाहु त्रिभुज है, समद्विबाहु त्रिभुज दो साइड बराबर है भाई, ये भी स्मॉल ए होगी, ये भी स्मॉल ए होगी, ठीक है भाई, दो साइड बराबर है, और इसकी एक सी होगी मेरे दोस्तों, सी वन। ये सी वन की जो लंबाई है, ये लेंथ एम है, ये एन है। तो आइसोसेलेस ट्रायंगल में खास बात क्या है कि साइड ए और बी बराबर होती है, ए और बी बराबर। यहाँ ए और बी को अगर मैं बराबर रखूँगा तो ये रिजल्ट बन जाएगा, ए और बी को बराबर करेंगे तो एम प्लस एन दोनों साइड से कट जाएगा, एम प्लस एन और सी कट जाएगा, एक्स स्क्वायर बराबर A square minus M N. Very very important concept in isosceles triangle. Isosceles triangle में सी वन निकालना सबसे आसान है, दो साइड बराबर होंगी, special case in isosceles triangle, X square बराबर ए स्क्वायर माइनस एम एन, ये एक्स स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर माइनस एम गुणा एन, एक्स स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर माइनस एम गुणा एन, ठीक है भाई। आपको यहाँ पे कोई भी जो है तीन वैल्यू देगा और चौथी वैल्यू आपसे पूछ लेगा। ये तो है किसी भी ट्रायंगल में लग जाएगा। आइसोसेलेस ट्रायंगल में स्पेशल केस है कि अगर किसी समद्विबाहु त्रिभुज के दो साइड बराबर यहां से एक सीवन खींची जाती है तो इसी स्टुअर्ट Theorems में ए और बी को बराबर कर दो, ए और बी को बराबर कर देंगे तो कट जाएगा, तो एक्स स्क्वायर बराबर आएगा सी वन का स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर माइनस एम गुणा एन। यहां ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। आगे चलते हैं, इंटीरियर एंगल बाइसेक्टर Theorems, आंतरिक कोण समद्विभाजक प्रमेय। इंटीरियर एंगल बाइसेक्टर Theorems, कोई भी ट्रायंगल बना लीजिए मुंह उठा के, अगर आप उसका बाइसेक्टर खींचते हैं, मैंने एंगल ए का बाइसेक्टर खींचा, ये साइड बीसी को पॉइंट डी पे मिलता है, तो एंगल बाइसेक्टर अपोजिट साइड को उसी रेशियो में डिवाइड करता है जिस रेशियो में एंगल बनाने वाली साइड होती है। आपने एंगल ए का बाइसेक्टर खींचा, एंगल ए बनाने वाली साइड कौन सी है, ए बी और एसी, तो ए बी से एसी का रेशियो वही होगा, तो ए बी के नजदीक क्या है बीडी, एसी के नजदीक क्या है डीसी, जो रेशियो बीडी से डीसी का होगा आंतरिक कोण समद्विभाजक प्रमेय, जो रेशियो ए बी से एसी का होगा सेम वही रेशियो बीडी से डीसी का होगा, ठीक है ना। एंगल बाइसेक्टर अपोजिट साइड को उसी रेशियो बांटेगा जिस रेशियो में एंगल बनाने वाली भुजाएँ होंगी, ठीक। आगे चलते हैं नेक्स्ट। अब ये इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है मेरे दोस्तों, लेंथ ऑफ एंगल बाइसेक्टर। इन सारे कंसेप्ट की पीपीटी अपलोड है, जिन बच्चों ने कंसेप्ट भी नहीं पढ़े हैं आज तक तीनों geometry के अच्छे से, अगर वो इन पीपीटी को भी देख लेंगे और अच्छे से लर्न कर लेंगे तो 90% डायरेक्ट Theorems के सवाल हो जाएँगे। कि आजकल पेपर में बहुत क्रिएटिव सवाल नहीं आ रहा है, डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड सवाल आ रहा है, डायरेक्ट रिजल्ट बेस्ड geometry में, ठीक है भाई, चलेगा। पेपर में कभी-कभी आ जाता है एंगल बाइसेक्टर की लंबाई निकालने के लिए, एंगल बाइसेक्टर की लंबाई, जैसे एक ट्रायंगल है एबीसी, कोई भी ट्रायंगल बना लो उठा के एबीसी, वर्टेक्स ए के सामने एक साइड स्मॉल ए, वर्टेक्स बी के सामने एक साइड स्मॉल बी, ये एंगल बाइसेक्टर है, दिस इज एंगल बाइसेक्टर, ये एंगल बाइसेक्टर है, theta theta, CD is angle bisector of angle BCA, ये लेंथ मेरे दोस्तों एम है और ये लेंथ एन है। एंगल बाइसेक्टर की जो लंबाई है वो एक्स है, तो एक्स स्क्वायर बराबर एक्स स्क्वायर बराबर इनकी गुणा A into B minus M गुणा एन, एक्स स्क्वायर बराबर A B minus M N, X square बराबर A B minus M N, X square बराबर A B minus M N, very important concept. X square बराबर A into B minus M into N, X square बराबर A B minus M N, A B minus M N. बात समझ में आ गई? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आ गई है। एंगल बाइसेक्टर की लंबाई निकालने के लिए इसमें कंफ्यूज मत होना इन दोनों में, ये special case in isosceles triangle है, आइसोसेलेस ट्रायंगल की सीबीएन, ये एंगल बाइसेक्टर की लंबाई है, दिखने में दोनों लगभग एक जैसे हैं, नाउ आगे चलेंगे, एक्सटीरियर एंगल बाइसेक्टर थ्योरम, बाह्य कोण समद्विभाजक प्रमेय, बाह्य कोण समद्विभाजक प्रमेय, ठीक है भाई। एक्सटीरियर एंगल बाइसेक्टर थ्योरम, बाह्य कोण समद्विभाजक प्रमेय। भाई आपके सामने ट्रायंगल एबीसी है मेरे दोस्तों, ठीक है बच्चों, ये ट्रायंगल एबीसी है, हम इस ट्रायंगल की बात कर रहे हैं, इस ट्रायंगल की। तो इसमें ट्रायंगल का इंटीरियर नहीं, एक्सटीरियर बाइसेक्टर खींचा गया। I am talking about this triangle. Side AB बड़ी है, एसी छोटी है, एबी बड़ा है, एसी छोटा है, ठीक है ना। ऐसा नहीं है भैया, भाई अगर आप ये साइड छोटी ले लोगे, बड़ी ले लोगे, सपोज आपने पाँच ले लिया, नौ ले लिया, अब इसको आगे बढ़ाओगे तो ये एक्सटीरियर बनेगा। अब इसका एक्सटीरियर बाइसेक्टर क्या, इसका एक्सटीरियर बाइसेक्टर खींचोगे क्या तीसरी साइड को कहीं मिलेगा? कहीं नहीं मिलेगा। तो भाई ये आपका है, यहाँ पे साइड ए बी बड़ी है, एसी छोटी है, तो आपने एंगल ए का एक्सटीरियर एंगल लिया, ये vertex angle at exterior angle at vertex A है, ये एंगल ए का बाह्य कोण है, है ना, बाह्य कोण एट वर्टेक्स ए। आपने इसका बाइसेक्टर खींचा, तो ये जो बाइसेक्टर है, ये एक्सटीरियर जो बाइसेक्टर है, ये तीसरी साइड जो है उसको आगे बढ़ाने पर मिलता है डी को, आगे बढ़ाने पर मिलता है डी को, ठीक है ना। एंगल ए का जो बाइसेक्टर है, एक्सटीरियर बाइसेक्टर, वो तीसरी साइड बीसी को आगे बढ़ाने के पर पॉइंट डी पर मिलता है। तो कंसेप्ट क्या है, अभी भी वही कंसेप्ट लगेगा, एंगल बनाने वाली साइड का वही रेशियो होगा जिस रेशियो में एंगल बाइसेक्टर अपोजिट साइड को डिवाइड करेगा। भाई एंगल ए, भाई ठीक है जी, एंगल ए बनाने वाली साइड मेरे दोस्तों कौन सी है, ए बी और एसी। तो ए बी से एसी का रेशियो क्या आएगा, ए बी से एसी का रेशियो क्या आएगा, कहां पे मिल रहा है, पॉइंट डी पर। तो डी से ए बी की दूरी लेनी है डीबी, डी से एसी की दूरी लेनी है डीसी, तो डीबी रेशियो डीसी बनेगा मेरे दोस्तों। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, समझ में आया। एबी से एसी का ratio, angle exterior angle A बनाने वाली साइड कौन सी है, एबी और एसी। एबी से एसी का रेशियो क्या आएगा, ये एंगल बाइसेक्टर अपोजिट साइड को कहां पे मिल रहा है, बीसी को आगे बढ़ाने पर डी पर मिल रहा है, तो डीबी और ये डीसी, डीबी से डीसी। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बहुत बढ़िया। देखो सबसे पहले कंसेप्ट भाई, जैसे ट्रायंगल है, ट्रायंगल ए बी सी ट्रायंगल है, हमने इस ट्रायंगल की सीवीएन खींची है ए डी सीवीएन, तो ये सीवीएन बेस जिस रेशियो में बेस डिवाइड होगा ट्रायंगल का एरिया भी उस रेशियो में डिवाइड होगा। अगर आप किसी ट्रायंगल की सीवीएन खींचते हैं, सीवीएन मतलब वर्टेक्स को अपोजिट साइड के किसी पॉइंट से मिला दो, तो दो ट्रायंगल बन जाएंगे, ट्रायंगल एडीबी और ट्रायंगल एडीसी। इन दोनों ट्रायंगल के एरिया का रेशियो क्या होगा मेरे दोस्तों, बीडी बाई डीसी। जो बेस का रेशियो है बीडी से डीसी का, वही एरिया का रेशियो होगा। अगर एडी मीडियन है, मीडियन का मतलब ये माध्यिका, अगर ये एडी मीडियन है, इफ वाला केस देखो, अगर एडी मीडियन है तो बराबर होगा वन रेशियो वन, यानी कि ये एरिया का रेशियो भी वन वन होगा। इसका मतलब मीडियन ट्रायंगल को दो इक्वल एरिया में डिवाइड करती है। समझ में आया? Geometry में इतने कंसेप्ट हैं बेटा, इतने कंसेप्ट हैं क्या बताएं। तो मेरे प्यारे भाई, तो ट्रायंगल एडीबी और एडीसी के एरिया का रेशियो बेस के रेशियो के बराबर होगा। मैं आपसे कहता हूं कि अगर ये रेशियो तीन रेशियो पांच है तो ट्रायंगल एडीबी और ट्रायंगल एडीसी के क्षेत्रफल का रेशियो भी तीन रेशियो पांच होगा। ये सवाल, ये कंसेप्ट है मेरे दोस्तों, ठीक है ना। इस कंसेप्ट का प्रूफ भी लिखा हुआ है यहां पर। अब जैसे स्टूडेंट मैं आपसे एक सवाल पूछ लेता हूं, ये सवाल, ठीक है ना, सवाल आपके सामने कि भाई एक स्क्वायर है ए बी सी डी, एक स्क्वायर एक वर्ग है, ये वाला एंगल इसका डायगोनल है बीडी, ये एंगल पंद्रह डिग्री का है। तो सवाल पूछ लेता हूं कि ट्रायंगल डीसीपी यानी कि ये ट्रायंगल डीसीपी और स्क्वायर एबीसीडी के एरिया का रेशियो क्या होगा, हमने आपसे सवाल पूछ लिया, ठीक है जी। तो आप कहोगे सर अगर ये पंद्रह डिग्री है तो ये सेवेंटी फाइव डिग्री है, ओके, स्क्वायर का एंगल नब्बे डिग्री होता है। आपसे पूछा है इस, इस, इस ट्रायंगल डीसीपी के एरिया और पूरे स्क्वायर के एरिया का रेशियो। अगर आप ध्यान से सुनेंगे मेरे दोस्तों, लॉजिकली सुनेगा, ट्रायंगल डीसीबी को, ट्रायंगल बीसीडी को ध्यान से देखो, ये सीवन है, ये सीवन है।
आपको यहाँ पे दो ट्रायंगल दिखाई दे रहे हैं, ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल। भाई किसी भी ट्रायंगल का एरिया होता है एक बटे दो एक्स वाई, एक बटे दो साइड, बीच के एंगल का साइन। यहाँ पे दो ट्रायंगल दिखाई दे रहे हैं भाई, दोनों में ये वाली साइड कॉमन है, ये वाली साइड दोनों में कॉमन है, और ये स्क्वायर की साइड बराबर है ही, यानी कि इन दोनों ट्रायंगल में साइड बराबर है। तो ट्रायंगल का एरिया किस पे डिपेंड करेगा? डायरेक्टली साइन थीटा पे, यानी कि जो बीच के एंगल का रेशियो होगा ट्रायंगल का एरिया भी उसी रेशियो में होगा। तो यानी कि ट्रायंगल डीसीपी और ट्रायंगल बीसीपी, इन दोनों के एरिया का रेशियो क्या होगा भाई? ये कंसेप्ट का इस्तेमाल करा भाई, साइड बराबर है तो एरिया का रेशियो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा साइन थीटा के। ये 75 डिग्री है, 15 डिग्री है, तो साइन 75 बटे साइन 15, साइन 75 ये होता है, साइन 15 डिग्री रूट थ्री माइनस वन बटे टू रूट टू, तो ये आ गया। यानी कि ट्रायंगल डीसीपी का area root three plus one है, अगर इसका area root three plus one है, रूट थ्री प्लस वन, तो भाई इसका एरिया है रूट थ्री माइनस वन। तो पूरे स्क्वायर का एरिया क्या आएगा भाई? इन दोनों को जोड़ूँगा तो दो रूट तीन आएगा, पूरे स्क्वायर का एरिया डबल हो जाएगा तो दो रूट तीन का भी डबल, चार रूट तीन पूरे स्क्वायर का एरिया आ जाएगा। समझ में आया? तो root three plus one upon चार रूट तीन। क्लियर? मुझे लगता है कि ये कंसेप्ट आपको समझ में, देखो मेरे पास इतना ही टाइम है, समय है, समझ पाए तो ठीक है, नहीं समझ पाए तो जयराम जी की आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना। अगला कंसेप्ट बड़े प्यार से कंसेप्ट समझाऊँगा मेरे दोस्तों, ठीक है जी। जैसे मेरे दोस्तों हम आपके सामने ट्रायंगल बनाएँ, ठीक है ना, कंसेप्ट कंसेप्ट भी समझाए ना तो भी कम से कम एक हफ्ते क्लास चलेगी geometry का। अगर मैं कंसेप्ट कंसेप्ट भी समझाऊं आपको, एक भी सवाल ना करवाऊं। हाँ जी, पचहत्तर पंद्रह की वैल्यू याद करनी पड़ती है बेटा अशोक। ये ट्रायंगल एबीसी है, अगर इस ट्रायंगल की मेरे दोस्तों साइड एबी पर कोई पॉइंट डी है, एसी पर कोई पॉइंट ई है, इस प्रकार से, ठीक है ना, रैंडम पॉइंट है, कोई मिड पॉइंट वगैरह नहीं है। ट्रायंगल एबीसी की साइड एबी और एसी पर दो पॉइंट है मेरे दोस्तों, डी और ई। तो आप मुझे ये बताओ कि इन दोनों ट्रायंगल एबीडी, ट्रायंगल एबीडी और triangle ABC, A sorry triangle A DE, छोटे ट्रायंगल है भी दोस्तों, और बड़े ट्रायंगल एबीसी, इन दोनों के एरिया का रेशियो क्या होगा? ए आर मतलब एरिया, एरिया का रेशियो क्या होगा, ये मैं आपसे जानना चाहता हूँ बच्चों, हैं? ठीक है भाई, ट्रायंगल एडीई और ट्रायंगल एबीसी, इन दोनों ट्रायंगल के एरिया का रेशियो क्या होगा, जल्दी से जवाब देंगे आप लोग हमें, फटाफट जवाब दें। देखो बच्चों, जब भी ऐसा सवाल है, छोटा ट्रायंगल एडी बड़ा triangle ABC, random point D और ये वाला एंगल थीटा दोनों में कॉमन है, जहाँ कॉमन एंगल है वो देखना है। भाई किसी भी ट्रायंगल का एरिया होता है एक बटे दो साइड का प्रोडक्ट, छोटे ट्रायंगल में साइड एडी है, ये ए है, बीच के एंगल का sine sine theta, one by two AD गुणा एई, बीच के एंगल का साइन साइन थीटा, बोलो बात समझे, अपॉन बड़े ट्रायंगल में भी थीटा के आजू बाजू ए बी और एसी, यानी कि वन बाई टू ए बी गुणा ए सी, बीच के एंगल का साइन यानी कि साइन थीटा, ये होगा एरिया। अगर गौर से देखा जाए तो साइन से साइन कट जाएगा, आधे से आधा कट जाएगा, तो बचा क्या, ये एरिया बचा कि नहीं बचा, ये बचा। यानी कि छोटे बड़े ट्रायंगल के एरिया का रेशियो जो कॉमन एंगल है उसकी आजू बाजू के साइड का प्रोडक्ट करना है, जो कॉमन एंगल है उसके आजू बाजू के साइड का प्रोडक्ट करना है। अब जैसे आपके सामने सवाल ये आ गया कि भाई ये रेशियो एडी से बीडी का छह रेशियो पांच है और ये रेशियो आपका मेरे दोस्तों दो रेशियो सात है, दो रेशियो सात। तो सवाल ये आ गया आपके सामने कि ट्रायंगल एडीई और क्वाड्रिलेटरल डीईसीबी, इनके एरिया का रेशियो क्या होगा। ये सवाल आ गया आपके सामने कि एक त्रिभुज एबीसी है, साइड एबी पर एक पॉइंट डी है, एसी पर एक पॉइंट ई, इस प्रकार है कि एडी से बीडी का रेशियो छह पांच है, ए से ईसी का रेशियो दो सात है, तो छोटा ट्रायंगल एडीई और बड़े ट्रायंगल एबीसी के एरिया का रेशियो क्या होगा, जवाब देंगे, बताओ बच्चा।
देखो बच्चों बताओ, देखिए मेरे पर ऐसा सवाल आएगा तो छोटे बड़े ट्रायंगल का एरिया निकलेगा मेरे दोस्तों, ठीक है ना। अब छोटे ट्रायंगल में थीटा के आजू बाजू कौन सी साइड है, 6 और 2। बड़े ट्रायंगल में थीटा के आजू बाजू कौन सी साइड है, ये 11 है और ये 9 है, 11 और 9। तो कितना आ जाएगा मेरे दोस्तों, तीन दूनी छह और तीन तीन नौ, यानी कि चार बटे तैतीस। ये छोटे बड़े ट्रायंगल के एरिया का रेशियो है। ये छोटे ट्रायंगल का एरिया 4 है तो पूरे बड़े ट्रायंगल का 33 है, तो क्वाड्रिलेटरल का कितना बचेगा, 33 में से 4 माइनस करेंगे 29, चार रेशियो उनतीस ही आ गया। हो सकता है आपको यहाँ पे किसी को कोई वैल्यू दे दे और वैल्यू दे के कुछ पूछ ले तो हो जाएगा। सब लोग अपनी कॉपी में हेडिंग डालेंगे बेटा सिमिलरिटी, समरूपता, त्रिभुजों की समरूपता। स्लाइड देखो पहले आप करो। देखो भाई, दो ट्रायंगल सिमिलर कब कहलाते हैं, अगर किसी ट्रायंगल के दो एंगल बराबर हैं तो सिमिलर हो जाएंगे, समरूप। दो एंगल बराबर है तो तीसरा एंगल ऑटोमेटिकली बराबर हो जाएगा। सिमिलर ट्रायंगल का मतलब यह है कि इन दोनों ट्रायंगल का साइज अलग-अलग है लेकिन इनकी शेप सेम है। ये देखने में छोटे बड़े हो सकते हैं बट इनकी शेप जो है वो सेम होगी। जैसे यहां दो ट्रायंगल बनाए गए एबीसी और डीएफ, ये 50 60 70, यहां 50 60 70, तीनों एंगल बराबर हैं। जब इन दोनों ट्रायंगल के दो एंगल बराबर हैं तो तीसरा ऑटोमेटिकली बराबर हो जाएगा, तो दोनों ट्रायंगल एक दूसरे के सिमिलर हो गए, सिमिलरिटी का साइन है। एंगल ए एंगल डी के बराबर, एंगल बी एंगल ई के बराबर, एंगल सी एंगल एफ के बराबर है। इनको बोलते हैं करस्पॉन्डिंग एंगल, हिंदी में संगत कोण। करस्पॉन्डिंग एंगल के सामने की जो साइड होती है वो करस्पॉन्डिंग साइड कहलाती है। करस्पॉन्डिंग एंगल के सामने की भुजा करस्पॉन्डिंग साइड या संगत भुजा कहलाती है। अब यहां पे जैसे एंगल ए के सामने की साइड यहां बीसी है, या सेम एंगल 50 डिग्री के सामने की साइड ईएफ है, तो बीसी और ईएफ करस्पॉन्डिंग साइड है। तो सिमिलर ट्रायंगल में करस्पॉन्डिंग साइड या संगत भुजाओं का रेशियो बराबर होता है। जो रेशियो बीसी से ईएफ का होगा वही रेशियो एसी से डीएफ का होगा। 60 डिग्री के सामने यहां एबी है, यहां 60 के सामने डीई है, वही एबी से डी का रेशियो। पहले छोटा ट्रायंगल लिया है तो छोटा, नीचे बड़ा लिया है तो बड़ा, रेशियो बराबर होगा। मतलब इस ट्रायंगल को खींच के अगर मैं बड़ा कर दूंगा तो एक ऐसी केस आएगी कि आप इसके ऊपर बिल्कुल फिट बिठा दोगे। इसी ट्रायंगल को पिचका के ट्रायंगल बनाया गया, मतलब इनका साइज बेशक अलग है, छोटे बड़े हैं, बट इनकी शेप सेम है। ठीक है दोस्तों, आप बोलो कि सर बहुत बढ़िया। अगला कंसेप्ट, ठीक है ना, कंसेप्ट का रिवीजन बहुत अच्छी तरीके से करवा रहा हूं मैं आपका जी। देखेंगे ये वाला, देखो बच्चों, ऐसा नहीं कि सिमिलर ट्रायंगल में केवल करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो बराबर होता है, सिमिलर ट्रायंगल में हर करस्पॉन्डिंग लेंथ, हर संगत लंबाई का अनुपात बराबर होता है।
यानी कि जो रेशियो करस्पॉन्डिंग साइड का होगा वही रेशियो दोनों ट्रायंगल के पेरीमीटर परिमाप का भी होगा। वही रेशियो जैसे दोनों ट्रायंगल सिमिलर हैं, alpha beta gamma alpha beta gamma, वही इनके एंगल बाइसेक्टर का भी होगा। जैसे भी एंगल ए और एंगल डी बराबर है तो जो एंगल ए का बाइसेक्टर होगा, जो एंगल डी का बाइसेक्टर होगा, करस्पॉन्डिंग एंगल बाइसेक्टर है, इनकी लंबाई का रेशियो भी यही होगा। इनकी मीडियन की लंबाई, करस्पॉन्डिंग मीडियन का लंबाई भी रेशियो यही होगा। इनकी इन रेडियस का रेशियो, इन दोनों के जो इन रेडियस है, इन रेडियस का रेशियो भी यही होगा। इनकी सरकम रेडियस कैपिटल आर वन से कैपिटल आर टू का रेशियो भी यही होगा। यानी कि हर करस्पॉन्डिंग लेंथ का एल्टीट्यूड का रेशियो भी यही होगा। पेरीमीटर का रेशियो ट्रायंगल एबीसी और ट्रायंगल डीएफ का यही होगा। एरिया का रेशियो क्या होगा भाई? एरिया देखो, एरिया होता है एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई, ठीक है ना। एरिया को सेंटीमीटर स्क्वायर में नापते हैं। तो ट्रायंगल एबीसी का एरिया ये है, ट्रायंगल डीएफ का एरिया ये है। अब जो हाइट का रेशियो है वही साइड का रेशियो है, यानी कि दो बार गुणा होगी रेशियो की, यानी कि एरिया का जो रेशियो होता है सिमिलर ट्रायंगल में वो करस्पॉन्डिंग लेंथ के रेशियो का स्क्वायर होता है। सिमिलर ट्रायंगल में एरिया का रेशियो संगत भुजाओं के रेशियो का स्क्वायर होता है, स्क्वायर। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर आया। जैसे मैंने आपके सामने बहुत अच्छा एग्जांपल भी लिया, दोनों ट्रायंगल अल्फा बीटा गामा, इसके भी एंगल अल्फा बीटा गामा, दोनों सिमिलर हैं। इस ट्रायंगल का एरिया 30 सेंटीमीटर स्क्वायर है, इस ट्रायंगल का एरिया 76.8 सेंटीमीटर स्क्वायर है। इस ट्रायंगल की साइड 15.2 सेंटीमीटर है बीसी, ये वाली साइड पूछी है क्या होगी, ये वाली साइड बताओ, एग्जांपल ले लिया। तो आप जानते हैं कि इसका एरिया 30 है, इसका 76.8 है, तो दोनों ट्रायंगल के एरिया का रेशियो क्या है? ये एरिया का रेशियो जीरो दशमलव से जीरो, ये एरिया का रेशियो है। अगर एरिया का रेशियो दिया है तो साइड का रेशियो निकालना है तो अंडर रूट लेना होगा। इसका अंडर रूट लेंगे सोलह दस आठ पांच आ जाएगा, तो साइड का रेशियो आएगा आठ रेशियो पांच, ठीक है ना, आठ रेशियो पांच साइड का रेशियो। यहां पे क्या दिया है दोस्तों, बेसिकली ये बड़े ट्रायंगल की साइड दी है पंद्रह पॉइंट दो, ये बड़े ट्रायंगल की साइड दी है पंद्रह पॉइंट दो सेंटीमीटर, बड़े ट्रायंगल की, ठीक है ना। इसका एरिया 76.8 है, इसका 30 है, तो बड़े ट्रायंगल की साइड 8 यूनिट के लिए पंद्रह पॉइंट दो है, तो छोटे ट्रायंगल की साइड साढ़े नौ। समझ में आया? तो एरिया का रेशियो का अंडर रूट करेंगे तो करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो आ जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट की तरफ बच्चे, थेल्स Theorems. थेल्स Theorems बड़े प्यार से आपको समझनी है, थेल्स Theorems बहुत प्यार से, बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम है। इस थ्योरम पे एक सवाल एग्जाम में हमेशा से देता आया है मेंस में, I hope इस बार भी इस पे सवाल आए। आपके सामने ट्रायंगल एबीसी है, एबीसी लाइन खींची गई है डीईबीसी के पैरेलल, लाइन खींची गई डीईबीसी के पैरेलल। तो ये ट्रायंगल एबीसी है, एक लाइन खींची गई है डीई जो बीसी के समांतर है, ये डी ए बी पर है, ये एसी पर है। अगर ये पैरेलल लाइन है, ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी थीटा होगा करस्पॉन्डिंग एंगल, ये एंगल अल्फा है तो ये भी अल्फा होगा करस्पॉन्डिंग एंगल। और ये वाला एंगल दोनों ट्रायंगल में कॉमन है। आपको यहाँ पे दो ट्रायंगल दिखे, एक छोटा ट्रायंगल एडीई, एक बड़ा ट्रायंगल एबीसी। छोटे बड़े ट्रायंगल के तीनों एंगल बराबर हो गए, यानी कि दोनों ट्रायंगल सिमिलर हैं। अगर ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हैं तो करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो बराबर होगा, यानी कि जो रेशियो एडी से एबी का होगा, यही बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, जो रेशियो एडी से एबी का होगा सेम वही रेशियो ए से एसी का होगा, ए से एसी का होगा। और सेम वही रेशियो मेरे दोस्तों छोटे ट्रायंगल में इस एंगल के सामने डीई है, बड़े ट्रायंगल में इसके सामने बीसी है, वही रेशियो डीई से बीसी का होगा।
देखो सिमिलर ट्रायंगल में हर करस्पॉन्डिंग लेंथ सेम रेशियो में होती है मेरे प्यारे भाई। देखो जो रेशियो एडी से एबी का है, एडी से एबी का करस्पॉन्डिंग साइड की जगह करस्पॉन्डिंग लेंथ साइड रखनी है, वही रेशियो डीई से बीसी का है। देखो डीई से बीसी का वही रेशियो मेरे दोस्तों एई से एसी का भी होगा। एक ऑर्डर में होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आप आगे पीछे कुछ भी लिख देंगे, करस्पॉन्डिंग एंगल की जगह ही करस्पॉन्डिंग एंगल लिखना है। ठीक है जी, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो जो अनुपात एडी से एबी का है वही सेम अनुपात ए से एसी का भी होगा। ठीक है, अब जैसे मैं आपसे एक सवाल पूछ लेता हूं एग्जाम्पल के लिए, सवाल यह है कि एडी से डीबी का रेशियो आठ रेशियो पांच है, एडी से डीबी का रेशियो आठ रेशियो पांच है, एडी से डीबी का, तो आप हमें बताओ ट्रायंगल एडीई और क्वाड्रिलेटरल डीईसीबी के एरिया का रेशियो क्या होगा। ये मैंने आपसे सवाल पूछ लिया, बताओ कि एक ट्रायंगल एबीसी लाइन डीई बीसी के पैरेलल है, एडी से बीडी का रेशियो आठ पांच है, तो इस ट्रायंगल और इस क्वाड्रिलेटरल के क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा। अगर ये लाइन पैरेलल है तो छोटे बड़े ट्रायंगल सिमिलर हैं, छोटे बड़े ट्रायंगल में करस्पॉन्डिंग लेंथ का रेशियो क्या है, ये लेंथ है आठ और ये है आठ पांच तेरह, आठ और तेरह, तो एरिया का रेशियो रिवर्स स्क्वायर होगा, आठ का स्क्वायर सिक्सटी फोर और तेरह का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन, क्योंकि छोटे ट्रायंगल का एरिया सिक्सटी फोर है तो इस क्वाड्रिलेटरल का एरिया क्या आएगा, वन सिक्सटी नाइन में से सिक्सटी फोर माइनस कर देंगे यानी कि एक सौ पांच, तो चौंसठ रेशियो एक सौ पांच आ जाएगा। बेसिक सवाल बन गया, आप बोलोगे हाँ सर बेसिक क्वेश्चन है। ठीक है बच्चे, ऐसे ही आगे सुनिएगा। थेल्स थ्योरम का स्टेटमेंट ये भी है मेरे दोस्तों कि अगर एडी से डीबी का रेशियो बराबर है ए से एसी के रेशियो के, तो जो रेशियो एडी से डीई डीबी का होगा वही सेम रेशियो ए से ईसी का भी होगा। जो रेशियो एडी से डीबी का रेशियो होगा वही ए से ईसी का भी होगा। समझ में आया? ये भी थेल्स थ्योरम है। मैं अगर आपसे कहूं कि ये लाइन डीई बीसी के पैरेलल है, लाइन जो है डीई बीसी के पैरेलल है, अगर ये रेशियो चार रेशियो सात है, चार रेशियो सात, तो ए से ईसी का रेशियो क्या आएगा, ये रेशियो भी चार रेशियो सात ही आएगा, रेशियो सेम रहेगा। समझ में आया? इसका उल्टा भी ट्रू है, लिखा है ना कन्वर्जेंस ऑफ थेल्स थ्योरम, इस थ्योरम का बेटे उल्टा भी सत्य है, कन्वर्जेंस ऑफ थेल्स थ्योरम उल्टा भी ट्रू है। अगर किसी ट्रायंगल एबीसी की साइड एबी और एसी पर दो पॉइंट डी और ई इस प्रकार हैं, if D and E are two point on side AB and AC such that, बोला कि साइड एबी एसी पर दो पॉइंट डी और इस प्रकार हैं कि जो एडी से बीडी का रेशियो है वही ए से ईसी का रेशियो है, तो तभी पॉसिबल होगा, तभी संभव होगा जब लाइन डीई और लाइन बीसी पैरेलल हो। उल्टा भी सत्य है। अब आगे चलते हैं मिड पॉइंट थ्योरम, मध्य बिंदु प्रमेय। मिड पॉइंट थ्योरम बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम है, ध्यान सुनेगा। ये ट्रायंगल एबीसी है, साइड एबी का मिड पॉइंट डी है, साइड एसी का मिड पॉइंट ई है, यानी कि एडी और बीडी बराबर हैं, एई और ईसी बराबर हैं, तो ये रेशियो भी वन रेशियो वन है, ये रेशियो भी वन रेशियो वन है। अगर दोनों तरफ रेशियो बराबर है, एडी से डीबी का रेशियो वन रेशियो वन, ए से ईसी का रेशियो वन रेशियो वन, अगर ये रेशियो बराबर है तो इसका मतलब लाइन डीई बीसी के पैरेलल होगी। कंसेप्ट नंबर वन, लाइन डीई जो है बीसी के पैरेलल होगी, समांतर होगी। दूसरी बात कि छोटा बड़ा ट्रायंगल सिमिलर है, समरूप, छोटा बड़ा ट्रायंगल सिमिलर है, छोटे ट्रायंगल में लेंथ कितना है वन, बड़े ट्रायंगल में इसके करस्पॉन्डिंग क्या हो गया वन प्लस वन दो, दो, तो छोटे बड़े ट्रायंगल में डीई से बीसी का रेशियो भी एक रेशियो दो होगा, एक रेशियो दो होगा, यानी कि डीई की जो लंबाई होगी बीसी का आधा होगी, तो डीई बराबर बीसी बटे दो, वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट। डीई बराबर बीसी बटे दो, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आया है। दूसरी बात कि छोटा बड़ा ट्रायंगल सिमिलर है, डी और ई मिड पॉइंट है ए बी और एसी के, छोटा बड़ा ट्रायंगल सिमिलर है। करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो क्या है छोटे बड़े ट्रायंगल में? एक दो, तो छोटे बड़े ट्रायंगल के एरिया का रेशियो क्या होगा? स्क्वायर एक रेशियो चार। छोटा ट्रायंगल एडीई बड़े ट्रायंगल एबीसी के एरिया का रेशियो क्या होगा? एक रेशियो चार, एक रेशियो चार होगा। तो इसका मतलब यह है कि छोटे ट्रायंगल का एरिया वन है, पूरे बड़े ट्रायंगल का एरिया चार है, तो क्वाड्रिलेटरल का एरिया कितना बचा? तीन। तो छोटे ट्रायंगल एडीई और क्वाड्रिलेटरल डीईसीबी के एरिया का रेशियो एक रेशियो तीन होगा। समझ में आया? आया है। ये सब आता है, बिल्कुल आता होगा मेरे दोस्तों, सवाल भी कराऊँगा, पर कुछ बच्चे भगवान भरोसे प्री पास कर लेते हैं, उनको बताना पड़ता है भाई साहब। सवाल तो कम हो जाए लेकिन कंसेप्ट नहीं छूटना चाहिए। मिड पॉइंट Theorem का रिवर्स भी सत्य है, इसका रिवर्स भी ट्रू है मिड पॉइंट Theorem का, कन्वर्जेंस भी, कि अगर मेरे दोस्तों ट्रायंगल एबीसी है, साइड एबी का मिड पॉइंट डी है, एबी का मध्य बिंदु है डी, अगर आप मिड पॉइंट से पैरेलल लाइन खींचोगे, एबी का मिड पॉइंट है डी, मिड पॉइंट से पैरेलल लाइन खींचते हो, पैरेलल लाइन बीसी के पैरेलल, अपनी मर्जी से साइड एबी का मिड पॉइंट डी है, मिड पॉइंट से मैंने पैरेलल लाइन खींची है, तो अपोजिट साइड को भी मिड पॉइंट पर ही जाके मिलेगी, ठीक है ना। ये आ गया मेरे दोस्तों, आगे चलते हैं, अगला कंसेप्ट ये बताओ। देखो मेरे प्यारे भाई, ध्यान सुनिए मेरे दोस्तों, सिमिलर ट्रायंगल जो है मेरे दोस्तों, सिमिलर ट्रायंगल वो कुछ कॉमन फिगर, कुछ फिगर ऐसी होती हैं जिनको देखते ही आपको पता लग जाना चाहिए कि यहां सिमिलरिटी लगेगी, यहां सिमिलरिटी लगेगी, ये सिमिलर ट्रायंगल हैं। जैसे राइट एंगल के अंदर राइट एंगल हमेशा सिमिलर होगा, जैसे यहां पे ट्रायंगल है थीटा 90 90 माइनस थीटा, इसके अंदर ये एक और राइट एंगल बनाया गया है थीटा 90 90 माइनस थीटा, तो छोटे बड़े राइट एंगल ट्रायंगल सिमिलर हैं, सिमिलरिटी लगेगी। ऐसे भी कि ये राइट एंगल है, बड़ा वाला राइट एंगल ट्रायंगल, ये बड़ा वाला राइट एंगल ट्रायंगल है, 90 डिग्री वर्टेक्स से परपेंडिकुलर डाला गया, परपेंडिकुलर ये, तो ये भी परपेंडिकुलर होगा। अब आपको यहाँ पे तीन तीन राइट एंगल ट्रायंगल दिखाई देने, तीन तीन समकोण त्रिभुज, तीनों सिमिलर होंगे। भाई एक तो बड़ा वाला राइट एंगल ट्रायंगल हो गया, ये वाला बड़ा वाला दिखाई दे गया, एक ये हो गया राइट एंगल ट्रायंगल, ये वाला, ये वाला, एक हो गया राइट एंगल ट्रायंगल, ये, ये वाला, ये वाला। तो राइट एंगल में 90 डिग्री वर्टेक्स से परपेंडिकुलर डाला जाए तो तीन तीन राइट एंगल ट्रायंगल बनते हैं, तीनों सिमिलर होंगे, सिमिलर होंगे भाई साहब। ये थीटा है, ये नाइन, अगर ये थीटा है तो ये 90 माइनस थीटा होगा, ये 90 है, ये 90 है, ये 90 माइनस थीटा, ये थीटा होगा, ये 90 माइनस थीटा, तो थीटा 90 90 माइनस थीटा सिमिलर हैं। ऐसे ही भाई ये ट्रायंगल एबीसी है, ये ट्रायंगल एबीसी, इसमें एक लाइन खींची गई है, दो ट्रायंगल बन गए छोटे बड़े, ये ट्रायंगल तो दोनों में कॉमन है, ये ट्रायंगल कॉमन हो गया, कॉमन, और एक एंगल बराबर दिया, ये थीटा, ये थीटा, एक एंगल बराबर दिया है। जब दो एंगल बराबर, एक तो कॉमन है दोनों ट्रायंगल में छोटे बड़े में, एक एंगल बराबर दिया है ये थीटा, ये थीटा, तो तीसरा एंगल ऑटोमेटिकली बराबर हो जाएगा, तो ट्रायंगल सिमिलर हो गए कि नहीं भाई? ट्रायंगल ए बी सी सिमिलर हो जाएगा, ए बी सी, बी के वर्टेक्स यहाँ पे करस्पॉन्डिंग डी है, ए डी ई के, सिमिलर हो गया।
ऐसे ये भी बन सकता है, राइट एंगल के अंदर राइट एंगल बनाओगे हमेशा सिमिलरिटी लगेगी। आगे चलिएगा, ठीक है ना। तो आपने ये फिगर एक बार दिमाग में बैठा ली तो आपको याद रहेगा मेरे दोस्तों, और आप कभी भूलोगे नहीं यार ऐसे सवालों मुझे ये करना होता है। अब जैसे ध्यान से सुनिएगा मेरे दोस्तों, ठीक है ना, कि जैसे स्टूडेंट ये ट्रायंगल है ए बी सी, ये ट्रायंगल ए बी सी है, ध्यान से सुनते रहिएगा, triangle A B C, A B C, ठीक है जी। अब इसमें सी वन खींची गई है ए डी सी वन, बोला है ये एंगल ए थीटा है, ये वाला एंगल ए, ये वाला एंगल ए पूरा, ये ट्रायंगल एबीसी में लाइन खींची गई, ये वाला एंगल थीटा है और ये एंगल भी थीटा ये आपको दिया है, एंगल ए और ये एंगल एडीसी, एंगल ए मतलब एंगल बी ए सी और एंगल एडीसी थीटा है। तो दो ट्रायंगल सिमिलर दिखाई दे गए आपको, ध्यान सुनिएगा। एक तो बड़ा वाला ट्रायंगल देखो आप बी ए सी है भाई, बड़ा वाला ट्रायंगल ए बी सी और ट्रायंगल डी ए सी, दोनों सिमिलर है मेरे दोस्तों, ए बी सी है भाई, ए बी सी और डी ए सी कैसे सिमिलर है? दो ट्रायंगल आपको दिखाई दे रहे हैं, एक तो ट्रायंगल ए बी सी और एक ट्रायंगल डी ए सी। एक एंगल तो थीटा थीटा बराबर दिया है, ये वाला एंगल दोनों में कॉमन है। बड़े वाले ट्रायंगल एबीसी में ये बड़ा वाला ट्रायंगल देखो, बड़ा वाला ट्रायंगल ये वाला, और ये वाला ट्रायंगल देखो, ये वाला ट्रायंगल, ये वाला, ये वाला ट्रायंगल, दोनों ट्रायंगल में ये वाला एंगल तो कॉमन हो गया, ये थीटा है बड़े वाले में, ये पूरा थीटा है, तो जो तीसरा एंगल बचा, तीसरा एंगल इसका ये बचा, इसका तीसरा एंगल ये बचा, ये ऑटोमेटिकली बराबर हो गया। तो सिमिलर हो गए कि नहीं हो गए? दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो गए। जब भी ऐसा फिगर आए हमेशा आपको सिमिलरिटी लगानी है। ये मेरे दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट। यहां पे दोनों लाइन पैरेलल हैं, पैरेलल, ऐसे इसको मैं बोलता हूं क्रॉस फिगर, ये क्रॉस फिगर है, लाइन पैरेलल है, पैरेलल सिमिलरिटी लगेगी, आमने सामने के दोनों ट्रायंगल सिमिलर होंगे। ये पैरेलल लाइन है, ट्रांसवर्सल लाइन है, अल्फा ये अल्फा, ये थीटा ये थीटा, अब ये ट्रांसवर्सल लाइन है, ये अल्फा ये अल्फा अल्टरनेट एंगल बराबर होगा, ये अल्फा ये अल्फा थीटा ये थीटा, ये वर्टिकली अपोजिट एंगल है, वर्टिकली अपोजिट एंगल वैसे ही बराबर होंगे, तो भाई तीनों एंगल बराबर है तो सिमिलर है। एओबी सिमिलर है, एओबी सिमिलर है डीओसी के, एओबी सिमिलर है डीओसी के, लिखना चाहिए भाई डीओसी के, ठीक है भाई। जैसे यहाँ पे कैंची फिगर ऐसे भी हो सकते हैं, कैंची फिगर। अब इसकी साइड दस से चौदह है, बहुत इस्तेमाल करूंगा मैं इसका। जैसे कैंची फिगर आपको दिखाई दे रही है, बैठ जाता हूं मैं, कैंची फिगर, ये दोनों लाइन पैरेलल है, ये दस है चौदह। अगर मैं यहाँ पे हाइट ये परपेंडिकुलर ड्रॉप करता हूँ, ये इसकी हाइट है, इसकी हाइट है एच वन और एच टू, और सिमिलर ट्रायंगल में करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो बराबर होता है। अब इसकी साइड दस है, साइड चौदह है, तो साइड का रेशियो क्या है पांच सात, तो इन दोनों ट्रायंगल की हाइट का रेशियो भी पांच सात होगा, इन दोनों ट्रायंगल की हाइट का रेशियो ये भी पांच सात होगा। समझ में आई बात? आइए अगला कंसेप्ट, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है मेरे दोस्तों, इंपॉर्टेंट, इसका प्रूफ भी मैंने दिया है, ठीक है, प्रूफ आप अपने आप समझते रहना, ध्यान सुनिएगा मेरे दोस्तों। ये तीनों लाइन पैरेलल हैं, तीन लाइनें पैरेलल। अब इसके टॉप को इसके फुट से मिलाया गया, इसके टॉप को इसके फुट से मिलाया गया, यहां पे काट रहे हैं, यहां से एक और पैरेलल लाइन खींची गई है, ये एक्स है, ये वाई है, ये जेड है, तो जेड बराबर होगा एक्स वाई बटे एक्स प्लस वाई, जेड बराबर होगा एक्स वाई बटे x plus y. Very important concept, ये भी सिमिलरिटी से आता है, सिमिलरिटी से, ये सिमिलरिटी से आया है मेरे दोस्तों, सिमिलरिटी से, ठीक है ना भाई। एक बार ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल दोनों सिमिलर हैं, लाइन पैरेलल है ना भाई, ट्रायंगल के अंदर ये पैरेलल लाइन है, ऐसे तो सिमिलर हो जाएंगे, ठीक है। तो हमने सिमिलरिटी लगाई है, ऐसी हम यहाँ पे सिमिलरिटी लगाएंगे, इस ट्रायंगल में और इस ट्रायंगल में सिमिलरिटी लगाएंगे, तो दो बार आपको सिमिलरिटी लगानी पड़ेगी, दोनों को जोड़ेंगे आएगा जेड बराबर X Y upon X plus Y, ठीक है। आगे चलते हैं, Now important concept आपके सामने बच्चों हमने क्वालिटरल दिया है, हमने एक चतुर्भुज बनाया है आपके सामने, समझने की कोशिश करिएगा। हमने आपके सामने क्वालिटरल दिया है। इन एनी क्वालिटरल, ये उसके डायगोनल है, डायगोनल खींचने से चार ट्रायंगल बन जाएंगे, A one, A two, A three, A four. आमने सामने के एरिया का प्रोडक्ट बराबर होता है ए वन गुणा ए टू बराबर ए थ्री गुणा ए फोर। आमने सामने के एरिया का प्रोडक्ट बराबर होता है। हो सकता है आपको कोई तीन एरिया देके आपसे चौथा एरिया पूछ लिया जाए, कोई तीन एरिया देके, ठीक है ना। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर। क्यों होता है भाई? ये ट्रायंगल एडीसी को देखो, सी वन है, सी वन है भाई। यहाँ ट्रायंगल ए बी सी में ये देखो सी वन है, तो जो बेस का रेशियो ए से ओ सी वही एरिया का रेशियो होगा। ए ओ से ओ सी का ratio A one by A two, A one by A three, या ए ओ से ओ सी का ratio A four by A two, बराबर कर देंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई एरिया का प्रोडक्ट इक्वल आएगा, ठीक है। ध्यान सुनिएगा आप, इन ट्रेपेजियम बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। ट्रेपेजियम है, ट्रेपेजियम में दोनों लाइन पैरेलल हैं, समांतर। अगर ट्रेपेजियम में दोनों लाइन पैरेलल हैं तो पहली बात तो आमने सामने के दोनों ट्रायंगल सिमिलर होंगे, आमने सामने के। अभी कैंची फिगर बन गया ना, कैंची फिगर, कैंची फिगर बन गया ट्रेपेजियम में, देखो ये सिमिलर हो गए। दूसरी बात, जो एरिया ट्रायंगल एडीबी का है वही एरिया ट्रायंगल एसीबी का है। अभी आपको मैंने समझाया है कि अगर दो लाइन पैरेलल हैं तो सेम बेस पर जो ट्रायंगल बनेंगे बराबर एरिया के होंगे। दोनों लाइन पैरेलल हैं, बेस है एबी, तो इस बेस एबी पर दो ट्रायंगल बने, एक तो ट्रायंगल एडीबी, दूसरा ट्रायंगल एसीबी, दोनों बराबर एरिया के हैं। उन दोनों में ये वाला एरिया कॉमन है, कॉमन एरिया है दोनों में एओबी। कॉमन को माइनस करेंगे तो इसमें ये बचा और ये बचा, ये दोनों आपस में इक्वल होते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है कि ट्रेपेजियम में पैरेलल लाइन पर जो ट्रायंगल बनते हैं समांतर भुजाओं पर वो आपस में सिमिलर होते हैं। ट्रेपेजियम में पैरेलल लाइन पर समांतर भुजाओं पर जो दो ट्रायंगल बनते हैं एक दूसरे के सिमिलर होते हैं, लेकिन जो साइड पैरेलल नहीं है उन पे जो दो ट्रायंगल बनते हैं उनका एरिया बराबर होता है, बराबर, इन दोनों का एरिया बराबर होगा। और ये वाला कंसेप्ट अगर लगा दूं तो ए गुणा बी बाई इसका एरिया ए है सपोज, इसका बी बराबर होगा के गुणा के, तो के स्क्वायर बराबर ए बी, तो के का मान आएगा रूट ए बी। यानी कि अगर ये ए है ये बी है तो इसका एरिया रूट ए बी, इसका area root A B, root A B root A B आएगा, root A B root A B. बहुत important concept, root A B root A B. समझ में आई बात? देखो कॉन्ग्रुएंसी ऑफ ट्रायंगल, त्रिभुजों की जो है सर्वांग समता, नाम से क्लियर है, सर्वांग सम, सारे अंग समान, कॉन्ग्रुएंट। दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट तब कहलाते हैं जब उनका साइज भी सेम हो और शेप भी सेम हो, यानी कि जस्ट कट कॉपी पेस्ट है मेरे दोस्तों, कट कॉपी पेस्ट, साइज भी सेम हो और उनका शेप भी सेम हो मेरे दोस्तों, तो ट्रायंगल जो है कॉन्ग्रुएंट कहलाते हैं। कॉन्ग्रुएंट का मतलब अगर आप इस ट्रायंगल को उठा के इसके ऊपर रखोगे तो जस्ट पूरा फिट हो जाएगा, फिट हो नहीं रहा है वैसे पर फिट होना चाहिए, ठीक है जी। जैसे यहाँ पे ट्रायंगल एबीसी और ये दो ट्रायंगल दिखाए गए हैं डीईएफ, ठीक है ना, ए बी सी और डीएफ। इन दोनों ट्रायंगल के तीनों एंगल बराबर हैं, तीनों साइड बराबर है, तो दोनों ट्रायंगल क्या कहलाएंगे, कॉन्ग्रुएंट कहलाएंगे। कॉन्ग्रुएंटी का, कॉन्ग्रुएंसी का साइन है। अब किसी भी ट्रायंगल के कॉन्ग्रुएंट होने की आपको सारी शर्त चेक नहीं करनी कि आप सारी साइड देखो सारे एंगल देखो ना, कॉन्ग्रुएंसी का मतलब तीनों साइड बराबर होंगी, तीनों एंगल आपस में बराबर होंगे, ठीक है जी। सबसे पहली कंडीशन है side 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 S S S. अगर किन्हीं भी दो ट्रायंगल की तीनों साइड इक्वल हैं तो कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे, तीनों साइड इक्वल हैं तो तीनों एंगल भी इक्वल होंगे, हाइट भी करस्पॉन्डिंग बराबर होगी, मीडियन भी बराबर होंगी, साइड साइड साइड। दूसरा है साइड एंगल साइड। अगर किन्हीं भी दो अलग अलग ट्रायंगल की दो साइड बराबर है, ये साइड इसके बराबर इसके बराबर, बीच का एंगल सेम है, बीच का एंगल सेम होना चाहिए, ऐसा नहीं कि ये वाला और ये वाला एंगल दे दिया तो नहीं होगा, दो साइड बराबर उनके बीच का एंगल सेम है तो ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट कहलाएंगे। तीसरा है ASA, angle side angle.
बच्चों ध्यान से सुनेगा, अगर किसी भी ट्रायंगल के मेरे प्यारे भाई दो एंगल बराबर है अल्फा बीटा और उनके बीच की साइड सेम, उनके बीच की साइड सेम है, तो भी वो कॉन्ग्रुएंट कहलाते हैं, सर्वांगसम कहलाते हैं, ठीक है ना। चौथा है RHS, right angle hypotenuse side. दो राइट एंगल, अगर किन्हीं भी दो राइट एंगल ट्रायंगल का हाइपोटेनस सेम है, दोनों का हाइपोटेनस सेम है और कोई एक साइड सेम है, तो भी वो कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। समझ में आया? अगर किन्हीं भी दो राइट एंगल ट्रायंगल का दोनों ही राइट एंगल है, दोनों का हाइपोटेनस सेम है, ये भी अच्छा है, ये भी अच्छा है, और एक साइड सेम है, ये भी पी है, ये भी पी है, तो पाइथागोरस से तीसरी साइड भी बराबर हो जाएगी, तो कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात आपको समझ रहा है मेरे दोस्तों, इंपॉर्टेंट बात देखिए बच्चों, हटा दूं, देखो जैसे मेरे दोस्तों ये एक लाइन है एबी, जैसे ये एक लाइन है मेरे दोस्तों एबी, अब हमने एक लाइन खींची है मेरे दोस्तों इसके ऊपर, ये जो इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, माना कोई लाइन एबी है और ये मेरे दोस्तों इसका, सॉरी, माने लाइन एबी है मेरे दोस्तों और ये इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है मेरे दोस्तों, अभी पी क्यू, इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है मेरे दोस्तों ये पी क्यू। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का मतलब ये लाइन ऐसी है, इसको बोलते हैं लंब समद्विभाजक। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, ये लाइन एबी पे परपेंडिकुलर भी है और बाइसेक्ट भी कर रही है। अगर आप इस परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पर कहीं भी कोई पॉइंट ले लो, इस परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पर कहीं भी कोई पॉइंट ले लो, माना सी ले लिया, तो जो एसी होगा वही आपका बीसी होगा, जो एसी होगा वही बीसी होगा। क्यों? ये दोनों ट्रायंगल आपस में कैसे बन जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट। ये दोनों ट्रायंगल, ये वाला और ये वाला कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे, सर्वांगसम हो जाएंगे, तो ये 90 डिग्री के सामने बीसी, 90 डिग्री के सामने एसी इक्वल हो जाएगा। तो किसी भी लाइन का अगर हम लंब समद्विभाजक खींचते हैं, उस पर हर एक पॉइंट, कोई भी कोई पॉइंट ले लो, वो ए और बी से बराबर दूरी पर होता है, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको पढ़ाऊंगा जो पेपर में एग्जाम में सबसे ज्यादा आता है, इन सेंटर, अंतः केंद्र, सेंटर ऑफ ट्रायंगल में इन सेंटर। अब इन सेंटर क्या होता है? देखिए हर ट्रायंगल के लिए एक ऐसा सर्कल पॉसिबल है जो ट्रायंगल की तीनों साइड को टच करता हुआ जाए। हर ट्रायंगल के लिए, छोटा बड़ा कैसा ट्रायंगल हो, हर ट्रायंगल के लिए एक ऐसा सर्कल पॉसिबल है जो त्रिभुज की तीनों भुजाओं को अंदर से टच करता है। इस सर्कल को हम बोलते हैं इन सर्कल, अंतःवृत्त। इन सर्कल के सेंटर को ही हम इन सेंटर कहते हैं, इन सर्कल के सेंटर को हम इन सेंटर कहते हैं, ठीक है ना, इन सेंटर। इस इन सर्कल की जो रेडियस है वो इन रेडियस कहलाती है, इन रेडियस। कंसेप्ट नंबर वन कि इन सर्कल के सेंटर को इन सेंटर कहते हैं, इन सर्कल की रेडियस इन रेडियस कहलाती है। इन सेंटर हमेशा ट्रायंगल के अंदर होता है, इन सेंटर। पॉइंट नंबर तीन, इन सेंटर ट्रायंगल की तीनों साइड से बराबर दूरी पर होता है। इन सेंटर त्रिभुज की तीनों भुजाओं से इक्वल डिस्टेंस पर होता है। भाई इन सेंटर क्या है? ट्रायंगल के अंदर वाले सर्कल का सेंटर। अब ये इसका इन सेंटर हो गया, तो इन सेंटर की तीनों भुजाओं से डिस्टेंस बराबर होगी, तीनों भुजाओं से, और वो डिस्टेंस कितनी होगी? इन रेडियस के बराबर। दूरी का मतलब है परपेंडिकुलर डिस्टेंस। जैसे इन सेंटर, इन सेंटर की साइड बीसी से दूरी क्या है? स्मॉल are, side AC से दूरी स्मॉल are, side AB से दूरी स्मॉल are. तो इन सेंटर तीनों भुजाओं से बराबर दूरी पर होता है। इन सेंटर बनता कैसे है? त्रिभुज के तीनों कोणों के बाइसेक्टर एक दूसरे को जहां मिलते हैं वो इन सेंटर होता है। जहां त्रिभुज के तीनों एंगल के बाइसेक्टर मिलते हैं, एंगल बी का, एंगल सी का और एंगल ए के बाइसेक्टर जहां तीनों मिलते हैं वो इन सेंटर कहलाता है मेरे प्यारे भाई, ठीक है ना। ये एंगल बाइसेक्टर एंगल ए का, कुछ बच्चों के डाउट होगा ये दोनों लाइन अलग अलग होंगी, इन रेडियस अलग है और ये आपका एंगल बाइसेक्टर अलग है। समझ में बच्चों? जहां त्रिभुज के तीनों कोणों के समद्विभाजक मिलते हैं वो इन सेंटर कहलाता है। In centre is the intersection of all three internal bisector of triangle ABC. Next concept आपके सामने, ये मैंने आपको समझाई मेरे दोस्तों यहां पे डेफिनेशन। नेक्स्ट मेरे प्यारे भाई, नाउ समझने की कोशिश करेगा मेरे दोस्तों, सभी बच्चे समझने की कोशिश करेगा मेरे प्यारे भाई, ठीक है जी। चलो वन बाय वन प्यार से समझाऊँगा। अब जैसे मेरे दोस्तों ट्रायंगल है एबीसी, इसका इन सेंटर है आई, तो साइड बीसी द्वारा इन सेंटर पे जो एंगल बनेगा साइड बीसी द्वारा एंगल कितना होगा, एंगल बीआईसी होगा 90 डिग्री प्लस ए बाई टू। ऐसे ही साइड एसी द्वारा इन सेंटर पे जो एंगल ये बनेगा एंगल एआईसी, ये कितना होगा 90 degree plus B by two. ये एंगल एआईबी कितना होगा 90 degree plus C by two, ठीक है ना, बात पता है। दूसरी बात कि भाई अगर किसी ट्रायंगल का एरिया डेल्टा है, सेमी पेरीमीटर एस है, तो इसकी रेडियस होती है आर बराबर डेल्टा बटे एस, आर बराबर डेल्टा बटे एस, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट। थर्ड कंसेप्ट, भाई अगर किसी ट्रायंगल की तीनों एल्टीट्यूड की है, एल्टीट्यूड तीनों हाइट दी गई है, तो इन रेडियस होती है वन बाई आर बराबर one by H one plus one by H two plus one by H three. One by R अगर इन रेडियस आर है, तीनों altitude H one H two H three है, तो वन बाई आर बराबर one by H one plus one by H two plus one by H three. समझ में आ गया? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आ गया, कोई परेशानी नहीं है इसमें, ठीक है ना। तो डेल्टा बराबर R into S, angle B I C 90 degree plus A by two, angle A I C 90 degree plus B by two, angle A I B 90 degree plus C by two. ये तीनों कंसेप्ट प्रूफ में नहीं एक्सप्लेन कर सकता, इतना समय नहीं है। चौथा कंसेप्ट आपके सामने, चौथा कंसेप्ट और बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ठीक है ना। मेन मेन रिजल्ट मैं आपको बता रहा हूं भाई, ये ट्रायंगल एबीसी है, आई इन सेंटर है, आई है अंतः केंद्र, ये लाइन एंगल बाइसेक्टर होगी, ए I D angle bisector है, तो ये जो इन सेंटर है अंतः केंद्र एंगल बाइसेक्टर के दो टुकड़े कर रहा है, ए आई और I D. अब वर्टेक्स ए के सामने की साइड ये स्मॉल ए है, वर्टेक्स बी के सामने की साइड स्मॉल बी है, वर्टेक्स सी के सामने की साइड स्मॉल सी है। तो आप हमें बताएँगे जी ए आई से I D का रेशियो क्या होगा। एंगल ए का बाइसेक्टर खींचा है तो एंगल ए बनाने वाली भुजा क्या है, सी और B, B plus C upon A. हमने एंगल बी का बाइसेक्टर खींचा है तो बी आई से आई का रेशियो क्या होगा, एंगल बी बनाने वाली साइड है A plus C upon B. हमने एंगल सी का बाइसेक्टर खींचा है तो ये सी आई से I F का रेशियो क्या होगा भाई, एंगल सी बनाने वाली साइड कौन सी है, A plus B upon C, ये होगा। ये चार कंसेप्ट मैंने आपको सिखाए यहाँ पे, ठीक है ना, चलेगा। हालाँकि स्लाइड में इनका प्रूफ भी दिया हुआ है, बट मेरे हिसाब से जरूरत नहीं है आपको एक्सप्लेन करने की। आगे चलते हैं, नेक्स्ट, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट। देखो अभी हमने समझा कि किसी भी ट्रायंगल की रेडियस निकालना है तो आर बराबर डेल्टा बटे एस, ट्रायंगल के एरिया को हम भाग दे देंगे सेमी पेरीमीटर से। लेकिन हमारे पास तो स्पेशल ट्रायंगल है, राइट एंगल ट्रायंगल और इक्विलेटरल ट्रायंगल। तो राइट एंगल ट्रायंगल और इक्विलेटरल ट्रायंगल को हमें बड़े प्यार से पढ़ना है, अलग से उन पर ध्यान देना है, समकोण त्रिभुज पे और इक्विलेटरल ट्रायंगल पे। अब ध्यान से सुनेगा मेरे प्यारे बच्चों, जैसे कि मेरे प्यारे भाई आपके सामने राइट एंगल ट्रायंगल है, समकोण त्रिभुज, ये इसका इनसर्कल है और ये इसका जो है मेरे दोस्तों क्या हो गया, ये इनसर्कल है और ये इसका मेरे दोस्तों हो गया इनसेंटर, इनसेंटर आई, ठीक है ना बच्चे, इसका इनसेंटर हो गया मेरे प्यारे भाई आई, और इसका 90 डिग्री वर्टेक्स है, ये परपेंडिकुलर है, बेस है, हाइपोटेनस है मेरे दोस्तों। तो अगर इन सेंटर यहाँ से परपेंडिकुलर डालेंगे, ये भी 90 डिग्री का एंगल है बच्चों, ये भी 90 डिग्री का एंगल है, है भाई। अब ये इनरेडियस स्मॉल आर, ये भी आर है, तो ये भी आर हो जाएगा, ये भी आर हो जाएगा, है भाई। यानी कि कोने में क्या बन गया, कोने में स्क्वायर बन गया, कोने में क्या बन गया, स्क्वायर बन गया। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोने में स्क्वायर बन गया। यानी कि जब भी मैं राइट एंगल ट्रायंगल का इनसर्कल खींचूँगा तो कोने में हमेशा स्क्वायर बनता है भाई। ये इसका इनसर्कल है, इसका सेंटर है, ये इनरेडियस होगी स्मॉल आर स्मॉल आर, ये भी स्मॉल आर, ये भी स्मॉल आर. आप जानते हैं कि राइट एंगल ट्रायंगल का जो 90 डिग्री वर्टेक्स होता है वो कहलाता है ऑर्थो सेंटर यानी कि लंब केंद्र। समकोण त्रिभुज का ऑर्थो सेंटर होता है 90 डिग्री वर्टेक्स पे, ये 90 डिग्री वर्टेक्स पे ऑर्थो सेंटर होगा, ओ ऑर्थो सेंटर है, आई इन सेंटर है। तो आप हमें ये बताएँ कि ऑर्थो सेंटर और इन सेंटर के बीच की दूरी कितनी है, ये दूरी कितनी आ गई? तो आप कहोगे सर ये इस स्क्वायर का डायगोनल यानी कि विकर्ण, यानी कि समकोण त्रिभुज में, केवल समकोण त्रिभुज के लिए बता रहा हूं, ऑर्थो सेंटर और इन सेंटर के बीच की दूरी है O I root two R. भाई इस स्क्वायर का जो डायगोनल होगा वही राइट एंगल ट्रायंगल में ऑर्थो सेंटर और इन सेंटर के बीच की दूरी होगी रूट टू आर। आप बोलोगे हाँ जी सर। किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल की रेडियस के फॉर्मूला है p plus b minus h बटे दो। समकोण त्रिभुज की रेडियस का फॉर्मूला है p plus b minus h बटे दो, है ना। कोने में हमेशा स्क्वायर बनता है। राइट एंगल ट्रायंगल का जब आप इन सर्कल खींचोगे हमेशा कोने में स्क्वायर बनता है, आर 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 साइड है, डायगोनल रूट टू आर है मेरे प्यारे भाई, ठीक है ना। यानी कि ऑर्थो सेंटर और इन सेंटर के बीच की दूरी रूट टू आर है। इन रेडियस कितनी है जी? इन रेडियस है p plus b minus h बटे दो, in radius p plus b minus h बटे दो। आगे चलते हैं, तीन चार पांच एक बहुत फेमस ट्रायंगल है, दिमाग में बिठा लो। तीन चार पांच एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ट्रिपलेट अगर ट्रायंगल की साइड तीन चार पांच है तो इसकी रेडियस आती है वन, तीन प्लस चार माइनस पांच बटे दो कितनी आ गई? वन आ गई। तीन चार पांच इन रेडियस वन, अगर आप साइड को के गुना कर दोगे, तीन का के गुना, चार का के गुना, पांच का के गुना, तो इन रेडियस भी के आएगी मेरे दोस्तों, इन रेडियस भी के आएगी। अब जैसे आपके सामने सवाल आया, एक ट्रायंगल की साइड उनतालीस बावन पैंसठ है, thirty nine fifty two sixty five, तो इन रेडियस क्या है? ये राइट एंगल ट्रायंगल है, तेरह से कट रहा है ना, तेरह से कट रहा है, तीन चार पांच, तो तेरह गुना, ये तीन चार पांच का तेरह गुना है, तो इन रेडियस भी तेरह सेंटीमीटर आ जाएगी इसकी। समझ में आया? तो ध्यान रखिएगा तीन चार पांच मतलब इन रेडियस वन। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। ठीक है बच्चों, अच्छा देवेश, तो इन रेडियस का फॉर्मूला राइट एंगल ट्रायंगल की p plus b minus h बटे दो, ऑर्थो सेंटर और इन सेंटर के बीच की दूरी रूट टू आर। कंसेप्ट अच्छे समझना। इक्विलेटरल ट्रायंगल, समबाहु त्रिभुज, देखिए इक्विलेटरल ट्रायंगल के चारों ही centre, in centre, ortho centre, centroid, circum centre, सब एक ही जगह होते हैं। समबाहु त्रिभुज में यही लाइन एंगल बाइसेक्टर है, यही लाइन एल्टीट्यूड है, यही मीडियन है, सब कुछ यही लाइन है, वही लाइन एंगल बाइसेक्टर है, यही एल्टीट्यूड भी है, यही माध्यिका भी है, यही बीसी का लंब समद्विभाजक है, तो चारों सेंटर एक ही जगह होते हैं। समझ में आया? ठीक है बच्चों, आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आया। अब ये बात आपको समझनी है, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल का इन सेंटर है, इन सेंटर, इन सेंटर। अब इन सेंटर से वर्टेक्स तक की जो दूरी होती है होगी इन रेडियस स्मॉल आर, ये होगी स्मॉल आर इन रेडियस। दूसरी बात, ये राइट एंगल एक समबाहु त्रिभुज का सरकम सेंटर भी है, सरकम सेंटर से वर्टेक्स तक की दूरी होगी सरकम रेडियस कैपिटल आर। ये कैपिटल आर हो गया, स्मॉल आर हो गया मेरे दोस्तों। ये इक्विलेटरल ट्रायंगल का सेंट्रोइड भी है, सेंट्रोइड, सेंट्रोइड तो मीडियन को दो रेशियो एक में बांटता है ना, ये लाइन एंगल बाइसेक्टर भी है, ये मीडियन भी है, ये सब कुछ यही है। ये पॉइंट इन सेंटर भी है, सरकम सेंटर भी है, ऑर्थो सेंटर भी है, सेंट्रोइड भी है। अब सेंट्रोइड तो दो रेशियो एक में बांटेगा, आप बोलोगे हाँ जी सर। यानी कि अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल की हाइट एच है, हाइट एच है इक्विलेटरल ट्रायंगल की, तो इन रेडियस क्या हो गई? इन रेडियस हो जाएगी उसकी स्मॉल आर कितना हो जाएगा मेरे दोस्तों, एच बटे तीन। स्मॉल आर आएगा एच बटे तीन, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। जबकि कैपिटल आर क्या आएगा, सरकम रेडियस कितनी आएगी, ये है स्मॉल आर, स्मॉल आर आएगा एच बटे तीन, कैपिटल आर कितना आएगा, कैपिटल आर आएगा मेरे दोस्तों टू एच बटे तीन। दो रेशियो एक में ब्रेक करेंगे, एच का वन थर्ड है, एच का टू थर्ड है, ठीक है ना। अब इक्विलेटरल ट्रायंगल की हाइट क्या होती है, इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड अगर ए है तो हाइट होती है root three by two A. तो इक्विलेटरल ट्रायंगल की इन रेडियस हो गई A upon two root three, बहुत इंपॉर्टेंट। अगर किसी समबाहु त्रिभुज की साइड ए है तो उसकी रेडियस होती है A upon two root three, A upon two root three. अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड स्मॉल ए है तो सरकम रेडियस डबल होगी A small A upon root three. समबाहु त्रिभुज की सरकम रेडियस से इन रेडियस का रेशियो दो रेशियो एक होता है, सरकम रेडियस से इन रेडियस का रेशियो।
यानी कि ये अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल का सरकम सर्कल खींच दिया जाए, सरकम सर्कल कहलाता है तीनों वर्टेक्स से जाने वाला, तो सरकम सर्कल और इन सर्कल के एरिया का रेशियो क्या होगा? ए आर मतलब एरिया होता है, एरिया हो जाएगा रेडियस का स्क्वायर, दो बटे एक का स्क्वायर चार रेशियो एक। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल के सरकम सर्कल और इन सर्कल के एरिया का रेशियो चार एक होता है। कितना होता है रेशियो? चार अनुपात एक। बहुत इंपॉर्टेंट है, जितना हमारे पास समय है उस स्पीड से एक्सप्लेन कर रहा हूँ। ठीक है बच्चे, आगे चलते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट की तरफ। चलो मेरे प्यारे बताओ, ठीक है ना मेरे प्यारे भाई, ध्यान से सुनिएगा मेरे प्यारे भाई, बहुत प्यार से। आप जानते हैं किसी भी सर्कल के बाहर से खींची गई टेंजेंट बराबर होती है। अब जैसे मेरे दोस्तों ट्रायंगल एबीसी, इसका इन सर्कल है, इन सर्कल साइड को टच कर रहा है पी क्यू आर पे, ये जो इन सर्कल है साइड एबी को टच कर रहा है पी पे, साइड बीसी को टच कर रहा है क्यू पे, साइड एसी को टच कर रहा है आर पे। अब अगर ये लेंथ एक्स है तो ये भी एक्स होगी, ये वाई है तो ये भी वाई होगा, ये जेड है तो ये भी जेड होगा। समझ में आया? तो बताओ इसका सेमी पेरीमीटर क्या आएगा? सेमी पेरीमीटर, सेमी पेरीमीटर होगा जी आधा, पेरीमीटर का आधा, यानी कि x plus y plus z semi perimeter आएगा। अगर मैं इस ट्रायंगल का एरिया निकालूं तो हीरोन्स फॉर्मूला से इस ट्रायंगल का एरिया आ जाएगा, हीरोन्स फॉर्मूला से root x y z upon x plus y plus z, root x y z upon x plus y plus z, root x y z upon x, root x y z, root x y z bracket में x plus y plus z. समझा? Area of triangle ABC root x y z upon multiply में x plus y plus z, root x y z into x plus y plus z. ये हीरोन्स फॉर्मूला से आया है, 2012 के मेंस में सवाल आया था। अगर आपको एक्स वाई जेड दिया हुआ और आपसे पूछे कि बताओ इस इन सर्कल की रेडियस बताओ, तो हीरोन्स फॉर्मूला से एरिया ये आएगा एक्स वाई जेड की टर्म में। एरिया होता क्या है ट्रायंगल का? डेल्टा बटे एस, स्मॉल आर बराबर डेल्टा बटे एस, इन रेडियस डेल्टा बटे एस। डेल्टा मैंने निकाला, सेमी पेरीमीटर एस से भाग करूँगा तो ये फॉर्मूला बन गया, आर बराबर under root x y z upon x plus y plus z, small r बराबर under root of x y z upon x plus y plus z, small r बराबर under root of x y z upon x plus y plus z. ये कंसेप्ट बन गया इन रेडियस का एक्स वाई जेड की टर्म में। स्मॉल आर बराबर एच बाई थ्री कब आएगा? हमेशा आएगा। स्मॉल आर बराबर एच बाई थ्री तो होता ही है। इन रेडियस जो होती है हाइट का वन थर्ड होती है, सरकम रेडियस हाइट का, हाइट या मीडियन या एल्टीट्यूड एक ही बात है, टू थर्ड होती है। अब हाइट की जगह मैं root three by two a रखूँगा, हाइट की जगह root three by two a रखेंगे, ये फॉर्मूला आ जाएगा, हाइट की जगह रखेंगे साइड में आ जाएगा। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल की रेडियस हाइट का वन थर्ड होती है, सरकम रेडियस टू थर्ड होती है। ये आ गया मेरे दोस्तों कंसेप्ट कि अगर किसी ट्रायंगल में ये लेंथ दे रखी है आपको एक्स वाई जेड, तो ये उसकी रेडियस होगी। ठीक है बच्चे, next concept, in any quadrilateral मेरे प्यारे भाई, इन एनी क्वाड्रिलेटरल किसी भी चतुर्भुज में आपको यहाँ पे सर फिर हीरोन्स कब लगेगा? अरे लगा लो यार, जब जब चाहे तब लगा लो, कब लगेगा ये लगेगा, पता ना, डाउट भी दो कौड़ी का रखते हो यार, कोई अच्छा डाउट रखा करो। किसी भी ट्रायंगल के लिए ट्रू है, मैं बता रहा हूँ फॉर्मूला एक्स वाई जेड की टर्म में, एक्स वाई जेड की टर्म में ये आपको दिया हुआ है और आपको ये लेंथ दी है कि ये लेंथ एक्स है, ये लेंथ वाई है, ये लेंथ जेड है, तो रेडियस ये होगी। हद होती है किसी चीज की। इन एनी क्वाड्रिलेटरल बोला है सर ये अलग से एक फ्रेश पेज पर ट्रायंगल बना, सारे सेंटर बता दीजिए, टाइम नहीं आ जाए इतना, नहीं बता सकते, इतना टाइम चाहिए तो अगले साल की तैयारी करो, फिर जीरो टू हीरो बैच ले लो। इन एनी क्वाड्रिलेटरल, ये कोई भी चतुर्भुज आपको चित्र में देख रहा होगा कि रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल नहीं है, किसी भी क्वाड्रिलेटरल के लिए सत्य है। फॉर एनी क्वाड्रिलेटरल कोई भी क्वालिटल बना लो आप मुंह उठा के, ऐसा कोई भी बना लो आड़ा टेढ़ा, मैं इसका डायगोनल खींचता हूं तो डायगोनल खींचने से दो ट्रायंगल बन गए। इन दोनों ट्रायंगल के खींच दिए मैंने इन सर्कल, तो ये मैंने इन सर्कल खींच दिया। अब जैसे ये साइड ए है, ये साइड बी है, ये साइड डी है, ये साइड सी है, तो जब भी मैं किसी क्वालिटल का विकर्ण खींचता हूं तो दो ट्रायंगल बन जाते हैं। मैंने दोनों ट्रायंगल के इन सर्कल खींच लिए, इन सर्कल। अब ये जो इन सर्कल है इस डायगोनल को यहां टच कर रहा है, इस दूसरा जो है यहां पे टच कर रहा है। आपको बताने पी से क्यू तक की डिस्टेंस की दूरी क्या होगी, पी से क्यू तक की, तो पी से क्यू तक की दूरी क्या होगी, इन दोनों को जोड़ो ए प्लस बी, इन दोनों को जोड़ो ए प्लस बी, फिर इन दोनों को जोड़ो सी प्लस डी। आमने वाले, आमने सामने वाली साइड को जोड़ना है, जोड़ के आधा कर देना है, ए प्लस बी और सी प्लस डी के डिफरेंस का आधा। आमने सामने वाली साइड को जोड़ो, जोड़ के आधा कर दो, ए प्लस बी और सी प्लस डी का जोड़ के आधा कर देना है, ठीक है ना। आमने सामने वाली साइड को जोड़ के आधा कर देना है। नेक्स्ट कंसेप्ट, अगला कंसेप्ट, अगला कंसेप्ट आप समझिएगा, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, इंपॉर्टेंट। भाई आपके सामने ये एक एंगल है, एंगल, इस एंगल, ये कोई कोण है मेरे दोस्तों, कोण, इस एंगल में सर्कल बनाया गया है, फिर एक और सर्कल यहां बनाया गया, दोनों सर्कल आपस में टच कर रहे हैं। तो एक एंगल है मेरे दोस्तों ए ओ बी, ये एक एंगल है ए ओ बी, इसमें दो सर्कल बनाए गए हैं और ये दोनों सर्कल एक दूसरे को यहां पर टच करते हैं। जब भी ऐसा कोई डायग्राम होगा, इन दोनों सर्कल के सेंटर, दोनों सर्कल के सेंटर, ये टचिंग पॉइंट और ये एंगल का वर्टेक्स, ये चारों एक ही स्ट्रेट लाइन में होंगे, चारों सीधी रेखा में होंगे। ये एक स्ट्रेट लाइन होगी, एक सीधी रेखा होगी मेरे दोस्तों। ये एक एंगल है एओबी, इसमें दो सर्कल बनाए गए, एक्सटर्नली बाहर से टच कर रहे हैं, तो दोनों सर्कल के सेंटर, ये टचिंग पॉइंट और ये एंगल का वर्टेक्स, चारों एक सीधी रेखा में होंगे। अगर ऊपर वाला एंगल थीटा है तो नीचे वाला एंगल भी थीटा ही होगा, समझ में आया? अगर ये एंगल मेरे दोस्तों थीटा है, ये यहां से यहां तक, तो नीचे वाला एंगल भी मेरे दोस्तों यहां पर ये थीटा ही होगा। बात समझ में आई? आप बोलोगे हाँ जी सर, ये हाफ एंगल है, ऊपर थीटा नीचे थीटा, जो पिक्चर ऊपर है वही पिक्चर नीचे। कैसे कैसे मत चिल्लाओ, कैसे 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 कैसे, केवल रिजल्ट याद रखो। कैसे पढ़ना था तो पढ़ते जीरो एटी जीरो में, कैसे पढ़ाने का बताने का समय नहीं, केवल डायरेक्ट रिजल्ट डायरेक्ट फॉर्मूला ही बता सकते हैं। घटिया जगह से क्यों पढ़े प्री में, हैं? इस सर्कल की रेडियस आर वन है, इसकी are to है, ये नब्बे डिग्री का एंगल है, ये भी नब्बे डिग्री का एंगल है, ये नब्बे डिग्री का एंगल है, ये भी नब्बे डिग्री का एंगल है। तो आर वन से are to का जो रेशियो होगा one minus sine theta upon one plus sine theta होगा। आर वन से are to का जो रेशियो होगा वो one minus sine theta upon one plus sine theta होगा। इस सर्कल की रेडियस आर वन है, इसकी are to है, तो आर वन से are to का जो रेशियो होगा वन मान, हाँ ये एंगल बाइसेक्टर होगा, ये जो होगा ना ये लाइन ऊपर थीटा नीचे थीटा, तो थीटा ये हाफ एंगल है, ऊपर आधा नीचे आधा, तो आर वन से are to का जो रेशियो होगा one minus sine theta upon one plus sine theta, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। अगर किसी भी एंगल में दो सर्कल डाले जाते हैं, दोनों एक दूसरे को बाहर से टच करते हैं, उनकी रेडियस आर वन are to है, करवाया ऋषि सारा, ऊपर थीटा नीचे थीटा, तो आर वन से are to का जो रेशियो होगा one minus sine theta upon one plus sine theta, ठीक है भाई, समझ में आया? तीन कंसेप्ट जानने होंगे भैया, तीनों कंसेप्ट हाई लेवल के हैं, परफेक्ट मींस लेवल के। बताओ मेरे प्यारे भाई, पहला भाई, अगर ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है मेरे दोस्तों, भाई अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल है समबाहु त्रिभुज, इक्विलेटरल ट्रायंगल है समबाहु त्रिभुज। इक्विलेटरल ट्रायंगल का हर एक एंगल 60 डिग्री होता है, आधा आधा हो जाएगा। इक्विलेटरल ट्रायंगल का हर एक एंगल 60। अब इक्विलेटरल ट्रायंगल का मेरे दोस्तों सरकम सर्कल है, इसकी रेडियस है कैपिटल आर। अब यहां इस बची हुई जगह में एक और सर्कल डाल दिया, इसकी रेडियस है स्मॉल are. बची जगह में एक और सर्कल डाल दिया, इसकी रेडियस है स्मॉल are. अब ये 30 डिग्री आएगा, देखो यहाँ पे थीटा 30 होगा, तो स्मॉल are से कैपिटल आर क्या आएगा? स्मॉल are से कैपिटल आर का ratio 1 minus sine thirty upon one plus sine thirty one by three आएगा। यानी कि मेरे दोस्तों अगर आपके पास एक समबाहु त्रिभुज है, इसका इन सर्कल है, तो जगह बच गई। यहां भी एक सर्कल डाल सकते हो, यहां भी सर्कल डाल सकते हो, तीनों सर्कल सेम ही है तीनों। यानी कि यहां पे रेड सर्कल और ब्लू सर्कल की रेडियस का रेशियो एक रेशियो तीन होगा। स्मॉल are से कैपिटल आर का जो रेशियो होगा ये एक रेशियो तीन होगा। कैसे पता चला? ये रहा कंसेप्ट, स्मॉल are बटे कैपिटल आर बराबर one minus sine thirty upon one plus sine thirty, और एन इक्विलेटरल ट्रायंगल है, थर्टी थर्टी आधा आधा हो गया। समझ में आ गया बच्चे? आप बोलोगे हाँ जी सर आया है समझ में, ठीक है ना। किसी भी इक्विलेटरल ट्रायंगल के लिए सत्य है। ये जो फॉर्मूला है बहुत इंपॉर्टेंट है, काफी काम आसान कर देता है। यानी कि रेडियस का रेशियो वन तीन है तो इन दोनों ट्रायंगल के एरिया का रेशियो कितना होगा? एक नौ। छोटका ट्रायंगल और मुटका ट्रायंगल के एरिया का रेशियो एक नौ होगा, छोटे मोटे ट्रायंगल के एरिया का रेशियो। अब यहां पर अगला कंसेप्ट समझते हैं, अगला कंसेप्ट ध्यान से सुनिएगा कि बच्चों ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है एबीसी, जिसमें ये एंगल 90 डिग्री है, ये एंगल 90 डिग्री है, ठीक है ना, ध्यान सुनिएगा, ये एंगल 90 डिग्री है, ये वाला एंगल। अब यहां पे एंगल ए और एंगल सी के बाइसेक्टर है, यहां पर मिल रहे हैं, तो आई क्या हो गया जिसका इनसेंटर, ये इनसेंटर है मेरे दोस्तों, इनसेंटर, इनसेंटर, ठीक है ना। इस पिक्चर को बिल्कुल दिमाग में बिठा लो, इनसेंटर है। तो ये स्मॉल ए है बच्चों, ये स्मॉल बी है भाई, ये और ये जो लेंथ है यहां से यहां तक की स्मॉल ए है, यहां से यहां तक की जो लेंथ है स्मॉल बी है। अगर ये दिया हुआ है ए और बी, तो ये जो बी आई आपका होगा, बी आई, ये जो आपका बी आई होगा मेरे दोस्तों, बी आई, ये रूट ए बी होगा, रूट ए बी। ये राइट एंगल ट्रायंगल है, इसका इनसेंटर है, है भाई, ये एंगल ए और एंगल सी एक्यूट एंगल के बाइसेक्टर खींचे हैं, ये length small A small B है, तो बी आई होगा रूट ए बी। अगर राइट एंगल ट्रायंगल की रेडियस स्मॉल are है तो बी आई होगा रूट टू आर, ये रूट टू आर आ जाएगा मेरे दोस्तों, बी से आई तक की दूरी रूट टू आर। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, ठीक है। चलो एक आखिरी कंसेप्ट हमारा रह गया, वो मैं समझा देता हूं, ध्यान सुनिएगा बच्चों। ये वाला कंसेप्ट रह गया था दोस्तों। आपके सामने एक ट्रायंगल एबीसी है, आपके सामने एक त्रिभुज एबीसी है, कोई भी त्रिभुज है, आई जो है इसका इनसेंटर है, आई क्या है बच्चों इसका इनसेंटर। तो इस इनसेंटर से हमने एक लाइन खींची है डीई जो बीसी के पैरेलल है। इन सेंटर से जाने वाली मैंने एक लाइन खींची है बीसी के पैरेलल, इन सेंटर से जाने वाली। तो ये जो लाइन डीई होगी ये बीडी प्लस ईसी का सम होगी, डीई बराबर बीडी प्लस ईसी। आप कहोगे सर क्यों? भाई इन सेंटर क्या होता है? जहां ट्रायंगल के तीनों एंगल के बाइसेक्टर एक दूसरे को मिलते हैं। अगर मैं इन सेंटर से वर्टेक्स को मिलाऊंगा तो भाई एंगल बाइसेक्टर होगा, ये अल्फा ये अल्फा, एंगल बाइसेक्टर होगा। और आप जानते हैं कि अगर दो लाइन पैरेलल है, ये ट्रांसवर्सल लाइन है, अगर ये कोण अल्फा है तो ये भी अल्फा होगा, अल्टरनेट एंगल। चूंकि इन सेंटर है, इन सेंटर को वर्टेक्स से मिलाएंगे तो लाइन एंगल बाइसेक्टर होगी अल्फा अल्फा। अब ये अल्फा है तो ये भी अल्फा हो जाएगा मेरे दोस्तों, अल्टरनेट एंगल। अब ट्रायंगल डीबीआई को देखें, ट्रायंगल डीबीआई को दो एंगल बराबर है तो दो साइड इक्वल नहीं आ गई, ये दोनों साइड इक्वल नहीं आ गई, ये लेंथ किसके बराबर आ गई, इसके। बच्चों ये लेंथ जो है, ये वाली लेंथ किसके बराबर आ गई, इसके बराबर आ गई। बिल्कुल सेम टू सेम यहां पर भी ऐसा ही होगा, यहां पर भी ऐसा ही होगा, तो ये लेंथ किसके बराबर आ गई, इसके। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि डीई की जो लेंथ है वो बीडी प्लस ईसी हो गई, सरकम सेंटर। ठीक है बच्चों, हाँ, geometry में सबसे ज्यादा सवाल सर्कल से आते हैं, बिल्कुल ठीक बात है, सर्कल से ही आते हैं।
देखिए सरकम सेंटर ढंग से समझिएगा मेरे प्यारे भाई, सरकम सेंटर होता क्या है। देखिए भैया, दुनिया में जितने भी ट्रायंगल हैं, मैंने अभी अभी आपको समझाया कि इन सर्कल ट्रायंगल के इन सेंटर होता है, ट्रायंगल के इन सर्कल का सेंटर, इन सेंटर हमेशा ट्रायंगल के अंदर होता है। सरकम सेंटर होता है दुनिया में जितने भी ट्रायंगल हैं, हर ट्रायंगल के लिए एक ऐसा सर्कल पॉसिबल है जो ट्रायंगल के तीनों वर्टेक्स से गुजरता हो। हर त्रिभुज के लिए एक ऐसा सर्कल बनाया गया है जो ट्रायंगल के तीनों वर्टेक्स से गुजरता हो, उसी को हम बोलते हैं सरकम सर्कल। ये सरकम सर्कल बोलते हैं, सरकम सर्कल है, एक ऐसा सर्कल जो ट्रायंगल के तीनों वर्टेक्स से गुजरता है, हम उसे सरकम सर्कल कहते हैं। इस सरकम सर्कल के सेंटर को हम लोग सरकम सेंटर कहते हैं। सरकम सर्कल के सेंटर को सरकम सेंटर। सरकम सर्कल की रेडियस कहलाती है सरकम रेडियस। ये जो सरकम सेंटर होता है, सरकम सेंटर, ये तीनों वर्टेक्स से बराबर दूरी पर होता है, तीनों शीर्षों से बराबर दूरी पर होता है। तीनों दूरी क्या होंगी? सरकम रेडियस। तीनों डिस्टेंस क्या होंगी? ओ ए बराबर ओ बी बराबर ओ सी बराबर capital R, circum radius. Circum centre त्रिभुज की तीनों वर्टेक्स से बराबर दूरी पर होता है, क्योंकि ये सरकम सेंटर है ओ, ये ओ सरकम सेंटर है ओ। अब देखिए ओ से ए तक की दूरी भी रेडियस होगी, ओ से बी तक की दूरी भी रेडियस है, ओ से सी तक की दूरी भी रेडियस है। सरकम सेंटर ट्रायंगल के अंदर भी हो सकता है, बाहर भी हो सकता है, ट्रायंगल के ऊपर भी हो सकता है। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर आया। कंसेप्ट नंबर ये वाला, सरकम सेंटर बनता कैसे? सरकम सेंटर बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। त्रिभुज की तीनों भुजाओं के, त्रिभुज की तीनों भुजाओं के परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जहां एक दूसरे को काटते हैं वो होता है सरकम सेंटर। भाई जैसे मैंने आपके सामने त्रिभुज बनाया, जैसे भी मैंने आपके सामने ट्रायंगल बनाया, इसका सरकम सेंटर कहां बनेगा? जहां त्रिभुज की तीनों साइड के परपेंडिकुलर बाइसेक्टर काटते हैं। ये मेरे दोस्तों, ये परपेंड-, एक ऐसी लाइन जो परपेंडिकुलर भी हो बाइसेक्ट भी करे, ये हो गया, ये परपेंडिकुलर भी है और बाइसेक्ट भी कर रही है, ये लाइन, ये लाइन जो लंबवत भी है और बाइसेक्ट भी कर रही है। तो जहां तीनों साइड के लंब समद्विभाजक एक दूसरे काटते हैं वो सरकम सेंटर कहलाता है। और इस सरकम सेंटर की तीनों वर्टेक्स से डिस्टेंस से बराबर होती है, ये भी कैपिटल आर, ये भी कैपिटल आर, ये भी कैपिटल आर। ठीक है ना बच्चों? ऐसा क्यों हुआ कि जब भी हम किसी साइड का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींचते हैं, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पर लंब समद्विभाजक पर स्थित कोई भी पॉइंट ले लो, कहीं भी पॉइंट लो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पर, वो हमेशा जो है ए और बी से बराबर दूरी पर होगा। ये जो लाइन बनेगी, ये जो ट्रायंगल बनेगा, हमेशा आइसोसेलेस बनेगा। इस वजह से जो है ट्रायंगल की तीनों साइड के परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जहां पे मिलते हैं वो सरकम सेंटर बनता है। बहुत इंपॉर्टेंट बात, समझ में आया? आसान थ्योरी है। अब आगे चलते हैं मेरे प्यारे भाई। सरकम सेंटर पे जो एंगल बनता है वो वर्टेक्स एंगल का डबल होता है। सरकम सेंटर पे बना कौन? वर्टेक्स एंगल का डबल होता है। देखो मैंने प्रूफ भी लिखा है यहाँ पे। अगर ये थीटा है, ये थीटा, तो ये टू थीटा हो जाएगा एक्सटीरियर, ये अल्फा तो ये अल्फा, क्योंकि ये रेडियस बराबर है, ये रेडियस बराबर है। अगर माना ये थीटा, ये थीटा एक्सटीरियर टू थीटा, ये अल्फा, ये अल्फा, ये टू अल्फा, तो क्या हो गया बच्चों? Two theta plus two alpha नहीं हो गया, ये थीटा प्लस अल्फा है। तो सरकम सेंटर पे बना जो एंगल है बीओसी, वो हमेशा वर्टेक्स एंगल का डबल होता है। सरकम सेंटर पे हमेशा वर्टेक्स एंगल का डबल एंगल बनता है। अगला कंसेप्ट, आगे चलते हैं। तीनों ट्रायंगल की तीनों साइड के परपेंडिकुलर बाइसेक्टर एक ही जगह काटेंगे, तीनों मीडियन एक ही जगह काटती हैं, तीनों एंगल बाइसेक्टर एक ही जगह काटते हैं, साइड के तीनों परपेंडिकुलर बाइसेक्टर एक ही जगह काटते हैं, ट्रायंगल की तीनों हाइट एक ही जगह काटती हैं, और इन्हीं से ही सेंटर बनते हैं। इन सेंटर बनता है जहां त्रिभुज के तीनों बाइसेक्टर, तीनों एंगल बाइसेक्टर एक जगह काटते हैं, वो इन सेंटर होता है। जहां ट्रायंगल की तीनों साइड के परपेंडिकुलर बाइसेक्टर एक जगह काटते हैं, वो सरकम सेंटर होता है। समझ में आया? एक ही जगह काटेंगे, अलग अलग नहीं काटेंगे। आगे चलते हैं, नेक्स्ट, ध्यान से सुनिएगा मेरे प्यारे भाई सभी लोग।
मैंने यहां पे प्रूफ भी करवाया है, प्रूफ भी, ठीक है ना, पर मैं प्रूफ एक्सप्लेन नहीं कर सकता बच्चों। मैंने आपको साइन रूल पढ़ाया है, साइन रूल यहां पे प्रूफ भी लिखा हुआ है बाकायदा प्रॉपर, यहां पे जो है प्रूफ भी लिखा हुआ है, ठीक है बच्चे। साइन रूल पढ़ाया मैंने, ए बटे साइन ए बराबर बी बटे साइन बी बराबर सी बटे साइन सी, समझाया है। ये जो रेशियो होता है ना, ए बटे साइन ए बराबर बी बटे साइन बी बराबर सी बटे साइन सी, ये सरकम रेडियस का डबल होता है, यानी कि सरकम रेडियस होती है A upon two sine A, A upon two sine A, A upon two sine A मेरे दोस्तों, A upon two sine A, A upon two sine A. Fourth point please explain, क्या एक्सप्लेन करना है फोर्थ पॉइंट में? सरकम सेंटर ट्रायंगल के अंदर भी हो सकता है, बाहर भी, ऊपर भी, मैं समझाऊंगा अभी अंकिता, टेंशन मत लो बेटा। इन सेंटर हमेशा ट्रायंगल के अंदर होगा, ठीक है ना। प्री में कुछ पढ़ते लिखते हो नहीं, फिर आके मेंस पर रोने लगते हो। अगर आपको किसी ट्रायंगल की मेरे दोस्तों इस साइड दी है साइड, और इसके सामने का एंगल दिया है, साइड दी है सामने का एंगल दिया है, तो सरकम रेडियस होती है एक्स बटे two sine theta, x upon two sine theta. Circum radius capital R बराबर x upon two sine theta, x upon two sine theta. देखो बहुत सारी Theorem ऐसी हैं जिन पे मैं कोई सवाल नहीं करवा रहा, केवल Theorem बता रहा हूं, तो कम से कम फॉर्मूले को अच्छे से याद कर लो। पेपर में डायरेक्ट सवाल आ गया तो फॉर्मूला याद रहेगा तो कर लोगे। प्री में अच्छे से ना पढ़ने का नुकसान मेंस में भुगतना पड़ता है, समझ में आया? प्री दुनिया निकालती है, मेंस किसी का नहीं निकलता, उन्हीं का निकलता है जिसे सब बातें आती हों। तो अगर ये ट्राइंगल है, ये एक्स एक्स के सामने थीटा है, तो सरकम रेडियस होगी x upon two sine theta. Sine rule पढ़ा है मेरे प्यारे भाई, यहां से प्रूफ भी कर रखा है हमने। ए अपॉन साइन ए बराबर बी बटे साइन बी बराबर सी बटे साइन सी। किसी भी ट्राइंगल की भुजा और उसके सामने के एंगल के साइन का रेशियो बराबर होता है, किसके बराबर होता है? सरकम रेडियस का डबल टू आर। अगर किसी ट्राइंगल की तीनों साइड दी, ये साइड है ए, ये साइड है बी, ये साइड है सी, तो इसकी सरकम रेडियस होती है एबीसी बटे फोर डेल्टा, सरकम रेडियस होती है एबीसी बटे फोर डेल्टा। अगर किसी ट्राइंगल की तीनों भुजाएं दी हैं तो उसकी सरकम रेडियस होती है एबीसी बटे फोर डेल्टा, एबीसी बटे फोर डेल्टा, या फिर डेल्टा बराबर एबीसी बटे फोर आर। मैंने आपको इन रेडियस का फॉर्मूला बताया था डेल्टा बटे एस, इन रेडियस का फॉर्मूला बताया था डेल्टा बटे एस, इन रेडियस का बताया था, बताया था, बताया था कि नहीं बताया था? तो सरकम रेडियस का फॉर्मूला अगर किसी ट्राइंगल की तीनों साइड दी है तो फॉर्मूला है एबीसी बटे फोर डेल्टा, इन रेडियस होती है डेल्टा बटे एस। अच्छा, अगर मैं कैपिटल आर से 2022 के प्री में सवाल है, अगर मैं कैपिटल आर की, सॉरी, कैपिटल आर की स्मॉल are में गुणा कर दूं तो क्या आएगा? इन दोनों की गुणा करने पर क्या आएगा? डेल्टा डेल्टा कट जाएगा, एबीसी बटे फोर एस, एबीसी बटे फोर एस अगर मैं गुणा कर देता यही आएगा। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। तो ये मैंने आपको कंसेप्ट समझाया, आगे चलते हैं अब। पोजीशन ऑफ सरकम सेंटर। हाँ जी अंकिता, अपना डाउट लीजिए। आपने, मैंने क्या बोला? मैंने बोला कि इन सेंटर तो हमेशा ट्रायंगल के अंदर होगा। इन सेंटर क्या होता है? जहां त्रिभुज के तीनों कोणों के इंटरनल एंगल बाइसेक्टर काटते हैं वो इन सेंटर होता है। सरकम सेंटर क्या होता है? जहां तीनों साइड के परपेंडिकुलर बाइसेक्टर एक दूसरे को काटते हैं। ट्रायंगल की शेप पे डिपेंड करेगा कि उसका सरकम सेंटर कहां आएगा। सरकम सेंटर अंदर भी हो सकता है, बाहर भी और ऊपर भी। पहला पोजीशन, अगर किसी ट्रायंगल का, अगर एक एक्यूट एंगल ट्रायंगल है, अगर एक एक्यूट एंगल ट्रायंगल है न्यून कोण त्रिभुज, तो एक्यूट एंगल ट्रायंगल का इन सेंटर, सरकम सेंटर हमेशा ट्रायंगल के अंदर होगा। न्यून कोण त्रिभुज का आप जो है न्यून कोण त्रिभुज के तीनों साइड के परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींचो, ये, ये और ये, तो हमेशा अंदर आएगा। तो एक्यूट एंगल ट्रायंगल का सरकम सेंटर हमेशा ट्रायंगल के अंदर होता है। एक्यूट एंगल ट्रायंगल का सरकम सेंटर हमेशा ट्रायंगल के अंदर होता है। पॉइंट नंबर दो, right angle triangle. Right angle triangle का सरकम सेंटर हमेशा हाइपोटेनस का मिड पॉइंट होता है। समकोण त्रिभुज का सरकम सेंटर हमेशा हाइपोटेनस का मध्य बिंदु होता है। सरकम सेंटर जो है राइट एंगल ट्रायंगल का सरकम सेंटर हाइपोटेनस का मिड पॉइंट होता है। अरे रुको यार, आगे आगे मत भगो।
सरकम सेंटर की परिभाषा क्या है? सरकम सेंटर की परिभाषा है एक ऐसा पॉइंट जो ट्रायंगल के तीनों वर्टेक्स से त्रिभुज के तीनों शीर्षों से बराबर दूरी पर हो। मैंने आपके सामने जैसे एक राइट एंगल बनाया, एक समकोण त्रिभुज बनाया, राइट एंगल, ये राइट एंगल बनाया मैंने आपके सामने। आप जानते हैं कि सेमी सर्कल में बना एंगल हमेशा 90 डिग्री होता है, तो सेमी सर्कल में बनेगा। अब ये हो गया डायमीटर, जो डायमीटर का मध्य बिंदु होगा, जो डायमीटर का मिड पॉइंट होगा, वो इस सेमी सर्कल का सेंटर होगा। और इस सेंटर की जो है तीनों वर्टेक्स से डिस्टेंस बराबर होगी, भाई ये भी रेडियस कैपिटल आर है, ये भी कैपिटल आर है, ये भी कैपिटल आर है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि मैंने आपके सामने एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाया है जिसमें ये वाला एंगल 90 डिग्री का है, ये वाला एंगल। कंसेप्ट है कि राइट एंगल हमेशा सेमी सर्कल में बनता है, अर्धवृत्त में बना कोण होता है, तो ये एक सेमी सर्कल में बनेगा। अब इस सेमी सर्कल का सेंटर जो होगा वो ये होगा डायमीटर का मिड पॉइंट, ये होगा भी सरकम सेंटर। तो कंसेप्ट बन गया कि राइट एंगल ट्रायंगल का जो सरकम सेंटर होता है वो हाइपोटेनस का मिड पॉइंट होता है। इसकी वर्टेक्स से दूरी ये भी कैपिटल आर है, ये भी कैपिटल आर है, भाई ये भी कैपिटल आर हो गया, ये भी कैपिटल आर हो गया, ये भी कैपिटल आर हो गया। कंसेप्ट क्लियर हुआ? कंसेप्ट क्लियर हुआ कचरा लोग? तो राइट एंगल ट्रायंगल में जो सरकम सेंटर है वो कहां है? ट्रायंगल के ऊपर है, देख रहे हैं त्रिभुज के ऊपर आ रहा है सरकम सेंटर, हाइपोटेनस का मिड पॉइंट। यानी कि राइट एंगल ट्रायंगल की जो सरकम रेडियस है, राइट एंगल ट्रायंगल की सरकम रेडियस वो उसके हाइपोटेनस का आधा होती है। समकोण त्रिभुज की जो सरकम रेडियस है, कंसेप्ट है हाइपोटेनस का आधा। राइट एंगल ट्रायंगल की जो सरकम रेडियस है वो हाइपोटेनस का आधा होती है, हाइपोटेनस का आधा। Very very important concept. Right angle triangle की जो सरकम रेडियस है वो हाइपोटेनस का आधा होती है। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आया है, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई परेशानी नहीं। ध्यान से सुनेगा, फिर अगला कंसेप्ट समझाता हूं, प्यार से समझिएगा। हमने आपके सामने एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाया, एक समकोण त्रिभुज बनाया, right angle triangle. Right angle triangle हमेशा सेमी सर्कल में बनता है। ये जो होगा, ये जो होगा मेरे दोस्तों क्या होगा? सेमी सर्कल होगा, अर्धवृत्त। हमने आपको यह पढ़ाया है कि समकोण त्रिभुज का जो ऑर्थो सेंटर होता है, जो राइट समकोण त्रिभुज का जो ऑर्थो सेंटर होता है वो बनता है 90 डिग्री वर्टेक्स ऑर्थो सेंटर। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ सर। राइट एंगल ट्रायंगल का जो सरकम सेंटर बनता है वो बनता है मेरे प्यारे भाई, सरकम सेंटर जो बनता है, सरकम सेंटर वो होता है हाइपोटेनस का मिड पॉइंट, हाइपोटेनस का मिड पॉइंट। अब ध्यान से सुनेगा, हाइपोटेनस का मिड पॉइंट, हाइपोटेनस का मिड पॉइंट, अब इसको भूल जाओ। तो मेरे प्यारे भाई, मेरे प्यारे भाई, यानी कि अब देखो ये सरकम सेंटर है, तो देखिए ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से थोड़ा सा दिमाग लगाना है। ये लेंथ, ये लेंथ और ये लेंथ दोनों सेम है, आप बोलोगे हाँ सर दोनों बराबर है। यानी कि ये जो लेंथ है ये क्या है? ये राइट एंगल ट्रायंगल के ऑर्थो सेंटर और सरकम सेंटर के बीच की दूरी है। और ये किसके बराबर है बच्चों? ये किसके बराबर है? तो आप कहोगे सर कैपिटल आर के बराबर है। यानी कि कंसेप्ट नंबर अगला, ये जो लाइन है बी से ओ तक की, ये जो लाइन है बी से ओ तक की, बी से ओ तक की, ये क्या है? राइट एंगल ट्रायंगल की सरकम रेडियस है, सरकम रेडियस। सरकम सेंटर तीनों वर्टेक्स से बराबर दूरी पर होता है, जो ओ ए होगा वो ओ सी होगा, वही ओ बी होगा, कैपिटल आर। बीओ जो है वो कैपिटल आर है, वो क्या है? ऑर्थो सेंटर और सरकम सेंटर के बीच की डिस्टेंस। यानी कि समकोण त्रिभुज में राइट एंगल ट्रायंगल में ऑर्थो सेंटर और सरकम सेंटर के जो बीच की डिस्टेंस होती है वो सरकम रेडियस होती है, सरकम रेडियस। और सरकम रेडियस होती है हाइपोटेनस का आधा। ये राइट एंगल ट्रायंगल के ऑर्थो सेंटर और सरकम सेंटर के बीच की दूरी है और ये सरकम रेडियस के बराबर है। पेपर में सवाल आ जाएगा कि एक राइट एंगल ट्रायंगल की भुजाएं, एक, एक त्रिभुज की भुजाएं पांच बारह तेरह हैं, बताओ इसके सरकम सेंटर और ऑर्थो सेंटर के बीच की दूरी क्या है। तो सरकम सेंटर और ऑर्थो सेंटर के बीच की दूरी आ जाएगी सरकम रेडियस, सरकम रेडियस आ जाएगी तेरह का आधा साढ़े छह सेंटीमीटर। ये सवाल आ जाएगा पेपर में। दूसरी बात भाई, ये जो लाइन है, ये जो पॉइंट है सरकम सेंटर, ये हाइपोटेनस का मध्य बिंदु, हाइपोटेनस का मिड पॉइंट। मैंने आपको पढ़ाया है कि दोस्तों मैं क्या आपको दोबारा से लाइव दिखाई दे रहा हूं? <clears throat> दोस्तों क्या मैं आपको दोबारा से लाइव दिखाई दे रहा हूं? लाइट चली गई थी, पावर कट हो गया था, उसकी वजह से क्लास बीच में रुक गई थी। चलो मैं एक बार दोबारा से एक्सप्लेन कर देता हूं। दोबारा से मैं आपको पढ़ा रहा था, ठीक है, हम आगे वापस, हम आपको बता रहे थे position of circum centre, position of circum centre. तो मैंने बताया आपको एक्यूट एंगल ट्रायंगल की एक्यूट एंगल ट्रायंगल में सरकम सेंटर हमेशा ट्रायंगल के अंदर होगा। फिर मैंने लिया सेकंड, फिर मैंने आपके सामने लिया, अरे यार, एक्यूट एंगल ट्रायंगल में सरकम सेंटर हमेशा ट्रायंगल के अंदर होगा। फिर हमने लिया second right angle triangle. Right angle triangle में सरकम सेंटर ट्रायंगल के ऊपर होगा, हाइपोटेनस का मिड पॉइंट। क्यों होगा? कि राइट एंगल ट्रायंगल हमेशा अर्धवृत्त में बनता है, सेमी सर्कल में, और सेमी सर्कल में मेरे दोस्तों जो सेंटर होगा अर्धवृत्त का वो क्या होगा? व्यास का मिड पॉइंट। ए बी क्या बन जाएगा? डायमीटर। डायमीटर का मिड पॉइंट सेंटर, और सेंटर से परिधि तक की दूरी रेडियस, ये भी कैपिटल आर, ये भी कैपिटल आर, ये भी कैपिटल आर। यानी कि जो सरकम रेडियस होगी राइट एंगल ट्रायंगल की वो हाइपोटेनस का आधा होती है, आर बराबर एच बटे दो। ठीक है बच्चे, समझ में आया? अब ध्यान से सुनिएगा, मैंने आपको ये समझाया कि किसी भी समकोण त्रिभुज में हमेशा सेमी सर्कल के अंदर बनता है, तो जो रेड वाला पार्ट है सेमी सर्कल है। अब अगर राइट एंगल ट्रायंगल का ऑर्थो सेंटर जो होता है वो होता है 90 डिग्री वर्टेक्स पे, जो पॉइंट बी है, ये जो बिंदु बी है बच्चों, ये क्या है? राइट एंगल ट्रायंगल का ऑर्थो सेंटर या फिर लंब केंद्र है, लंब केंद्र, ठीक है ना। सरकम सेंटर होगा हाइपोटेनस का मिड पॉइंट। तो ऑर्थो सेंटर से सरकम सेंटर के बीच की दूरी क्या आ गई मेरे दोस्तों? Distance between ortho centre and circum centre कितना होगा? Capital R. तो राइट एंगल ट्रायंगल में ऑर्थो सेंटर और सरकम सेंटर के बीच की दूरी कैपिटल आर होती है। अब बच्चों मैं आपको यहां से दो बात और समझाना चाहता हूं। जैसे हम कोई भी ट्रायंगल बनाते हैं, मीडियन क्या होता है? मीडियन का मतलब होता है किसी भी साइड के मिड पॉइंट को अपोजिट वर्टेक्स से मिलाने वाली लाइन माध्यिका कहलाती है, माध्यिका। अगर आप यहां पर गौर से देखो, गौर से देखो, गौर से, तो ये जो पॉइंट ओ है ये साइड एसी का, ये हाइपोटेनस का मिड पॉइंट है। ये जो पॉइंट ओ है हाइपोटेनस का कर्ण का मध्य बिंदु है। तो हाइपोटेनस के मिड पॉइंट को अपोजिट वर्टेक्स से मिलाया गया है बच्चों। तो ये वाली जो लाइन है क्या हो जाएगी? मीडियन। यानी कि ये जो लाइन बीओ है ये हाइपोटेनस की माध्यिका भी है। ये जो लाइन है बीओ ये हाइपोटेनस की माध्यिका भी है। तो ध्यान रखिएगा कि ऑर्थो सेंटर और सरकम सेंटर के बीच की दूरी सरकम रेडियस। हाइपोटेनस की मीडियन अगर पूछा जाए तो हाइपोटेनस की माध्यिका भी सरकम रेडियस होती है। ये हाइपोटेनस की मीडियन हो गई सरकम रेडियस। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर, क्योंकि हाइपोटेनस का मिड पॉइंट हो गया, मिड पॉइंट को वर्टेक्स से मिलाने वाली लाइन जो है ये ओबी, ये आपकी हाइपोटेनस की माध्यिका भी हो गई। अब देखिए राइट एंगल ट्रायंगल में सबसे बड़ी भुजा क्या है? राइट एंगल ट्रायंगल में सबसे बड़ी भुजा है हाइपोटेनस, सबसे बड़ी भुजा। तो हाइपोटेनस सबसे बड़ी भुजा है। सबसे बड़ी भुजा की अगर मैं माध्यिका खींचूंगा तो सबसे छोटी आएगी, यानी कि राइट एंगल ट्रायंगल की भी तीन मीडियन होती है, तीन माध्यिका। लेकिन उन तीन माध्यिकाओं में सबसे छोटी जो माध्यिका होगी, सबसे छोटी वो माध्यिका होगी हाइपोटेनस की, होगी हाइपोटेनस सबसे बड़ी भुजा। जितनी बड़ी भुजा होगी माध्यिका उतनी छोटी होगी। तो हाइपोटेनस सबसे बड़ी साइड होती है तो उसके ऊपर मीडियन सबसे छोटी होगी। यानी कि पेपर में एक दो बार यह भी पूछा गया है कि एक राइट एंगल ट्रायंगल है, जैसे सवाल ही आ गया, बोला एक समकोण त्रिभुज की भुजाएं हैं सात चौबीस पच्चीस, पूछेगा इस समकोण त्रिभुज की सबसे छोटी माध्यिका की लंबाई बताओ। सबसे छोटी जो माध्यिका होगी वो हाइपोटेनस की होगी, और हाइपोटेनस की जो मीडियन होती है वो क्या होती है? हाइपोटेनस का आधा।
राइट एंगल में साढ़े बारह सवाल का आंसर आ जाएगा। तो राइट एंगल ट्रायंगल की तीनों माध्यिकाओं में जो सबसे छोटी माध्यिका होगी वो हाइपोटेनस की होगी, यानी कि सारी बातें सेम है। ये आपकी सरकम रेडियस भी है, ये ऑर्थो सेंटर और सरकम सेंटर के बीच की दूरी भी है, ये हाइपोटेनस की माध्यिका भी है, ये लाइन शॉर्टेस्ट मीडियन भी है। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आया है। अब आगे चलते हैं, आगे चलते हैं दोस्तों। अब नेक्स्ट कंसेप्ट भाई मैंने आपको समझाया है कि जहाँ अभी नहीं समझाया, आगे समझाऊँगा, वैसे आपको पता होगा, जहाँ ट्रायंगल की तीनों माध्यिकाएँ काटती हैं एक दूसरे को, जहाँ ट्रायंगल की तीनों मीडियन एक दूसरे को काटती है माध्यिकाएँ, माध्यिका जहाँ त्रिभुज की तीनों मीडियन एक दूसरे को काटते हैं वो पॉइंट कहलाता है सेंट्रॉइड। सेंट्रॉइड सेंट्रॉइड जो होता है वो मीडियन का इंटरसेक्शन होता है, और सेंट्रॉइड ही हमेशा, ये जो सेंट्रॉइड है ये हमेशा मीडियन को दो रेशियो एक में डिवाइड करता है, दो रेशियो एक के रेशियो में डिवाइड करता है। ये मैंने आपको समझाया है, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। अब ये वाली जो लाइन है बच्चों ये हाइपोटेनस के मीडियन है, यानी कि सेंट्रॉइड जो होगा कहीं ना कहीं इसी लाइन पर होगा। अगर सेंट्रॉइड जो होगा वो कहीं ना कहीं इसी लाइन पर होगा, आप बोलोगे हाँ सर, तो जी जो है वो है सेंट्रॉइड या फिर केंद्रक। सेंट्रॉइड हिंदी में क्या कहते हैं हम, केंद्रक। तो सेंट्रॉइड जो होगा ये लाइन हाइपोटेनस की माध्यिका इसी लाइन पर होगा। भाई ये क्या, ये यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है, यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है ये क्या है, सरकम रेडियस। आप बोलोगे हाँ सर ये सरकम रेडियस। सेंट्रॉइड मीडियन को दो रेशियो एक में डिवाइड करता है, दो रेशियो एक में, तो जो रेशियो होगा दो रेशियो एक आ जाएगा। ये जो रेशियो होगा बच्चों कितना आ जाएगा, बीजी से जीओ का दो रेशियो एक आ जाएगा। तो अगर मैं आपसे पूछूँ कि ये बताओ बीजी कितनी होगी, बीजी, बीजी, बीजी कितनी होगी, जवाब देंगे बीजी। अगर मैं आपसे पूछूँ बताओ जरा बीजी कितना होगा, बी से जी, बी से जी का मतलब ortho centre, distance between ortho centre and centroid, distance between ortho centre and centroid, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट समझा रहा हूँ, distance between ortho centre and centroid, जवाब दो। अगर मैं आपसे पूछूँ कि बताओ जरा ये बी से जी तक की दूरी क्या है, देखो ये पूरी दूरी है कैपिटल आर, ये पूरी दूरी है कैपिटल आर, ये रेशियो दो रेशियो एक है, तो मुझे लेनी है दो डिस्टेंस, दो बटा तीन। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, दो बटा तीन। समझ में आई आपको मेरी बात? आप बोलोगे हाँ सर दो बटा तीन। तो ये डिस्टेंस आ गई ऑर्थो सेंटर और सेंट्रोइड के बीच की। अब आप मुझे खुद बताओ ये कैपिटल आर क्या है, तो आप कहोगे सर कैपिटल आर है एच बटे दो, कैपिटल आर है एच बटे दो। अब सर दो से दो तो कट गया, तो आ गया जी एच बटे तीन। तो अपने दिमाग में सीधा वैल्यू रखिए, पेपर में एक दो नहीं दस बार कम से कम सवाल आया होगा कि समकोण त्रिभुज के, समकोण त्रिभुज के ऑर्थो सेंटर 90 डिग्री वर्टेक्स होता है ऑर्थो सेंटर, ऑर्थो सेंटर और सेंट्रोइड के जो बीच की दूरी होती है, ऑर्थो सेंटर और सेंट्रोइड के जो बीच की दूरी होती है वो होती है हाइपोटेनस बटे तीन। तो ये जो दूरी है मेरे प्यारे जो दूरी है ऑर्थो सेंटर और सेंट्रोइड के बीच की जो डिस्टेंस है ये एच बाई थ्री है। ये डिस्टेंस कितनी है मेरे बेटे, ये डिस्टेंस है यहाँ से एच बाई थ्री, इसको अपने दिमाग में बिठा लीजिए एच बाई थ्री। समकोण त्रिभुज में ऑर्थो सेंटर और सेंट्रोइड के बीच की जो डिस्टेंस है वो एच बाई थ्री होती है। राइट एंगल ट्रायंगल में ऑर्थो सेंटर और सेंट्रोइड के बीच की दूरी एच बाई थ्री, यही ज्यादा पेपर में आता है। हालाँकि ये केवल एक ही बार पूछा गया। अगर आपसे ये पूछने लगे, ये पूछने लगे मेरे प्यारे भाई कि ये कितना होगा, ये दूरी बताओ कि राइट एंगल ट्रायंगल में सेंट्रोइड और सरकम सेंटर के बीच की ये दूरी बताओ ये कितनी है। समकोण त्रिभुज का जी है सेंट्रोइड, ओ है सरकम सेंटर, तो सेंट्रोइड और सरकम सेंटर के बीच की दूरी बताओ जियो, ये दूरी पूछने लगे जियो, जियो क्या होगा, तो जियो होगा भाई टोटल डिस्टेंस है आर, ये दो रेशियो एक है तो आर का एक बटा तीन, आर बटे तीन। आर क्या होता है एच बटे दो, एच बटे दो का आधा एच बटे छह आ जाएगा। तो समकोण त्रिभुज में सेंट्रोइड और सरकम सेंटर के बीच की दूरी होती है एच बटा छह, दिमाग में रखिएगा।
आप इनको रटोगे भूल जाओगे, चित्र दिमाग में रखो, ये चित्र, ये चित्र मत भूलना कभी भी। समझ में आया? ठीक है बच्चों, बहुत अच्छी तरीके से समझ में आएगा, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है इस स्लाइड में। तो देखो मैंने आपको दो ट्रायंगल बता दिए अभी तक, दो ट्रायंगल। पहला है acute angle triangle, acute angle triangle का सरकम सेंटर होगा अंदर। दूसरा मैंने बताया right angle triangle, right angle triangle का सरकम सेंटर होगा हाइपोटेनस का मिड पॉइंट। तीसरा होता है ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल, अधिक कोण त्रिभुज। अधिक कोण त्रिभुज का जो सरकम सेंटर होगा वो ट्रायंगल के बाहर होगा। भाई मैं यहाँ पे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींचता हूं इस साइड का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, और मैंने इस साइड का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींचा, इस साइड का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, दोनों कहां पर मिल रहे हैं? दोनों ट्रायंगल के बाहर जाके मिल रहे हैं, बाहर जाके। तो सरकम सेंटर ट्रायंगल के बाहर आएगा। यहां से आप दूरी भरेंगे तो ऐसे मेरे दोस्तों सर्कल खींचेगा ऐसे। समझ में आया? तो देखो तीनों में पोजीशन अलग अलग है। एक्यूट एंगल ट्रायंगल में अंदर है, राइट एंगल ट्रायंगल में ट्रायंगल के ऊपर है, जबकि ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल में सरकम सेंटर ट्रायंगल के बाहर है। समझ में आया? ठीक है बच्चे, आप बोलोगे हाँ जी सर। ठीक है बच्चों, तो देखो मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल भी लिया है राइट एंगल ट्रायंगल का। बच्चों मैंने कितना अच्छा एग्जांपल लिया। एग्जांपल ये साइड है नौ, ये चालीस है, इकतालीस है। पेपर में पूछा गया सरकम रेडियस बताओ, इसकी सरकम रेडियस, सरकम रेडियस क्या आ जाएगा? इकतालीस बटे दो, साढ़े बीस। पूछा इन रेडियस क्या आएगी? इन रेडियस आ जाएगी भाई नौ प्लस चालीस माइनस इकतालीस बटे दो, चार। पूछा गया है बी आई, बी आई क्या है? Distance between ortho centre and in centre. Ortho centre और इन सेंटर के बीच की दूरी। मैंने आपको बताया कि ट्रायंगल है, ये इसका मेरे दोस्तों है इन सर्कल, ये इन सर्कल का सेंटर होता है इन सेंटर, ये है ऑर्थो सेंटर। ये जो दूरी होती है ये होती है root two R. Ortho centre और इन सेंटर के बीच की दूरी होती है root two R. Root two R का मतलब चार रूट दो, चार रूट दो। पूछ लिया ऑर्थो सेंटर और सरकम सेंटर के बीच की दूरी, ऑर्थो सेंटर और सरकम सेंटर के बीच की दूरी कितनी आ जाएगी? सरकम रेडियस साढ़े बीस। पूछ लिया आपसे ऑर्थो सेंटर और सेंट्रोइड के बीच की दूरी, ऑर्थो सेंटर और सेंट्रोइड के बीच की दूरी आ जाएगी एच बटे तीन। एच बटे तीन का मतलब तेरह सही दो बटा तीन सेंटीमीटर। तो सारे कंसेप्ट मैंने एक ही बार में देखो आपके सामने कितने प्यारे लिखे हैं। तीसरा ट्रायंगल मैंने एक्सप्लेन कर दिया है ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल। अधिकोण त्रिभुज का अगर मैं ऑर्थो सेंटर खींचूंगा, सरकम सेंटर, तो तीनों साइड के जब मैं परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींचूंगा तीनों साइड के, तो ट्रायंगल के बाहर मिलेंगे। तो ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल में सरकम सेंटर हमेशा ट्रायंगल के बाहर होता है। ठीक है ना? ठीक है बच्चों, अच्छे से समझ में आ गया। आगे चलते हैं। Now next concept मेरे प्यारे भाई, नेक्स्ट कंसेप्ट इक्विलेटरल ट्रायंगल। सब लोग अपनी कॉपी में हेडिंग डालेंगे अब इक्विलेटरल ट्रायंगल। देखो प्यारे बच्चों, इक्विलेटरल ट्रायंगल की खास बात क्या है? इक्विलेटरल ट्रायंगल में अगर हम ये लाइन ही आपकी एंगल बाइसेक्टर हो जाती है, यही मीडियन हो जाती है, यही परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हो जाता है। यही लाइनें आपकी एंगल बाइसेक्टर हैं, यही आपकी मीडियन है, है, यही आपका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, सब कुछ यही लाइनें हैं। ठीक है मेरे प्यारे भाई, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल के चारों centre, ortho centre, circum centre, in centre, centroid, सब एक ही जगह होते हैं। समबाहु त्रिभुज के चारों सेंटर एक ही जगह होते हैं, ओ आई जी एच, चारों एक ही जगह होंगे मेरे प्यारे भाई। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर से मैं रिवीजन करवा देता हूं, मैंने पहले भी बताया कि इक्विलेटरल ट्रायंगल की सरकम रेडियस होती है A upon two root three, equilateral triangle की इन रेडियस ये होती है इक्विलेटरल ट्रायंगल की रेडियस स्मॉल are, यहां से यहां तक की दूरी, इन सेंटर से साइड तक की दूरी रेडियस, ठीक है ना, रेडियस जो कि मेरे दोस्तों एच बटे तीन भी होता है, हाइट बटे तीन, हाइट बोलो या मीडियन बोलो एक ही बात है, ठीक है ना।
भाई जो इक्विलेटरल ट्रायंगल की हाइट है वही मीडियन है, वही एंगल बाइसेक्टर है, सब कुछ सेम है। अभी ये जो रेशियो है दो रेशियो एक का बनता है, दो रेशियो एक, क्योंकि ये सेंट्रॉइड है, ये मीडियन है, तो दो रेशियो एक का रेशियो होगा तो आर बटे ये आर होगा एच बटे तीन, ये कैपिटल आर होगा दो एच बटे तीन। कैपिटल आर को मैं दो एच बटे थ्री भी लिख सकता हूं, या इक्विलेटरल ट्रायंगल की सरकम रेडियस है ए अपॉन रूट थ्री, मैं दोबारा से बता रहा हूं। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल की सरकम रेडियस से रेडियस का रेशियो होता है दो रेशियो। इक्विलेटरल ट्रायंगल की जो सरकम रेडियस होती है वो हाइट बोलो चाहे मीडियन बोलो, एक ही बात है, मीडियन का दो तिहाई होती है। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट यहाँ पे, वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, बहुत बहुत ज्यादा, किसी भी ट्रायंगल के लिए ट्रू है, किसी भी ट्रायंगल के लिए, फॉर एनी ट्रायंगल, किसी भी ट्रायंगल के लिए कंसेप्ट सत्य है। फॉर एनी ट्रायंगल, किसी भी ट्रायंगल में इन सेंटर और सरकम सेंटर के बीच की दूरी क्या है? किसी भी ट्रायंगल में इन सेंटर और सरकम सेंटर के बीच की दूरी क्या है? देखो ध्यान से सुनिएगा, मैं आपको आगे पढ़ाऊंगा। ऑर्थो सेंटर, सेंट्रॉइड और सरकम सेंटर, ये तीनों एक ही लाइन में होते हैं, तीनों यूलर लाइन इसे बोलते हैं। कोई भी ट्रायंगल हो दुनिया का, ऑर्थो सेंटर, सेंट्रॉइड और सरकम सेंटर एक ही लाइन में होंगे, तीनों एक ही लाइन में होते हैं हमेशा। जैसे यहां देखो, जैसे यहां देखो हमारा राइट एंगल ट्रायंगल है, यहां देखो राइट एंगल ट्रायंगल में ऑर्थो सेंटर, सेंट्रॉइड और सरकम सेंटर तीनों एक ही लाइन में आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं? तो दुनिया में जितने भी ट्रायंगल हैं हर ट्रायंगल में तीनों एक ही लाइन में आते हैं, लेकिन जो इन सेंटर है, इन सेंटर उसके साथ भेदभाव होता है, उसकी पोजीशन कहीं और होगी, इन सेंटर कहीं और होगा। समझ में आया? वो कहीं और होगा, इस लाइन पर नहीं होगा। तो मेरे प्यारे भाई, कभी-कभी पेपर में सवाल आ जाता है इन सेंटर और सरकम सेंटर के बीच की दूरी, दूरी निकालने के लिए इन सेंटर और सरकम सेंटर के बीच की दूरी। तो इसका एक डायरेक्ट फॉर्मूला है, वो फॉर्मूला ध्यान रखिएगा मेरे दोस्तों। किसी भी ट्रायंगल में इन सेंटर और सरकम सेंटर के जो बीच की दूरी होती है डी होता है अंडर रूट कैपिटल आर का square minus twice of capital R small R, under root of capital R का square minus twice of capital R small R, जहां आर सरकम रेडियस है, स्मॉल आर इन रेडियस है। कंसेप्ट क्लियर हुआ? आप बोलोगे सर कल ही हो गया था कंसेप्ट क्लियर, ठीक है ना। किसी भी ट्रायंगल के लिए सत्य है, एनी ट्रायंगल के लिए। देखो डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव होती है, कभी नेगेटिव नहीं हो सकती। डिस्टेंस या तो जीरो होगी या जीरो से बड़ी होगी, यानी कि ये वैल्यू या तो जीरो होगी या जीरो से बड़ी होगी, यानी कि ये, यानी कि किसी भी ट्रायंगल की जो सरकम रेडियस होती है वो हमेशा इन रेडियस के डबल से ज्यादा होगी। किसी भी ट्रायंगल की जो सरकम रेडियस होती है वो हमेशा इन रेडियस के दोगुने से बड़ी होती है, यानी कि सरकम रेडियस से इन रेडियस का जो रेशियो होता है वो या तो दो होगा या दो से बड़ा होगा, यानी कि सरकम रेडियस से रेडियस का जो मिनिमम रेशियो होगा वो दो होगा, और वो किसमें आएगा? इक्विलेटरल ट्रायंगल में आएगा। बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, डिस्टेंस हमेशा जीरो से बड़ी होती है, जीरो के इक्वल होती है, तो ये वैल्यू भी जीरो से बड़ी होनी चाहिए। अगर इसको हम जीरो से बड़ा या इक्वल करेंगे तो ये आएगा, यहां से ये आएगा, यानी कि सरकम रेडियस से रेडियस का जो रेशियो हमेशा या तो दो के बड़ा होगा या बराबर होगा। मिनिमम वैल्यू हमेशा इसकी दो होगी और मिनिमम वैल्यू मिलती है आपको इक्विलेटरल ट्रायंगल में। अब जैसे एक एमबीए के पेपर में सवाल है, एसएससी में नहीं आया है लेकिन आएगा। एक ट्रायंगल की रेडियस है छह, सरकम रेडियस है ग्यारह पॉइंट दो, पूछा है ट्रायंगल का एरिया क्या होगा। कोई ट्रायंगल पॉसिबल ही नहीं है। सरकम रेडियस से रेडियस का रेशियो मिनिमम दो होना चाहिए, दो से बड़ा। जब मैं यहां सरकम रेडियस से रेडियस का रेशियो निकाल रहा हूं तो दो से छोटा आ रहा है। जब ये रेशियो दो से छोटा हुआ तो कोई ट्रायंगल पॉसिबल नहीं होगा और ट्रायंगल का एरिया नहीं निकाला जा सकता। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एच ऑर्थो सेंटर होता है बेटा, ओ होता है circum centre, O is the circum centre, H होता है ऑर्थो सेंटर, जी होता है सेंट्रोइड।
अब हम आ जाएंगे बच्चों ऑर्थो सेंटर में, ऑर्थो सेंटर। अब हम आ जाएंगे ऑर्थो सेंटर, हिंदी में कहते हैं लंब केंद्र, लंब केंद्र। ऑर्थो सेंटर को डिनोट करते हैं बच्चों एच से, इन सेंटर को आई से, सरकम सेंटर को ओ से, ऑर्थो सेंटर को एच से। ऑर्थो सेंटर क्या होता है? ऑर्थो सेंटर से बच्चों कोई सर्कल नहीं बनता है। ऑर्थो सेंटर होता है जहां ट्रायंगल की तीनों एल्टीट्यूड, तीनों हाइट एक दूसरे को काटती है, वो ऑर्थो सेंटर कहलाता है। जैसे कि ये, ये साइड ए पर हाइट एच वन है, ये हाइट एच टू है, हाइट एच थ्री है, तीनों यहां पर काटते हैं तो ऑर्थो सेंटर हो जाएगा, ऑर्थो सेंटर। समझ में आया? क्लियर है? Ortho centre is intersection of all three altitude of triangle. ये ट्रायंगल के ऑर्थो सेंटर ट्रायंगल के अंदर भी हो सकता है, ऊपर भी हो सकता है, बाहर भी हो सकता है। देखिए इन सेंटर और सेंट्रोइड हमेशा दोनों ही ट्रायंगल के अंदर होंगे। सरकम सेंटर और ऑर्थो सेंटर ये दोनों ट्रायंगल के अंदर भी हो सकते हैं, बाहर भी हो सकते हैं, ऊपर भी हो सकते हैं। तो ऑर्थो सेंटर ट्रायंगल के अंदर, बाहर, ऊपर कैसे भी हो सकता है, बस डिपेंड करेगा ट्रायंगल का शेप कैसा है, शेप क्या है। हम जानते हैं किसी भी ट्रायंगल का एरिया अगर बेस ए है, हाइट एच वन है, तो एरिया ये होता है। अब देखिए यानी कि ये जो है दो को इधर लाऊंगा तो ए एच वन बराबर बी एच टू बराबर सी एच थ्री आ गया, दो डेल्टा एरिया का दोगुना कांस्टेंट। एरिया जब किसी भी ट्रायंगल का एरिया फिक्स होता है मेरे दोस्तों, यानी कि किसी भी ट्रायंगल की साइड और उसके ऊपर हाइट का जो प्रोडक्ट है वो एक दूसरे का जो है हाइट का जो प्रोडक्ट, हाइट जो है उनका प्रोडक्ट कांस्टेंट होता है। ट्रायंगल की साइड और उसके ऊपर हाइट का प्रोडक्ट हमेशा कांस्टेंट होता है। तो साइड का और हाइट का रेशियो एक दूसरे का रिवर्स आएगा, ध्यान सुनेगा। बट ट्रायंगल की तीनों साइड का सम हमेशा तीनों एल्टीट्यूड के सम से बड़ा होता है। कंसेप्ट नंबर वन, त्रिभुज की तीनों भुजाओं का योग हमेशा तीनों हाइट के योग से बड़ा होता है, तीनों ऊंचाई के योग से बड़ा होता है। क्लियर है? आगे चलते हैं बच्चों। साइड द्वारा ऑर्थो सेंटर पे बना एंगल, जैसे साइड बीसी है, ये साइड बीसी है, साइड बीसी द्वारा ऑर्थो सेंटर पे बना एंगल है, क्या होगा? ये सप्लीमेंट्री होगा जो एंगल वर्टेक्स पे बन रहा है। अब बताओ ये नब्बे डिग्री है बच्चों, ये भी नब्बे डिग्री है, तो ये ए एफ एच बी, ये चतुर्भुज देखो, चतुर्भुज में तीन सौ साठ होना चाहिए, ये नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी, ये ए है तो एक सौ अस्सी माइनस ए आएगा कि नहीं आएगा? तो बताओ बच्चों ये एंगल भी one eighty degree minus A आएगा? आप बोलोगे हाँ जी सर आएगा। इसका मतलब मैं कह सकता हूं कि ऑर्थो सेंटर पे जो बना एंगल है वो वर्टेक्स पे बने एंगल का सप्लीमेंट्री होता है, संपूरक होता है। यानी कि साइड बीसी द्वारा ऑर्थो सेंटर पे जो बना एंगल है ये होगा एक सौ अस्सी माइनस ए, ये एंगल होगा भाई एक सौ अस्सी माइनस बी, ये एंगल होगा बच्चों एक सौ अस्सी माइनस सी। समझ में आ गया? आप बोलोगे हाँ जी सर आया है। अगला कंसेप्ट, ठीक है बच्चे, देखिए सारे कंसेप्ट का मैंने प्रूफ भी लिखा है, लेकिन मेरे दोस्तों मैं आपको समझा नहीं सकता, मैं केवल आपको रिजल्ट बता रहा हूं। आपके सामने बच्चों ये है ट्रायंगल एबीसी, ये इसका एल्टीट्यूड है एडी, तो ऑर्थो सेंटर कहीं ना कहीं इसी लाइन पे होगा। ये ट्रायंगल एबीसी है, ये इसकी हाइट है एडी, ऑर्थो सेंटर इसी लाइन पे होगा। अब सपोज साइड के और एल्टीट्यूड के बीच में ये एंगल थीटा है, ओ क्या है? ओ है सरकम सेंटर, एच ऑर्थो सेंटर है, ओ सरकम सेंटर। मैं यहां पे अलग से भी चित्र बना दे रहा हूं भाई। ये ट्रायंगल है, ये है इसका ऑर्थो सेंटर, ये है सरकम सेंटर। तो सेम ही वर्टेक्स से मिला है ऑर्थो सेंटर को भी और सरकम सेंटर को भी। तो बच्चों अगर ये वाला कोण थीटा है तो ये कोण भी थीटा ही होगा, ठीक है भाई। ये थीटा है, ये नब्बे है, ये नब्बे माइनस थीटा, नब्बे माइनस थीटा, तो सेंटर पे डबल सरकम सेंटर पे एक सौ अस्सी माइनस टू थीटा, ये दोनों रेडियस हैं, दोनों बराबर हो जाएंगे, ये थीटा, ये थीटा, ये थीटा, ये थीटा। इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है H ortho centre, O circum centre. अगला कंसेप्ट, ये ट्रायंगल एबीसी है, एडीबीईसीएफ इसकी एल्टीट्यूड है, त्रिभुज एबीसी है, एडीबीईसीएफ त्रिभुज की हाइट है, एक दूसरे को एच पे काट रहे हैं, कहां काट रहे हैं, पॉइंट एच पर। तो एएच गुणा एच डी बराबर बी एच गुणा एच ई बराबर सी एच गुणा एच एफ, प्रोडक्ट बराबर होता है। ये ट्रायंगल की तीनों हाइट है, हाइट केवल हाइट के लिए ट्रू एच पर काट रही है। तो ए एच और एच डी दो टुकड़े हो गए, ए एच गुणा एच डी बराबर बी एच गुणा एच ई बराबर सी एच गुणा एच एफ। इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, आगे चलते हैं। Next, next position of, next position of ortho centre, ortho centre की पोजीशन, इसको हटा दो यहां से, ठीक है ना, मैं आपको बाद में अभी अभी समझाता हूं। पोजीशन ऑफ, कभी कभी आपसे थ्योरी पूछ ली जाती है कि बताओ इस ट्रायंगल में कहां कहां होगा ortho centre. Position of ortho centre, acute angle triangle में हमेशा ऑर्थो सेंटर अंदर होगा भाई। एक्यूट एंगल ट्रायंगल है, न्यून कोण त्रिभुज, तीनों हाइट इसकी खींचो, तीनों हाइट अंदर मिलेंगी तो ऑर्थो सेंटर हमेशा अंदर होगा। राइट एंगल ट्रायंगल है समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज में ऑर्थो सेंटर होगा 90 डिग्री वर्टेक्स पे। कहां होगा? 90 डिग्री वर्टेक्स पे, 90 डिग्री वर्टेक्स पे। जैसे आपके सामने राइट एंगल ट्रायंगल है, ऑर्थो सेंटर की परिभाषा क्या है, क्या है? जहां ट्रायंगल की तीनों साइड के, जहां त्रिभुज की तीनों भुजाओं के, जहां त्रिभुज की तीनों भुजाओं के मेरे प्यारे भाई ऑर्थो सेंटर, त्रिभुज की तीनों भुजाओं के एल्टीट्यूड एक दूसरे को मिलती है, त्रिभुज की तीनों हाइट एक दूसरे को मिलती है। अगर मैं हटाई देता हूं अभी इसको समझाने के लिए, समझाने के लिए कर रहा हूं, ठीक है ना। जैसे मैंने आपके सामने राइट एंगल ट्रायंगल बनाया नब्बे डिग्री, अगर मैं साइड बीसी को बेस मानता हूं, बीसी को, तो सामने वाले वर्टेक्स से ये हाइट हो जाएगी, ये हाइट हो जाएगी, ये वाली हाइट हो जाएगी। और अगर मैं साइड एबी को बेस मानता हूं, एबी को, तो सामने वाले वर्टेक्स से ये हाइट हो जाएगी। तो दोनों हाइट एक दूसरे को कहां पे काटी, यहां पे काटी, तो यही ऑर्थो सेंटर हो जाएगा कि नहीं, यही ऑर्थो सेंटर हो जाएगा। यानी कि राइट एंगल ट्रायंगल में खास बात है, खास बात कि इस, इस साइड के लिए ये वाली हाइट है, इस साइड के लिए ये हाइट है, दोनों हाइट यहां पे काटे तो ऑर्थो सेंटर हो जाएगा। अगर मैं हाइपोटेनस का भी हाइट देखूं तो भैया देखो ये तीनों हाइट एक दूसरे को यहीं तो काटी है, समझ में आया, क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर। तो राइट एंगल ट्रायंगल का ऑर्थो सेंटर होता है 90 डिग्री वर्टेक्स पे, समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, ठीक है भाई। इसको सरकम सेंटर मत मानने लगना, ये सरकम सेंटर नहीं है, this is not circum centre, ये सरकम सेंटर नहीं है, ठीक है ना। सरकम सेंटर अलग होता है, अगर मैं सरकम सेंटर देखूंगा तो हाइपोटेनस का मध्य बिंदु होगा, ये हाइपोटेनस की हाइट है। सरकम रेडियस अलग होता है, हाइपोटेनस पे हाइट अलग होता है, दोनों अलग अलग चीजें हैं, कहीं दोनों को मिक्स कर दो। सरकम सेंटर होता है हाइपोटेनस का मिड पॉइंट, ये हाइपोटेनस की हाइट है, ठीक है।
अगर आपके सामने एक ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल है, अधिक कोण त्रिभुज इस प्रकार से ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल है, ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल, ठीक है ना, जिसमें ये एंगल ऑब्ट्यूस है 90 डिग्री से बड़ा, इसका ऑर्थो सेंटर कहां होगा? इसका ऑर्थो सेंटर बताएं बच्चों, बताएं। बस इस साइड को आप आगे बढ़ाओगे आगे तो सामने वाले वर्टेक्स से परपेंडिकुलर डालेंगे, ये ये हो जाएगा। अब भाई अगर इस, इस साइड का, इस सॉरी इस साइड के ऊपर एल्टीट्यूड कहां होगा, इस साइड के ऊपर हाइट क्या होगी, इसको आगे बढ़ाओ, इसको आगे बढ़ाओ, तो सामने वाले वर्टेक्स से परपेंडिकुलर डालेंगे, सामने वाले वर्टेक्स से ये, तो देखो दोनों जो है बाहर मिले कि नहीं दोनों एल्टीट्यूड, आप बोलोगे सर तो बाहर मिलते हैं। तो ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल का ऑर्थो सेंटर ट्रायंगल के बाहर होगा। ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल में खास बात क्या है कि सामने वाले वर्टेक्स से जब हम परपेंडिकुलर डालते हैं तो साइड को आगे बढ़ाना पड़ता है, आगे, तो आगे बढ़ा के डालते हैं परपेंडिकुलर, इसलिए ऑर्थो सेंटर का मेरे प्यारे भाई ortho centre, obtuse angle triangle का ऑर्थो सेंटर हमेशा ट्रायंगल के बाहर होगा, जैसे एबीसी का है बाहर। पोजीशन पता चल गई, आप बोलोगे हाँ जी सर चल गई। अब सर अगला कंसेप्ट देखिए, अगर किसी ट्रायंगल की दो हाइट दी है h1 और h2, अगर किसी त्रिभुज की दो हाइट आपको दी है h1 और h2, और आपसे पूछा गया कि तीसरी हाइट की तीसरी एल्टीट्यूड की रेंज क्या होगी, तो मेरे दोस्तों ये रहा कंसेप्ट, यहां पर ये रहा कंसेप्ट, प्रूफ में नहीं समझा रहा, लिखा हुआ है स्लाइड में। अगर किसी ट्रायंगल की दो हाइट दी हुई है h1 और h2, और आपसे ट्रायंगल की तीसरी हाइट पूछी है h3, तो तीसरी हाइट जो होगी वो h1 into H two upon H one plus H two से बड़ी और H one into H two upon H one difference H two, यहां पर डिफरेंस, डिफरेंस मतलब बड़ी हाइट में से छोटी हाइट घटा देने बेझिझक, इनसे छोटी, ये कंसेप्ट है। अगर किसी ट्रायंगल की दो हाइट h1 और h2 दी है तो ट्रायंगल की जो तीसरी हाइट होगी h3 वो h1 h2 upon h1 plus h2 से बड़ी और h1 h2 upon h1 difference h2 से छोटी। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आया है। नेक्स्ट कंसेप्ट यूलर्स लाइन। बच्चों ट्रायंगल में तीन सेंटर जो होते हैं, ऑर्थो सेंटर, सेंट्रॉइड और सरकम सेंटर। ऑर्थो सेंटर, सेंट्रॉइड और सरकम सेंटर हमेशा तीनों एक सीधी रेखा में होते हैं, सीधी रेखा में ऑलवेज तीनों सीधी रेखा में होंगे। H G O, H G O एक हमेशा स्ट्रेट लाइन आएगी। ऑर्थो सेंटर, सेंट्रॉइड और सरकम सेंटर हमेशा एक सीधी रेखा में होंगे किसी भी ट्रायंगल के लिए। और एच जी से जी ओ का जो रेशियो होगा दो रेशियो एक आएगा, इसी को बोलते हैं यूलर्स लाइन, ठीक है ना। देखो इस बात को मैं थोड़ा सा समय देके समझाना चाहूंगा, ध्यान से सुनेगा प्यारे भाई, सभी बच्चे ध्यान से सुनेगा इस बात को। जैसे भाई मैं आपके सामने एक ट्रायंगल बनाता हूं, ट्रायंगल बन गया ना, ठीक ठीक बन गया, ए बी सी, मैंने आपके सामने ट्रायंगल बना लिया ए बी सी, ये इस ट्रायंगल की हाइट है ए डी। तो ऑर्थो सेंटर किसी कहीं इसी लाइन पे होगा, एच ऑर्थो सेंटर इसी लाइन पे होगा। अब ये सपोज ओ है इसका सरकम सेंटर, ओ है सरकम सेंटर। अब सरकम सेंटर क्या होता है, जवाब दो, what is circum centre?
सरकम सेंटर वो पॉइंट होता है जहाँ ट्रायंगल की तीनों साइड के परपेंडिकुलर बाइसेक्टर एक दूसरे को काटते हैं, तीनों भुजाओं के लंब समद्विभाजक एक दूसरे को काटते हैं। ओ सरकम सेंटर, अगर मैं सरकम सेंटर से साइड बीसी पे परपेंडिकुलर डालूँगा, परपेंडिकुलर, तो ये जो पॉइंट होगा एम, ये साइड बीसी का मिड पॉइंट होगा, यानी कि बीएम और एमसी बराबर होगा बीसी बटे दो। क्योंकि मेरे दोस्तों ऑर्थो सेंटर बनता कैसे है? जहाँ ट्रायंगल की तीनों भुजाओं के लंब समद्विभाजक एक दूसरे को काटते हैं। यानी कि अगर मैं और सरकम सेंटर से साइड बीसी परपेंडिकुलर डालूँगा तो ये एम जो है साइड बीसी का मिड पॉइंट होगा, ये लाइन ओएम बीसी का लंब समद्विभाजक होगी, ये भी नब्बे, ये भी नब्बे, दोनों पैरेलल होगी, खंबे खड़े हो गए। साइड एम जो है बीसी का मिड पॉइंट है, बीसी का मिड पॉइंट। अगर मैं एम को ए से मिलाऊँगा तो ये जो लाइन है एम, ये बन गई मीडियन, माध्यिका बन गई मीडियन। मीडियन क्या होता है? किसी भी भुजा के मध्य बिंदु को अपोजिट वर्टेक्स से मिलाने वाली लाइन, साइड के मिड पॉइंट को अपोजिट वर्टेक्स से मिलाने वाली लाइन मीडियन, ये मीडियन बन गई। अगर ये मीडियन बन गई है तो सेंट्रोइड कहीं ना कहीं इसी लाइन पे होगा। सेंट्रोइड आप बोलोगे हाँ सर इसी लाइन पे होगा। सेंट्रोइड जो है कहीं ना कहीं इसी लाइन पे होगा, इसी लाइन पे होगा। यूलर ने बताया कि तीनों पॉइंट एक ही लाइन में होंगे, तीनों पॉइंट। सेंट्रोइड जो है मीडियन को दो रेशियो एक में बांटता है, तो ये रेशियो दो से एक का होगा, दो रेशियो एक। आप बोलोगे हाँ जी सर होगा कि नहीं दो रेशियो एक। अब आप खुद बताओ, आपको यहाँ पे दो ट्रायंगल दिखाई दे रहे हैं, एक तो ट्रायंगल ए एच जी, दूसरा ट्रायंगल एम ओ जी। आपको यहाँ पे दो ट्रायंगल दिखाई दे रहे हैं, एक ए एच जी, दूसरा एम ओ जी, दोनों एक दूसरे के सिमिलर हैं। कैसे सिमिलर हैं भाई? ये वर्टिकली अपोजिट एंगल सेम है, ये दोनों पैरेलल लाइन है, ये और ये पैरेलल लाइन, तो अगर ये थीटा तो ये थीटा है ना, अल्टरनेट एंगल। अगर दो लाइन समांतर है, ये इनकी ट्रांसवर्सल लाइन है, भाई ये एंगल थीटा है तो ये भी थीटा होगा मेरे प्यारे भाई। ये दोनों लाइन एडी और ओएम समांतर है, ये थीटा तो ये भी थीटा, अल्टरनेट एंगल। जब दो एंगल बराबर है तो तीसरा एंगल ऑटोमेटिकली बराबर हो जाएगा, तीसरा तीसरा एंगल बराबर तो सिमिलर हो गए, सिमिलर है तो करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो बराबर होगा, यानी कि ये रेशियो दो रेशियो एक है करस्पॉन्डिंग साइड का, तो एचजी से जीओ का रेशियो भी दो रेशियो एक आएगा, एचजी से जीओ का रेशियो भी दो रेशियो एक आएगा। हो गया, यूलर्स Theorems प्रूफ हो गई। लेकिन ध्यान इस बात का रखिएगा, सीडीएस के पेपर में सवाल आया था, ये एएच से ओएम का रेशियो भी दो एक होगा, ये एएच से ओएम का रेशियो भी दो अनुपात एक होगा, दो अनुपात एक, एएच से ओएम का भी। इसका मतलब ऑर्थो सेंटर से, ध्यान सुनेगा, एच है ऑर्थो सेंटर, ऑर्थो सेंटर से वर्टेक्स तक की दूरी और सेंट्रोइड सरकम सेंटर से अपोजिट साइड तक की दूरी, इन दोनों का रेशियो दो रेशियो एक होता है, दो रेशियो एक। समझे बच्चा लोग? ऑर्थो सेंटर से वर्टेक्स तक की दूरी, सरकम सेंटर से अपोजिट साइड तक की दूरी, इनका रेशियो भी दो रेशियो एक होगा, दो रेशियो एक। पेपर में सवाल आया था कि ये वाली लेंथ आठ सेंटीमीटर है तो ये लेंथ कितनी होगी, चार सेंटीमीटर होगी। तो आज मैं आपको पढ़ाऊँगा सेंट्रोइड और केंद्रक। पेपर में सबसे ज्यादा सवाल सेंट्रोइड से पूछे जाते हैं, केंद्रक से। अब सेंट्रोइड होता क्या है पहले मैं आपको थोड़ी समझाऊँगा, उस पर सवाल, फिर मुझे आपको बताना है right angle triangle, equilateral triangle, थोड़ा सा क्वाड्रिलेटरल पढ़ाना है, फिर सर्कल। ठीक है बच्चों, सुनेगा भाई। सेंट्रोइड, सेंट्रोइड क्या होता है? सेंट्रोइड जहाँ त्रिभुज की तीनों माध्यिकाएँ एक दूसरे को काटती हैं वो पॉइंट सेंट्रोइड कहलाता है। समझ में आया? तो जैसे एडी ट्रायंगल की मीडियन है, ये बीई मेरे दोस्तों मीडियन है बीई, और ये सीएफ जो है मेरे प्यारे भी सीएफ, ये ट्रायंगल की एक माध्यिका है। समझ में आया? तो जहाँ ट्रायंगल की तीनों मीडियन एक दूसरे को काटती हैं पॉइंट जी पर, वो सेंट्रोइड कहलाता है। ठीक है, अगला कंसेप्ट, मीडियन ट्रायंगल को दो इक्वल एरिया में बांटती है भाई, मीडियन ट्रायंगल को दो इक्वल एरिया में बांटती है। सेंट्रोइड मीडियन का इंटरसेक्शन पॉइंट होता है। सेंट्रोइड हमेशा ट्रायंगल के अंदर होगा, केंद्रक हमेशा त्रिभुज के अंदर होता है, बाहर नहीं होता है। जब भी हम किसी ट्रायंगल की मीडियंस खींचेंगे, तीनों मीडियन, तो छह ट्रायंगल बनेंगे, एक दो तीन चार पांच छह। इन ये सभी ट्रायंगल का एरिया बराबर होगा और पूरे बड़े ट्रायंगल एबीसी का एक बटे छह होगा। छह ट्रायंगल बनेंगे मीडियन से और सबका एरिया इक्वल होगा आपस में। कंसेप्ट क्लियर आप बोलोगे? हाँ जी सर। बच्चों ये सेंट्रोइड है, जी सेंट्रोइड है। सेंट्रोइड से मैंने वर्टेक्स एबीसी को मिलाया तो भाई तीन ट्रायंगल बन गए, ट्रायंगल एजीबी, एजीसी और बीजीसी। ये तीनों ट्रायंगल का एरिया बराबर होगा, इन तीनों ट्रायंगल का एरिया बराबर होगा और पूरे बड़े ट्रायंगल के एरिया का वन थर्ड होगा, एरिया बराबर होगा। ऐसा केवल मीडियन सेंट्रोइड के केस में होता है, बाकी नहीं होता। आगे चलते हैं, अगला कंसेप्ट। साउंड आ रही है आपको मेरी? कंसेप्ट नंबर नेक्स्ट, ध्यान से सुनेगा मेरे दोस्तों। सेंट्रोइड हमेशा मीडियन को दो रेशियो एक के रेशियो में डिवाइड करता है। अरे बच्चा लोग, अरे बच्चा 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 बच्चा, सेंट्रोइड हमेशा मीडियन को दो रेशियो एक के रेशियो में डिवाइड करता है। जैसे ट्रायंगल एबीसी है, ये इसकी मीडियन है, ये इसकी माध्यिका है बच्चों, ये भी माध्यिका है। अब ये जो सेंट्रोइड है जी, ये मीडियन को दो रेशियो एक में बांटेगा। जो रेशियो एजी से जीडी का होगा वो बीजी से जीई का और सीजी से जीएफ का रेशियो हमेशा दो रेशियो एक होगा। यहां पर प्रूफ भी लिखा हुआ है, बट मैं प्रूफ एक्सप्लेन नहीं कर सकता, इतना समय नहीं है, स्लाइड में प्रॉपर लिखा हुआ है मेरे दोस्तों, ठीक है ना। आप बोलोगे सर बहुत मस्त है सर। देखो सेंट्रोइड, तो आपको ये अपर पार्ट लेना है, सेंट्रोइड से वर्टेक्स तक की दूरी, और ये लोअर पार्ट लेना है मेरे दोस्तों, ये एजी से जीडी का रेशियो दो रेशियो एक, बीजी से जी का दो रेशियो एक, सीजी से जीएफ का रेशियो दो रेशियो एक। नेक्स्ट अगला concept Apollonius theorem. Apollonius theorem इस्तेमाल होती है मीडियन की लंबाई निकालने के लिए। अपोलोनियस थ्योरम इस्तेमाल होती है बच्चों मीडियन की लंबाई निकालने के लिए। आपके सामने ट्रायंगल एबीसी है, ये इसकी मीडियन है। बीडी और डीसी बराबर है मेरे प्यारे, बीडी बीडी और डीसी बराबर है मेरे दोस्तों, ठीक है ना। और क्या है, बीसी का आधा। तो अगर मेरे दोस्तों किसी ट्रायंगल की आप मीडियन खींची जाए तो मीडियन की लंबाई कैसे निकालेंगे जाने बच्चों। ये ट्रायंगल एबीसी है, हमने वर्टेक्स ए से मीडियन खींची है एडी, ये मीडियन खींची एडी, एडी की लंबाई कैसे निकालेंगे, आजू बाजू की साइड के स्क्वायर का sum AB square plus AC square बराबर ट्वाइस ऑफ मीडियन एडी का स्क्वायर, ये मीडियन एडी का स्क्वायर प्लस चाहे बीडी ले लो चाहे डीसी ले लो, इच्छा आपकी है, प्लस बीडी का स्क्वायर। इसे ही कहते हैं अपोलोनियस थ्योरम। अपोलोनियस थ्योरम वहां लगेगी जहां ट्रायंगल की तीनों साइड आपको दी हो, ठीक है बेटे, और आपको मीडियन की लंबाई निकालनी हो। A B square plus A C square बराबर ट्वाइस ऑफ एडी का स्क्वायर प्लस, चाहे आप बीडी ले लो चाहे डीसी ले लो, इच्छा आपकी है। बीडी क्या है, बीसी बटे दो, और बीसी बटे दो का स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा बच्चा लोग, बीसी स्क्वायर बटे चार। यहां तक किसी बच्चे को कोई समस्या? आप बोलोगे सर धेले भर की समस्या अपन को नहीं है, ठीक है ना। तो मैंने मीडियन एडी खींची, उसके आजू बाजू की साइड के स्क्वायर का sum AB square plus AC square बराबर twice of AD square plus BD square. अगला कंसेप्ट, अच्छा ये भी आप जान सकते हैं, जैसे सेंट्रोइड है दो रेशियो एक है, तो एजी क्या होगा, ये जो एजी होगा ये मीडियन एडी का टू थर्ड होगा, ये जीडी क्या होगा, ये पूरी मीडियन एडी का वन थर्ड होगा। ये भी आप कंसेप्ट यहां से देख सकते हैं, ठीक है बच्चे। आगे चलते हैं, अगला कंसेप्ट, ठीक है, देखो बच्चों, ये ट्रायंगल एबीसी, इसकी तीन मीडियन है, एडी, बी और सीएफ। एडी, बीई और सीएफ इस ट्रायंगल की तीनों माध्यिकाएं, एडी मीडियन है, ये बीई मीडियन है मेरे दोस्तों, ये जो है सीएफ भी आपकी मीडियन है। तो भाई ध्यान सुनेगा, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, कई बार ये डायरेक्ट थ्योरम पूछी गई है। साइड के स्क्वायर का सम का तीन गुना बराबर होता है फोर टाइम्स ऑफ मीडियन का square. Thrice of A B square plus B C square plus A C square बराबर four times of A D square plus B E square plus C F square. अगर मैं तीनों मीडियन पे अपोलोनियस थ्योरम लगा के जोड़ दूं तो रिजल्ट आएगा साइड के स्क्वायर के सम का तीन गुना बराबर फोर टाइम्स ऑफ मीडियन के स्क्वायर के सम का चार गुना, four times of A D square plus B square plus C F square. अगर मैं इसको यहां ले आऊंगा नीचे बटे में तो तीन उधर चला जाएगा, चार बटे तीन। यानी कि कंसेप्ट ये बनता है मेरे दोस्तों कि साइड के स्क्वायर के सम का मीडियन के स्क्वायर के सम के साथ रेशियो हमेशा चार बटे तीन होता है। कई बार सवाल आ चुका है पेपर में कि A B B C C A triangle की साइड है, A D B C F median है, तो बताओ ये रेशियो क्या होगा। कभी चार बटे तीन लिख देता है, कभी वन लिख देता है, कभी पांच बटे चार लिख देता है, कभी तीन बटे दो, तो चार बटे तीन होगा, है ना। साइड के स्क्वायर के सम का तीन गुना बराबर फोर टाइम्स ऑफ मीडियन के स्क्वायर के सम का चार गुना। बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। आगे चलते हैं अगला नेक्स्ट कंसेप्ट की तरफ। अगला कंसेप्ट क्या है मेरे प्यारे भाई? अगला कंसेप्ट ये है, ध्यान सुनेगा भाई, ये ट्रायंगल एबीसी है, एडीबीईसीएफ इसकी मीडियन है, एडीबीईसीएफ क्या है, इसकी माध्यिकाएं हैं। ठीक है बच्चों, तो कंसेप्ट ये कहता है कि ट्रायंगल की तीनों साइड के सम का AB plus BC plus CA median के साथ जो रेशियो होता है, मीडियन के साथ जो रेशियो होता है एडी, बीई और सीएफ, साइड के सम का मीडियन के सम के साथ रेशियो जो होता है, ये स्क्वायर नहीं है, इसका जो रेशियो होगा ये हमेशा एक से बड़ा आएगा, ये रेशियो हमेशा एक से बड़ा आएगा और चार बटे तीन से छोटा आएगा। ये रेशियो एक और चार बटे तीन के हमेशा बीच में होता है। यहाँ स्क्वायर नहीं बेटा, यहाँ तो स्क्वायर है मेरे प्यारे भाई, साइड के स्क्वायर के सम का मीडियन के स्क्वायर के सम के साथ रेशियो चार बटे तीन होता है। ये ट्रायंगल की तीनों भुजाओं का सम यानी कि पेरीमीटर, ये क्या है ट्रायंगल की तीनों मीडियन का सम, इनका जो रेशियो वो हमेशा एक से बड़ा होगा और चार बटे तीन से छोटा होगा। बात समझ में आई? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही समझ में आई है, ठीक है ना, चलेगा। यानी कि मेरे दोस्तों त्रिभुज की तीनों भुजाओं का योग हमेशा मीडियन के सम से बड़ा होता है, ट्रायंगल की तीनों भुजाओं का योग हमेशा मीडियन के सम से बड़ा होता है, त्रिभुज की तीनों भुजाओं का योग हमेशा मीडियन के सम से बड़ा होता है। समझ में आया जी? कोई प्रॉब्लम इसमें? ट्रायंगल की तीनों भुजाओं का योग हमेशा मीडियन के सम से बड़ा होता है, ठीक है ना। एक कंसेप्ट मैं आपको और बता देना चाहता हूं। जैसे आपके सामने ट्रायंगल है, ये ट्रायंगल है ए बी सी, हमने इसके मीडियन खींच दी, मीडियन माध्यिका एडी मीडियन होगी, दोनों बराबर है। आप जानते हैं ट्रायंगल में किन्हीं भी दो साइड का सम हमेशा तीसरी साइड से बड़ा होता है, त्रिभुज की किन्हीं भी दो भुजाओं का योग हमेशा तीसरी साइड से बड़ा होता है। ठीक है बच्चे, आप बोलोगे हाँ जी सर ऐसा तो है, सर ऐसा ही है, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। तो अगर मैं इस पॉइंट डी से एक पैरेलल लाइन खींच देता हूं, पैरेलल लाइन पॉइंट डी से एक पैरेलल लाइन खींच देता हूं मैं, पैरेलल लाइन, पैरेलल लाइन इस तरीके से डी ई डी ई। तो मिड पॉइंट थ्योरम से साइड बीसी के मिड पॉइंट से अगर मैं पैरेलल लाइन खींचूंगा तो अपोजिट साइड को भी मिड पॉइंट पर जाके मिलेगा, मिलेगा कि नहीं? अब इस ट्रायंगल को ध्यान से देखेंगे, ये जो ए है, ये ए क्या है? एसी का आधा, Mid point theorem से जो डीई है ये क्या है, एबी का आधा। अब दो साइड का सम हमेशा तीसरी से बड़ा होता है, तो यानी कि AC by two plus A B by two बराबर ग्रेटर होगा एडी, तो इन दोनों का सम एडी से बड़ा होना चाहिए, यानी कि AB plus AC, AB plus AC greater होगा ट्वाइस ऑफ एडी। तो यानी कि ये भी एक कंसेप्ट बनता है मेरे प्यार में, ये भी कंसेप्ट है, इस पे भी सवाल एग्जाम में आया है कि भाई ये ट्रायंगल की साइड ए बी है, ये ए सी है, तो इन दोनों साइड का जो सम है मीडियन एडी के डबल से बड़ा होगा, मीडियन एडी से डबल होगा। ए बी प्लस ए सी का जो सम है वो हमेशा माध्यिका एडी के दुगने से बड़ा होगा। ये भी एक कंसेप्ट बनता है, ठीक है बच्चे, समझ में आया तो ठीक है, नहीं तो रट लो। ऐसे ही हर वर्टेक्स के लिए लगा सकते हैं, ठीक है ना, चलेगा। ये ध्यान रखना है मेरे प्यारे भाई, ये भी कि मीडियन के सम का चार गुना हमेशा ही साइड के सम के तीन गुने से बड़ा होता है। भाई यहाँ पे मल्टीप्लाई करूंगा ना, चार इधर आ जाएगा, तीन इधर आ जाएगा, ठीक है ना। तो मीडियन के सम का चार गुना हमेशा साइड के सम के तीन गुने से बड़ा होता है। इन दोनों का कंबाइंड रिजल्ट ये है, इन दोनों का कंबाइंड रिजल्ट ये है, ठीक है बच्चे, दोनों का कंबाइंड रिजल्ट। चलेगा, आगे चलते हैं। अगला कंसेप्ट सब लोग, ये तो पढ़ा ही है सब लोगों ने सेंट्रोइड वगैरह। नेक्स्ट कंसेप्ट की तरफ। कंसेप्ट बहुत है भाई सेंट्रोइड में, बहुत आसान चैप्टर है, लेकिन कंसेप्ट बहुत सारे हैं। अब ध्यान से समझिएगा मेरे प्यारे भाई, बहुत बहुत प्यार से समझिएगा। देखो दोस्त, दो कंसेप्ट बताऊंगा मेरे प्यारे भाई, प्रॉपर यहां पे प्रूफ लिखा हुआ है, लेकिन मैं आपको यहां पे प्रूफ नहीं एक्सप्लेन कर सकता, बहुत टाइम लग जाएगा। देखो बच्चों, ये ट्रायंगल एबीसी है, एडी मीडियन है मेरे दोस्तों, बीई मीडियन है, बीई माध्यिका है और सीएफ मीडियन है, माध्यिका, ठीक बच्चों। तो ये ट्रायंगल है एबीसी, एडी, बीई, सीएफ इसकी मीडियन है। अब मैंने दो साइड के मिड पॉइंट को मिलाया, दो साइड के मध्य बिंदु को मिलाया, दो साइड के मिड पॉइंट को, ई को और एफ को, इन दोनों के मिड पॉइंट को मैंने मिलाया है। तो मिड पॉइंट को जब मैंने मिलाया, भाई ये तो सेंट्रोइड बन गया। तो ये जो दो साइड के मैंने मिड पॉइंट को मिलाया है, ये इस मीडियन को पॉइंट ओ पे काट रहा है। कहां काट रहा है? पॉइंट ओ पे। तो मैंने दो साइड के बच्चों मिड पॉइंट को मिलाया है और ये जो है मेरे प्यारे भाई कहां है, इस मीडियन एडी को, मध्य मीडियन एडी को पॉइंट ओ पर काट रहा है। तो ये जो एओ, ओजी और जीडी का जो रेशियो है, ये एओ, ओजी और जीडी का जो रेशियो है, ये तीन रेशियो एक रेशियो दो होगा मेरे दोस्तों। एओ, ओजी और जीडी का जो अनुपात होगा वो तीन अनुपात एक अनुपात दो होगा। ये एबीसी है, एडीबीई सीएफ मीडियन है, मीडियन। अब मैंने दो साइड के मध्य बिंदु को मिलाया तो एओ, ओजी और जीडी का जो रेशियो होगा वो हमेशा तीन रेशियो एक रेशियो दो होगा। प्रूफ भी यहाँ पे लिखा हुआ है कि भाई अगर मैं इसको छह मानता हूं, छह क्यों माना, जिससे कि आधा और वन थर्ड किया जा सके। छह मानेंगे तो सेंट्रोइड दो रेशियो एक में बांटेगा, भाई ये चार हो जाएगा, दो हो जाएगा, ठीक है ना, क्लियर है, कोई परेशानी? पूरा छह तो छह का आधा आधा ये तीन और तीन हो जाएगा मेरे प्यारे भाई। तो ऊपर तीन बचा, नीचे एक बचा और सबसे नीचे दो। एओ से ओजी से जीडी का जो रेशियो होगा वो तीन रेशियो एक रेशियो दो होगा। यहाँ पे प्रॉपर प्रूफ भी है, ठीक है ना। कई बार पेपर में यह भी पूछा गया है मेरे दोस्तों, कई बार पेपर में ध्यान सुनेगा कि एओ से ओजी का रेशियो बताओ, एओ से ओजी मतलब ए से ओ तक की दूरी और ओ से जी तक की दूरी, इसका रेशियो कितना होगा? तो रेशियो हमेशा थ्री रेशियो वन होगा, थ्री रेशियो वन। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, थ्री रेशियो वन होगा। Very very important concept, three ratio one, ठीक है ना। किया क्या है यहाँ पे, दो साइड के मिड पॉइंट को मिलाया गया, वो मीडियन को पॉइंट ऊपर काट रहे हैं, तो एओ से ओजी का रेशियो थ्री रेशियो वन।
नाउ अगला कंसेप्ट, अगला कंसेप्ट क्या है मेरे प्यारे भाई कि ये ट्रायंगल एबीसी, इसकी तीनों माध्यिका है। मैंने दो साइड के मिड पॉइंट को मिलाया, दो साइड के मिड पॉइंट को, दो साइड, कोई भी दो साइड ले लो आप, एबी और एसी के मध्य बिंदु को मिले मिलाया, ठीक है भाई, और यह है सेंट्रोइड, तो एक ट्रायंगल बन गया। दो साइड के मिड पॉइंट और सेंट्रोइड को मिलाने से एक ट्रायंगल बन गया। ट्रायंगल बन गया कि नहीं बच्चे? आप बोलोगे हाँ जी सर ट्रायंगल बन गया। तो इस ट्रायंगल का जो एरिया है बेटे, इस ट्रायंगल का जो एरिया है पूरे बड़े ट्रायंगल के एरिया का एक बटे बारह होता है। इस ट्रायंगल का जो एरिया होगा वो पूरे बड़े ट्रायंगल के एरिया का एक बटे बारह होगा, वन बाई ट्वेल्व होगा, one by twelve of area of triangle ABC. Clear है? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। तो ये दो कंसेप्ट मुझे आपको समझाने हैं, ठीक है ना। अगर आप इनको ध्यान भी रख लोगे तो भी आप जो है एग्जाम में कई सारे क्वेश्चन कर पाएँगे। आगे की तरफ अगला कंसेप्ट, अगला कंसेप्ट करेंगे हम मुंह उठा के, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, इतना इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आत्मा से भी ज्यादा है। If two median of a triangle intersect each other at 90 degree, ध्यान सुनेगा बच्चे, अगर किसी त्रिभुज की दो माध्यिकाएँ एक दूसरे को 90 डिग्री के एंगल पे काटती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, अगर किसी ट्रायंगल की दो माध्यिकाएँ एक दूसरे को 90 डिग्री के एंगल पे काटती हैं, if two median intersect each other at 90 degree, जैसे आपके सामने है ये ट्रायंगल एबीसी, आपके सामने ट्रायंगल एबीसी, इसकी दो माध्यिकाएँ हैं, एक ये मीडियन है बच्चे और एक ये मीडियन है, ये दोनों ही मीडियन एक दूसरे को यहाँ पर काट रही है 90 डिग्री के एंगल पर, तो ये जो कोण है 90 डिग्री का है। प्रूफ यहाँ पे लिखा हुआ है, अगर ऐसा है, अगर किसी ट्रायंगल की दो मीडियन 90 डिग्री पे काटती हैं तो साइड में रिलेशन, ये साइड ए बी है, ये साइड ए सी है, ये साइड ए बी है, ये side A C, side A B और ए सी की मीडियन है 90 डिग्री पे काट रही है, तो 90 डिग्री के सामने की जो भुजा है वो बी सी है, 90 डिग्री के जो सामने की भुजा है बच्चों बी सी है। तो रिजल्ट ये है कि A B square plus A C square बराबर 5 टाइम्स ऑफ बी सी का square, A B square plus A C square बराबर 5 टाइम्स ऑफ बी सी का स्क्वायर। बच्चा लोग A B square plus A C square बराबर 5 टाइम्स ऑफ बी सी का स्क्वायर। नीचे कोई कंसेप्ट नहीं था बेटा, प्रूफ था ये तो, प्रूफ है भाई Gajju ji. A B square plus A C square बराबर 5 टाइम्स ऑफ बी सी का स्क्वायर, समझे? ठीक है बच्चे, अगर किसी ट्रायंगल की दो मीडियन एक दूसरे को 90 डिग्री पे काटते हैं तो साइड में क्या रिलेशन है, A B square plus A C square बराबर 5 टाइम्स ऑफ बी सी का स्क्वायर। आपको कोई दो वैल्यू देगा, 90 डिग्री के सामने की साइड बी सी है, हाँ यहाँ पे वाई आएगा बेटा, एक ही मिस्टेक है यहाँ पे टाइपिंग में, ठीक है ना, okay. A B square plus A C square बराबर 5 टाइम्स ऑफ बी सी स्क्वायर। ना अब आगे चलते हैं, special case in isosceles triangle, special case in isosceles triangle. बच्चों अगर किसी आइसोसेलेस ट्रायंगल की दो मीडियन 90 डिग्री पे काटती, आइसोसेलेस ट्रायंगल की special case in isosceles triangle, आपके सामने एक समद्विबाहु त्रिभुज है इस प्रकार से ए बी सी, जिसमें साइड ए बी और ए सी बराबर हैं, ए बी और ए सी बराबर हैं, तो इसके दो मीडियन है मेरे दोस्तों बी ई और ए सी एफ, ठीक है ना, ठीक है, कई बार पेपर में सवाल आ चुका है, ये दोनों मीडियन है बीई और सी एफ, और ये एक दूसरे को 90 डिग्री के एंगल पे काटती हैं, ये सेंट्रोइड हो गया जी, ठीक है बच्चे।
चूंकि आइसोसेलेस ट्रायंगल है, साइड ए बी और ए सी बराबर है, तो साइड ए बी और ए सी बराबर है, इन पर मीडियन भी बराबर हो जाएगी, यानी कि जो लंबाई बीई की होगी वही लंबाई सी एफ की होगी। चूंकि आइसोसेलेस ट्रायंगल है, अगर किसी आइसोसेलेस ट्रायंगल की दो मीडियन 90 डिग्री पे काटती हैं तो कंसेप्ट तो ये लगना चाहिए A B square plus A C square बराबर 5 टाइम्स ऑफ बी सी स्क्वायर। अब ए बी और ए सी बराबर है, ए बी और ए सी बराबर है, तो ए सी की जगह भी मैं ए बी लिख सकता हूं ना, मैं ए सी की जगह ए बी लिख सकता हूं, तो A B square plus A B square क्या हो जाएगा, टू ए बी स्क्वायर हो जाएगा बराबर फाइव बी सी स्क्वायर। ये बी सी स्क्वायर नीचे आ जाएगा, तो ए बी से बी सी का स्क्वायर आएगा पांच बटे दो। ये दो बार पेपर में पूछा गया रेशियो पांच बटे दो, अंडर रूट लेंगे तो ए बी से बी सी का रेशियो आएगा रूट पांच बटे रूट दो। तो ए बी से बी सी का जो रेशियो आएगा बच्चा लोग वो रूट पांच बटे रूट दो होगा, यानी कि अगर ये रूट पांच यूनिट है, ये भी रूट पांच यूनिट होगा एसी, और ये साइड कितनी आएगी, रूट दो यूनिट आएगी। सब लोग अपनी खोपड़ी में डाल लीजिए बच्चों। यानी कि अगर किसी आइसोसेलेस ट्रायंगल की दो मीडियन 90 डिग्री के एंगल पे काटती है, इक्वल साइड की मीडियन 90 डिग्री पे काटती है, इक्वल साइड की, अनइक्वल की तो काट ही नहीं पाएंगी, तो साइड का जो रेशियो होगा वो रूट पांच से रूट दो होगा। ए बी से बी सी का जो रेशियो होगा रूट पांच से रूट दो होगा। ठीक है बच्चे, आप बोलोगे हाँ सर, दोनों कंसेप्ट समझ में आए? ये केवल आइसोसेलेस ट्रायंगल के लिए है, ये किसी भी ट्रायंगल के लिए। अगर किसी भी ट्रायंगल की दो मीडियन 90 डिग्री पे काटती हैं तो A B square plus A C square बराबर 5 times of B C square. Isosceles triangle में इक्वल साइड की मीडियन 90 डिग्री पे काटती हैं तो साइड का जो रेशियो होगा ए बी से बी सी का रूट पांच बटे रूट दो होगा। क्यों होगा, सामने बिल्कुल लिखा हुआ है। एक कंसेप्ट यहां पे और बनता है, वैसे आज तक उसमें एसएससी में सवाल आया नहीं है, बट बनने लायक सवाल है। कंसेप्ट ध्यान सुनेगा, मैं आपको बता देता हूं कि ये ट्रायंगल एबीसी है, इसकी ये दो मीडियन है बीई और सीएफ 90 डिग्री पे काटती हैं, दोनों मीडियन है बीई, यहां पे लिख लीजिएगा, ये फ्यूचर ईयर का है, कभी ना कभी तो आएगा। मीडियन बीई और सीएफ दोनों ही 90 डिग्री पे काटती है, तो बीई का स्क्वायर प्लस सीएफ का स्क्वायर, बीई का स्क्वायर प्लस सीएफ का स्क्वायर बराबर, ये इस ट्रायंगल की तीसरी मीडियन बनेगी। ये क्या होगा बच्चे, ये त्रिभुज की तीसरी माध्यिका बनेगी एडी, तीसरी माध्यिका बनेगी एडी, तीसरी माध्यिका बराबर होगा एडी का स्क्वायर, एडी का स्क्वायर। ये कंसेप्ट है, आपको कोई दो वैल्यू दे देगा और आपसे तीसरी वैल्यू पूछ लेगा, फ्यूचर ईयर का कंसेप्ट कि भाई अगर किसी त्रिभुज की दो माध्यिकाएं एक दूसरे को 90 डिग्री के कोण पे काटती हैं तो BE square plus CF square बराबर तीसरी साइड की जो मीडियन है, जो थर्ड मीडियन बची, बराबर थर्ड मीडियन का square. This is the concept. अच्छा, कितने बच्चे ऐसे जिनको ये सब थ्योरम पहले से पता है? कितने बालक ऐसा है जिनको ये सब थ्योरम पहले से पता है बच्चा? ठीक है रे, BE square plus CF square बराबर ये थर्ड मीडियन एडी का स्क्वायर। ठीक है, ये मीडियन में रिलेशन, अगर किसी त्रिभुज की दो माध्यिका 90 डिग्री पे काटती हैं तो A B square plus B C square, नहीं बेटा Samarjeet, A B square plus A C square बराबर फाइव बी सी का स्क्वायर। ठीक है, ये तीनों मीडियन 90 पे काट रही हैं, तो जो दोनों मीडियन 90 पे काट रहे हैं बी और C F, B square plus C F square बराबर थर्ड मीडियन एडी का स्क्वायर। हाँ, अगर जो तीन तो मीडियन होंगी, जो दो मीडियन 90 पे काट रही है वो बीई और सीएफ है, तो BE square plus C F square बराबर एबी का स्क्वायर। हाँ जी, आगे चलते, अगला अगला कॉन्सेप्ट, गोरा गोरा, अरे राम रे, श्री राम, हे, Right angle triangle, right angle triangle को स्पेशल कोने में लेके बता देता हूं, फिर से रिवीजन करवा देते हैं भाई। एक समकोण त्रिभुज है, इसका सरकम सेंटर हो गया हाइपोटेनस का मिड पॉइंट, यानी कि ये हो गई हाइपोटेनस की मीडियन। तो राइट एंगल ट्रायंगल में हाइपोटेनस की जो मीडियन होती है वो ट्रायंगल की सबसे छोटी मीडियन होती है और वो सरकम रेडियस होती है हाइपोटेनस का आधा एच बटे दो है। राइट एंगल ट्रायंगल में हाइपोटेनस की जो मीडियन है वो सरकम रेडियस होती है एच बटे दो है भाई। बता चुका हूं मैं। ऑर्थो सेंटर से सेंट्रोइड की दूरी कितनी होगी मेरे दोस्तों, एच बटे तीन। सेंट्रोइड से सरकम सेंटर की दूरी एच बटे छह। नाउ ये समझाना अगला, अगला कंसेप्ट मेरे को समझाना है आपको। अगला कंसेप्ट इतना प्यारा कंसेप्ट है, ध्यान सुनिएगा। आपके सामने मैंने राइट एंगल ट्रायंगल बनाया, समकोण त्रिभुज बनाया, राइट एंगल ट्रायंगल बनाया, राइट एंगल ट्रायंगल बेटे, राइट एंगल ट्रायंगल बनाया। डी और ई दो एनी पॉइंट है, मिड पॉइंट नहीं है। डी और ई दो पॉइंट है साइड बीसी पर एसी पर। राइट एंगल ट्रायंगल की दोनों लेग्स पर दो पॉइंट है डी और ई। माना डी और ई दो पॉइंट है समकोण त्रिभुज की टांगों पर, ठीक है ना, लेग्स पर। तो अगर मैं ए से डी को मिला दूंगा, बी से ई को मिला दूंगा, ए से डी को मिला दूंगा, बी से ई को मिला दूंगा, तो बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बनता है, ध्यान सुनेगा। डी और ई एनी पॉइंट है, मुंह उठा के ए, ए, बी सी पर और ए सी पर, तो एडी का स्क्वायर, एडी का स्क्वायर प्लस बीई का स्क्वायर, एडी का स्क्वायर प्लस बीई का स्क्वायर, एडी का स्क्वायर प्लस बीई का स्क्वायर बराबर हाइपोटेनस एसी का स्क्वायर, हाइपोटेनस एसी का स्क्वायर प्लस डीई का स्क्वायर, हाइपोटेनस एसी का स्क्वायर प्लस डीई का स्क्वायर। आपको इनमें से कोई तीन वैल्यू देगा और चौथी वैल्यू पूछ लेगा। ये डी और ई एनी पॉइंट है, मिड पॉइंट नहीं है। मिड पॉइंट के लिए भी सत्य है, ये मिड पॉइंट के लिए भी सत्य है, एनी पॉइंट के लिए भी सत्य है कि माना राइट एंगल ट्रायंगल की लेग्स एसी और बीसी पर दो पॉइंट डी और ई हैं, तो एडी का स्क्वायर प्लस बीई का स्क्वायर बराबर एडी स्क्वायर बराबर AB square hypotenuse plus DE का square, AB square plus DE square. Very very important concept. अब इसका एडवांस वर्जन आपको समझना है मेरे भाई कि दोस्त आपके सामने राइट एंगल ट्रायंगल है, समकोण त्रिभुज, श्री राम ए बी सी ए नब्बे, ऐसी बता देता हूं मेरे भाई, ठीक है रे। अब ये मीडियन है, ये मीडियन है, ये भी मीडियन है, ये मीडियन मैंने खींच दी मीडियन, तो ये माध्यिका है भैया एडी, और ये भी माध्यिका होगी बी। बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, दो तीन साल लगातार इसमें मेंस के पेपर में सवाल आया था। और ये है मेरे दोस्तों आपका सेंट्रोइड जी, ये आपका सेंट्रोइड है बच्चों जी। समझ में आया? आप बोलोगे सर आया है। तो देखो कंसेप्ट वही लगेगा, मिड पॉइंट है, अभी भी वही कंसेप्ट लगेगा कि AD square plus BE square बराबर एबी का स्क्वायर प्लस डीई का AB square plus D square. Concept वही लगेगा भाई मेरे, ठीक है ना। हम्म।
ठीक है जी ना। अब ध्यान से समझने की कोशिश करेगा मेरे प्यारे भाई, ध्यान से। मिड पॉइंट Theorems से, मध्य बिंदु प्रमेय से बताओ, ये जो डीई है, डीई ये क्या है, ये जो डीई है, ये जो डीई है, मिड पॉइंट Theorems से डी साइड बीसी का मिड पॉइंट है, ई साइड एसी का मिड पॉइंट है, तो डीई क्या होगा, डीई जो होगा वो हाइपोटेनस एबी का आधा हो जाएगा कि नहीं। मिड पॉइंट Theorems से डीई क्या हो जाएगा, हाइपोटेनस एबी का आधा। आप बोलोगे हाँ सर, तो इस डीई की जगह आप एबी बटे दो रख दो, एबी बटे दो यहां रख दीजिए, तो कंसेप्ट बन जाएगा। यहां वैल्यू रख दो डी की जगह एबी बटे दो, four times of AD square plus BE square बराबर फाइव टाइम्स ऑफ एबी का स्क्वायर। और बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है कि ट्रायंगल के लेग्स की मीडियन और हाइपोटेनस में सीधा रिलेशन होता है four times of AD square plus B square, four times of legs की मीडियन के स्क्वायर का सम बराबर डीई की जगह एबी बाई टू यहां पे पुट कर लेना, है भी पुट कर लेना और यही आएगा मेरे दोस्तों। आप बोलोगे हाँ जी सर। रेशियो में कई बार पूछा गया, मैं एबी को एबी स्क्वायर को इधर लाऊंगा तो AD square plus BE square बराबर अपॉन एबी स्क्वायर। ये रेशियो में कई बार पूछा गया कि एडीबी एक राइट एंगल ट्रायंगल के लेग्स की मीडियन है, नब्बे डिग्री बनाने वाली भुजाओं की माध्यिका है, एबी हाइपोटेनस है। ये बताओ AD square plus B square upon AB square कितना होगा, पांच बटे चार। आप बोलोगे हाँ जी सर पांच बटे चार होगा। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बच्चा लोग। अब अगर मैं इसको यहां पे मिला दूं, ये जो है सीओ, ये हाइपोटेनस की मीडियन है, ये थर्ड मीडियन बन गई, थर्ड मीडियन। आप बोलोगे हाँ सर ये तीसरी मीडियन बन गई, ये थर्ड मीडियन बन गई हाइपोटेनस की थर्ड मीडियन, ये ये समकोण त्रिभुज की तीसरी मीडियन है सीओ, जो कि सरकम रेडियस के बराबर है। भाई इस राइट एंगल ट्रायंगल की दो मीडियन तो है एडी और बी, ये तीसरी मीडियन है जो कि सरकम रेडियस के बराबर होगी, हाइपोटेनस एबी का आधा होगी, यानी कि यहां से हाइपोटेनस एबी कितना होता है टू आर, हाइपोटेनस एबी कितना होता है बेटा सरकम रेडियस का डबल। तो अगर मैं यहां पर बेटा मेरे सुनना, अगर मैं यहां पर four times of AD square plus BE square बराबर, अगर मैं यहां पर हाइपोटेनस की जगह एबी की जगह रख देता हूं टू आर, टू आर या फिर टू सीओ, एक ही बात है, टू आर का होल स्क्वायर, तो मेरे प्यारे भी बताओ क्या होगा, टू आर का होल स्क्वायर क्या होता है, चार आर स्क्वायर, ये चार से चार कट जाएगा, तो रिलेशन क्या बन गया, ये रिलेशन बन गया AD square plus BE square बराबर four times of capital R square, यानी कि राइट एंगल ट्रायंगल की तीनों मीडियन में रिलेशन है, तीनों माध्यिकाओं में। सवाल यह भी बन सकता है पेपर में कि एक समकोण त्रिभुज की दो माध्यिकाओं की लंबाई आपको दे देगा और आपसे पूछ लेगा हाइपोटेनस की माध्यिका बताओ, तो यहां से डायरेक्ट निकलेगा AD square plus BE square बराबर four times of capital R का स्क्वायर। कैपिटल आर कुछ और नहीं है, हाइपोटेनस की माध्यिका ही है, कर्ण की माध्यिका। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है जी, यस और नो, सभी को समझ में आ गया? आगे चलते हैं, ठीक है, नेक्स्ट कंसेप्ट। ठीक है, यहां पे इसका मैंने पूरा प्रूफ भी लिखवाया हुआ है, इसमें एक्सप्लेन भी कर दिया है। चले आगे चलते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट की तरफ। अगला कंसेप्ट हद से ज्यादा इंपॉर्टेंट। अगर बच्चों किसी ट्रायंगल की तीनों माध्यिकाएं दे दी है, माध्यिका, और आपसे पूछ लिया ट्रायंगल का एरिया बताओ। भाई अगर किसी ट्रायंगल की तीनों साइड दी है तो हम हीरोन्स फॉर्मूला लगा के एरिया निकालेंगे, लेकिन अगर किसी ट्रायंगल की तीनों माध्यिकाओं की लंबाई दे दी, तीनों माध्यिकाओं की, तीनों मीडियन की लंबाई आपको दे दी और आपसे पूछा है कि बताओ ट्रायंगल का एरिया क्या होगा, तो करना कुछ नहीं है, ट्रायंगल की मीडियन की लंबाई से जो मेरे दोस्तों एरिया बनेगा, त्रिभुज की तीनों मीडियन दी है, मीडियन की लंबाई का इस्तेमाल करके जो ट्रायंगल बनेगा, आप उस ट्रायंगल का एरिया निकालो और उस एरिया को चार बटे तीन से गुणा कर दो, फोर बाई थ्री से मल्टीप्लाई कर दो। This is the concept. अगर किसी सवाल में आपको ट्रायंगल की तीनों माध्यिकाएं दी हैं और पूछा ट्रायंगल का एरिया क्या होगा, तो मीडियन की लंबाई का इस्तेमाल करके जो भी ट्रायंगल बनता हो वो ट्रायंगल मेरे दोस्तों उसका एरिया निकालो, उसको चार बटे तीन से मल्टीप्लाई कर दो, ट्रायंगल का एरिया आ जाएगा। एग्जाम्पल के लिए दोस्तों ये बोला कि एक त्रिभुज की तीन माध्यिका पंद्रह, छत्तीस और उनतालीस है, बताओ त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या है। ये सवाल आ गया पेपर में। एक त्रिभुज की माध्यिकाओं की लंबाई पंद्रह, छत्तीस, उनतालीस है, बताओ त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा जम्बूरे। तो आप कहोगे सर जी अभी बताएंगे, एक त्रिभुज की माध्यिकाओं की लंबाई पंद्रह, छत्तीस और उनतालीस है, तो माध्यिकाओं से ट्रायंगल बनाओ। सर माध्यिकाओं से राइट एंगल ट्रायंगल बन गया, कोने में ले जाके है भाई पांच बारह तेरह का तीन गुना, इस राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया सर ये रहा, उसको चार बटे तीन से गुणा मार दिया, ये आ गया तीन सौ साठ, तो थ्री सिक्सटी आ जाएगा मेरे दोस्तों, थ्री सिक्सटी। समझ में आया सर? पांच आर होगा, सॉरी पांच आएगा, सॉरी पांच आर स्क्वायर आएगा, पांच, यहां पांच आएगा बेटे, पांच, पांच आएगा, सॉरी सॉरी पांच, छह छह छत्तीस पंद्रह छिक्का नब्बे चौका तीन सौ साठ, थ्री सिक्सटी आ जाएगा। समझ में आया? क्लियर? हर एक कंसेप्ट को बहुत सीक्वेंस वे में लिखा हुआ है यहां पर। आगे चलते हैं, कंसेप्ट क्लियर? नेक्स्ट कंसेप्ट। साला कंसेप्ट खत्म ही नहीं होता, खत्म ही नहीं होता कंसेप्ट। इसको हटाओ यहां से, इसकी जरूरत नहीं है, मैं बता दूंगा, चलो बता दूंगा मैं। थोड़ा डायग्राम गलत बन गया है, बाकी ठीक है, बताऊंगा अभी, ध्यान से सुनिएगा। पहले देखो, देखो बच्चे, अच्छा जी, अगला कंसेप्ट ध्यान सुनिएगा बच्चों। ये ट्रायंगल एबीसी है, ट्रायंगल एबीसी, जी इसका सेंट्रोइड है, जी क्या इसका सेंट्रोइड है, तो एडीबीईसीएफ क्या है, एडीबीईसीएफ इसकी माध्यिकाएं हैं। अब हमने आपको कंसेप्ट बताया है कि साइड के स्क्वायर के सम का मीडियन के स्क्वायर के साथ जो रेशियो वो चार बटे तीन होता है। A B square plus B C square plus C square upon A D square plus B square plus C F square बराबर फोर बाई थ्री। लेकिन पेपर में दो बार, दो तीन बार सवाल आया दो हजार चौदह और पंद्रह में कि साइड के स्क्वायर का सम का रेशियो आपको बताना है, इससे A G square plus BG square plus C F square, A G square plus B G square plus C G square क्या होगा मेरे दोस्तों? तो मेरे प्यारे भाई ये एडी क्या है, ये जो एडी है ये एजी का तीन बाई टू टाइम्स है रेशियो, ये रेशियो क्या है मेरे प्यारे भाई, जवाब दो, ये रेशियो क्या है, दो रेशियो वन, यानी कि अगर एजी दो है तो एडी कितना है, थ्री यूनिट है, तो एडी जो है एजी का थ्री बाई टू टाइम्स है, तो एडी की जगह थ्री बाई टू एजी रखेंगे, बीई की जगह क्या रखेंगे three by two BG, CF की जगह क्या रख सकते हो, इस सीएफ की जगह रख सकते हो थ्री बाई टू सीजी, यहाँ पे रखो थ्री बाई टू, नौ बटे चार उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, चार से चार कट गया थ्री, यानी कि A B square plus B C square plus C square का A G square plus B G square plus C G square से जो रेशियो होता है वो थ्री होता है। समझ में आया? तो हीरोन सोलह लगा के एरिया निकालो बेटा, फिर चार बटे तीन से गुणा कर दो, ठीक है जी। नेक्स्ट अगला कंसेप्ट, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ये हद से ज्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है मेरे प्यारे भाई। आपके सामने ट्रायंगल बनाया है एबीसी, बच्चों आपके सामने ट्रायंगल बनाया एबीसी, जी इसका सेंट्रोइड है, जी केंद्रक है, यानी कि ये मीडियन है, जी केंद्रक है। यदि एजी की लंबाई बीसी के बराबर है, यदि एजी की लंबाई जो है वो बीसी के बराबर है, अगर एजी की लंबाई बीसी के बराबर है तो ये एंगल बीजीसी जो होगा हमेशा नब्बे डिग्री होगा। एजी की लंबाई बीसी के बराबर है या फिर एजी क्या होता है, एजी की लंबाई बीसी के बराबर है, एजी होता है मेरे दोस्तों एडी का टू थर्ड, या एडी की जो लंबाई है बीसी का डेढ़ गुना है, दोनों एक ही बात है। अगर एजी की लंबाई बीसी के बराबर है तो एंगल बीजीसी नब्बे डिग्री होगा। क्यों, कैसे? माना ये लेंथ वन यूनिट है तो लेंथ भी तो वन यूनिट होगा, डी मिड पॉइंट है। अब अगर ये वन और वन दो है तो ये भी दो होगा, जितना एजी है उतना ही बीसी है। आप बोलोगे हाँ जी सर। तो दोस्तों अगर आप इसको यहां से मिलाओगे, अगर आप इसको यहां से मिलाओगे मेरे प्यारे भाई, तो आप जानते हैं सेंट्रोइड मीडियन को दो रेशियो एक में बांटता है। अगर ये लेंथ दो यूनिट है तो लेंथ एक यूनिट बचेगी नहीं। आप बोलोगे हाँ जी सर। अब अगर आप ध्यान से देखो ट्रायंगल बीजीसी को, ट्रायंगल बीजीसी को, ये लेंथ भी वन यूनिट है, ये भी वन यूनिट है, ये भी वन यूनिट है। ऐसा केवल किसमें होता है, राइट एंगल ट्रायंगल में होता है, समकोण त्रिभुज में। समकोण त्रिभुज में तीनों लेंथ बराबर होती है और सेमी सर्कल में होता है। यानी कि ये वाला जो एंगल बचा कितने डिग्री का बचा, नब्बे डिग्री का। यानी कि अगर एजी की लंबाई बीसी के बराबर है तो ये एंगल बीजीसी हमेशा नब्बे डिग्री होगा। सभी को बात समझ में आई? आप बोलोगे हाँ जी सर बात समझ में आ गई है, कोई परेशानी नहीं है। लास्ट कंसेप्ट, लास्ट कंसेप्ट है मेरे प्यारे भी आपके सामने कि दोस्तों जैसे हमने आपके सामने राइट एंगल ट्रायंगल बनाया एबीसी, राइट एंगल ट्रायंगल के लिए था, बस ये गलती थी यहाँ पे एबीसी, और ये मेरे दोस्तों जो है इसके ये राइट एंगल ट्रायंगल बनाया हमने आपके सामने एबीसी, और ये इसकी तीनों मीडियन है एडी बीई सीएफ, ये एडी, ये सीएफ और ये बीई। सेंट्रोइड हो जाएगा मेरे दोस्तों ना, है भाई ये ई, ये क्या हो जाएगा मेरे दोस्तों, सेंट्रोइड हो जाएगा। तो ये जो बीई है, जो बीई है, ये क्या है, सरकम रेडियस के बराबर एसी का आधा। अभी अभी मैंने आपको कंसेप्ट बताया कि राइट एंगल ट्रायंगल की मीडियन में क्या रिलेशन है, AD square plus CF square बराबर five times of five times of capital R का स्क्वायर, यही है, यही है फाइव टाइम्स ऑफ बीई क्या है, कैपिटल आर, उसका स्क्वायर। ध्यान सुनिएगा, एक ही बार पेपर में आया है सवाल, पर फिर मैं आपको बता रहा हूं। देखो सेंट्रॉइड से वर्टेक्स तक की जो दूरी होती है मीडियन का टू थर्ड होती है। ये राइट एंगल ट्रायंगल की तीनों मीडियन में रिलेशन है, तीनों मीडियन में। तो अगर मैं मीडियन का दो तिहाई लूंगा तो उनमें भी तो रिलेशन फॉलो होना चाहिए। भाई ये क्या, ये मीडियन एडी का टू थर्ड है, बताओ ये लेंथ क्या है, ये मीडियन एडी का दो तिहाई है, दो तिहाई।
ये मीडियन सी एफ का टू थर्ड है, ये हाइपोटेनस की मीडियन का टू थर्ड है, तो इन तीनों में भी तो यही रिलेशन फॉलो होना चाहिए, होना चाहिए कि नहीं? यानी कि एजी का स्क्वायर प्लस सीजी का स्क्वायर बराबर होगा five times of five times of BG का स्क्वायर। इनमें से आपको कोई भी दो वैल्यू दे देगा और आपसे तीसरी वैल्यू पूछ लेगा। भाई AD square plus C F square बराबर हाइपोटेनस की मीडियन के स्क्वायर का पांच गुना, five times of capital R का स्क्वायर। अभी जो लेंथ है क्या, ये मीडियन का दो थर्ड ही तो होती है, तो दो थर्ड दो थर्ड दो थर्ड करूंगा तो कट ही जाएगा, तो यहां भी ये रिलेशन फॉलो होना चाहिए, एजी का स्क्वायर प्लस सीजी का स्क्वायर बराबर फाइव टाइम्स ऑफ बीजी का स्क्वायर, तो इनमें भी यही रिलेशन जो है फॉलो होगा। इक्विलेटरल ट्रायंगल समबाहु त्रिभुज, इक्विलेटरल ट्रायंगल आप जानते हैं, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तीनों साइड बराबर होती हैं। इक्विलेटरल ट्रायंगल, इक्विलेटरल ट्रायंगल एक अकेला ऐसा ट्रायंगल है जिसके चारों सेंटर एक ही जगह होते हैं। In centre, ortho centre, circum centre, centroid सब एक ही जगह होते हैं। ऐसा ट्रायंगल है अकेला। ओके, ये लाइन आपकी मैंने परपेंडिकुलर डाला, ये लाइन आपकी मीडियन भी है, ये लाइन आपकी एंगल बाइसेक्टर भी है, ये लाइन आपकी एल्टीट्यूड भी है, ये लाइन आपकी साइड बीसी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है। चारों काम सेम ही लाइन करती है, इसलिए इसके चारों सेंटर एक ही जगह होते हैं मेरे दोस्तों। ये सेंट्रोइड है, सेंट्रोइड से वर्टेक्स, ये रेशियो दो रेशियो एक होगा, मीडियन है मेरे दोस्तों। मेरे प्यारे बच्चे, ये इन सेंटर है, इन सेंटर से साइड तक की दूरी इन रेडियस, ये सरकम सेंटर है, सरकम सेंटर से वर्टेक्स तक की दूरी सरकम रेडियस। तो कैपिटल आर से स्मॉल are का रेशियो कितना होता है, दो रेशियो एक। ये इक्विलेटरल ट्रायंगल की हाइट है एच, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल की हाइट का वन थर्ड, हाइट का वन थर्ड हो गया circum radius, in radius, circum radius हो गया हाइट या मीडियन का दो थर्ड, हाइट मीडियन एल्टीट्यूड सब एक ही होता है यहां पर। इक्विलेटरल ट्रायंगल की जो हाइट है या तीनों मीडियन है वो कितनी होती है, रूट थ्री बाई टू है। या एच की जगह अगर मैं रूट थ्री बाई टू रख दूंगा तो इक्विलेटरल ट्रायंगल की इन रेडियस आ गई A upon two root three. रट लीजिए, इक्विलेटरल ट्रायंगल की radius A upon two root three, equilateral triangle की circum radius A upon root three, circum radius A upon root three. उसके पीछे का कारण भी है, यानी कि इक्विलेटरल ट्रायंगल के सरकम सर्कल और इन सर्कल की रेडियस का रेशियो दो एक है, तो एरिया का रेशियो क्या होगा, स्क्वायर, दो बटे एक का स्क्वायर चार बटा एक। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर, बहुत डिटेल में कंसेप्ट लिखा हुआ है, बहुत डिटेल में यहां पर, ठीक है बच्चे। आगे का कंसेप्ट मेरे प्यारे भाई, इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड अगर ए है तो उसकी हाइट होती है root three by two A, area होगा root three by four A square. अब अगला कंसेप्ट ये समझाओ, ध्यान सुनेगा मेरे दोस्तों, अगर किसी इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड ए है तो उसकी height root three by two A होती है, एरिया होता है root three by four A square. ध्यान सुनेगा, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है मेरे प्यारे भाई, इसको अपने दिमाग में बिठा लो, अगर आपको ये याद रहेगा तो आपकी कैलकुलेशन कम रहेगी। अगर किसी इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड दो है, दो, दो से दो कट जाएगा तो हाइट रूट तीन होती है, एरिया भी रूट तीन होता है। अगर किसी इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड दो है तो हाइट रूट तीन होती है, एरिया भी रूट तीन होता है मेरे प्यारे भाई। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर। अगर साइड दो का के गुना है तो हाइट रूट तीन का के गुना होगी, एरिया रूट तीन का के स्क्वायर टाइम्स होगा। रट लो, रेशियो से निकालेंगे हम, फॉर्मूला नहीं लगाएंगे। अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड दो है तो हाइट रूट तीन, एरिया रूट तीन। साइड दो का के गुना है तो हाइट भी रूट तीन का के गुना होगी, एरिया होगा रूट तीन का के स्क्वायर। जैसे सवाल आ गया इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड अट्ठाईस अट्ठाईस, साइड अट्ठाईस है तो बताओ उसका हाइट क्या है। साइड है दो का चौदह गुना तो हाइट भी जो है रूट तीन, अगर साइड दो है तो हाइट होते हैं रूट तीन, साइड चौदह गुना तो हाइट भी चौदह गुना, साइड दो है तो एरिया होता है रूट तीन, साइड चौदह गुना है तो एरिया चौदह का स्क्वायर वन नाइनटी सिक्स गुना है, वन नाइनटी सिक्स गुना। अब पेपर में सवाल आ जाए कि एक इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड, एक इक्विलेटरल ट्रायंगल की हाइट छह सेंटीमीटर है, बताओ उसका एरिया क्या होगा। ये सवाल आ गया पेपर में कि एक इक्विलेटरल ट्रायंगल की हाइट छह सेंटीमीटर है, एरिया बताओ। तो गधा आदमी पहले जो है साइड निकालेगा फिर एरिया, इतना टाइम थोड़ा ना है। हम जानते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल की हाइट अगर रूट तीन है तो एरिया भी रूट तीन होगा।
हाइट है छह, छह क्या है? रूट थ्री का दो रूट तीन गुना। हाइट क्या है? रूट तीन का दो रूट तीन गुना। अगर हाइट होता है, देखो हाइट क्या है सेंटीमीटर में, एरिया नापते हैं सेंटीमीटर स्क्वायर में। अगर हाइट दो रूट तीन गुना है तो एरिया दो रूट तीन का स्क्वायर, एरिया हो जाएगा दो रूट तीन का स्क्वायर बारह रूट तीन, तो एरिया आ जाएगा बारह रूट तीन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो निकाल लिया ना एक सेकंड में, निकाल लिया ना एक सेकंड में, आप बोलोगे हाँ जी सर। अगला कंसेप्ट, अगला कंसेप्ट बच्चों, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल का इनसर्कल है, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल का सरकम सर्कल है, इन सर्कल है, सरकम सर्कल है। इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड ए है तो सरकम रेडियस होती है ए अपॉन रूट तीन। इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड ए है तो रेडियस होती है A upon two root three, A upon two root three. तो बच्चों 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 मुझे रूट तीन भी करना है, मुझे दो रूट तीन भी करना है। तो अगर मैं यहां से रेशियो लूंगा, अगर मैं सरकम रेडियस इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड और इन रेडियस का रेशियो लूंगा तो ये आएगा रेशियो। मैं देखो रेशियो लूंगा तो ए तो कट जाएगा, पूरे को दो रूट तीन से गुणा करेंगे तो दो रेशियो दो रूट तीन रेशियो वन, ठीक है भाई। अगर मैं इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड को यहाँ रूट तीन भी करना है, दो रूट तीन भी करना है, दो रूट तीन मान लेता हूँ, दो रूट तीन। अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड दो रूट तीन है तो सरकम रेडियस आएगी दो, इन रेडियस आएगी वन। तो ये इक्विलेटरल ट्रायंगल के सरकम सर्कल की रेडियस, इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड, समबाहु त्रिभुज की भुजा और इक्विलेटरल ट्रायंगल की रेडियस का रेशियो है। तो एरिया का रेशियो क्या होगा भाई? अगर सर्कल की रेडियस दो है तो सर्कल का एरिया आएगा चार pi, pi R square. In circle की रेडियस वन है तो इन सर्कल का एरिया आएगा पाई। अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड दो रूट तीन है तो एरिया कितना होगा भाई? अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड दो है तो एरिया रूट तीन होगा, साइड दो का रूट तीन गुना है तो एरिया रूट तीन का स्क्वायर तीन रूट तीन होगा, साइड दो रूट तीन है तो इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया थ्री रूट थ्री आ जाएगा। यानी कि ये एक ऐसा कंसेप्ट बन गया, इसको रट लो, बहुत काम आएगा। किसी भी इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड, इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड, इक्विलेटरल ट्रायंगल के सरकम सर्कल, इक्विलेटरल ट्रायंगल और इन सर्कल के एरिया का रेशियो होता है four pi ratio three root three ratio pi. दिमाग में बिठा लो, इक्विलेटरल ट्रायंगल के सरकम सर्कल, इक्विलेटरल ट्रायंगल और उसके इन सर्कल के एरिया का ratio four ratio four pi ratio three root three ratio pi होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर ये याद रहेगा तो हो सकता है आपको इन दोनों का डिफरेंस दे दे, ये पूछ ले, इन दोनों का सम दे दे, ये पूछ ले, कुछ भी पूछ सकता है। आपको ये दे के इन दोनों का डिफरेंस पूछ ले कि इक्विलेटरल ट्रायंगल के इन सर्कल का एरिया इतना है, सरकम सर्कल और इक्विलेटरल ट्रायंगल के एरिया का डिफरेंस बताओ, कुछ भी पूछ सकता है। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल के सरकम सर्कल, इक्विलेटरल ट्रायंगल और उसके इन सर्कल के एरिया का ratio four pi ratio three root three ratio pi होता है। फिर से रिपीट कर देते हैं, नहीं आया समझ में भाई। अगर किसी समबाहु त्रिभुज की साइड ए है, समबाहु त्रिभुज की भुजा ए है, समबाहु त्रिभुज की भुजा ए है, तो उसकी रेडियस होती है ए अपॉन टू रूट तीन, सरकम रेडियस होती है ए बाई रूट तीन, या बटे रूट तीन भी करना है, दो रूट तीन भी। तो मैंने मान लिया इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड है दो रूट तीन, साइड दो रूट तीन है तो सरकम रेडियस आएगी दो, इन रेडियस आएगी वन। अब आप जानते हैं ये, ये रेडियस का रेशियो आ गया, सरकम सर्कल, इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड और इन रेडियस का रेशियो आ गया। अगर सरकम रेडियस दो है तो एरिया क्या होगा, चार pi pi R square. In radius एक है तो एरिया कितना होगा, पाई। अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड दो रूट तीन है तो एरिया कितना होगा, तीन रूट तीन, root three by four A square. दो रूट तीन का स्क्वायर होता है बारह, थ्री रूट थ्री। यानी कि किसी भी इक्विलेटरल ट्रायंगल के सरकम सर्कल है भाई, इक्विलेटरल ट्रायंगल और उसके इन सर्कल के एरिया का ratio four pi ratio three root three ratio pi होगा। बिल्कुल दिमाग में बिठा लो, रट लो इसे, ठीक है बच्चे, ठीक है। तो फिर से लिख दिया है, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है मेरे प्यारे भाई। देखो बच्चों, अगला एक और कंसेप्ट समझाते हैं, एक और कंसेप्ट समझाते हैं।
ये सर्कल है, सर्कल के अंदर बनाया है हमने एक स्क्वायर, ये सर्कल है, सर्कल के अंदर हमने स्क्वायर बनाया, स्क्वायर। तो अगर सर्कल के अंदर एक स्क्वायर बनाया जाता है तो सर्कल के एरिया और स्क्वायर के एरिया का रेशियो हमेशा पाई रेशियो दो होता है। अगर हम किसी सर्कल के अंदर एक स्क्वायर बनाते हैं, स्क्वायर वर्ग, तो सर्कल के एरिया और स्क्वायर के एरिया का रेशियो हमेशा पाई रेशियो दो होता है। क्यों होता है भाई? जो स्क्वायर का डायगोनल है वही सर्कल का डायमीटर। मैंने सर्कल के रेडियस को वन मान लिया तो सर्कल का एरिया पाई, अगर स्क्वायर का डायगोनल दो है तो स्क्वायर का एरिया आ जाएगा दो। ठीक है भाई, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। तो कहने का मतलब ये हुआ कि अगर किसी सर्कल के अंदर एक स्क्वायर बना हुआ है तो सर्कल के एरिया और स्क्वायर के एरिया का रेशियो हमेशा पाई रेशियो दो होता है या फिर ग्यारह रेशियो सात होता है। अब दोनों कंसेप्ट को मर्ज कर देते हैं। भाई ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इसका सरकम सर्कल, इसका इन सर्कल और इन सर्कल के अंदर बना है स्क्वायर, तो इनके एरिया का रेशियो क्या होगा? Circum circle, equilateral triangle, equilateral triangle, in circle और उसके अंदर स्क्वायर के एरिया का रेशियो। सरकम सर्कल का एरिया चार पाई, इक्विलेटरल ट्रायंगल का area three root three, in circle का एरिया पाई। अगर इस सर्कल का एरिया पाई है तो सर्कल के अंदर जो स्क्वायर बनेगा स्क्वायर का एरिया क्या होगा? दो। ठीक है भाई, तो four pi ratio three root three ratio pi ratio दो। इक्विलेटरल ट्रायंगल के circum circle, circum circle, equilateral triangle, in circle और उसके अंदर स्क्वायर, इनके एरिया का ratio four pi ratio three root three ratio pi ratio दो होता है। Four pi ratio three root three ratio pi ratio दो। ठीक है बेटे, बिल्कुल राकेश जी। ना लास्ट कंसेप्ट, लास्ट कंसेप्ट जानेंगे। इन एनी ट्रायंगल, देखो इस पे सवाल आने की पेपर में पूरी पूरी उम्मीद है, किसी भी ट्रायंगल के लिए सत्य है। इन एनी ट्रायंगल मेरे प्यारे भाई, किसी भी त्रिभुज के लिए सत्य है। आपके सामने ट्रायंगल एबीसी बनाएगा, ट्रायंगल एबीसी। अब इसकी तीनों साइड के मिड पॉइंट को मिलाया, तीनों साइड के मिड पॉइंट को, तीनों साइड के मिड पॉइंट को मिलाया, मिड पॉइंट को। तो मिड पॉइंट को मिलाने से जो ट्रायंगल बनेगा डीईएफ, इसको हम बोलते हैं मीडियल ट्रायंगल। क्या बोलते हैं? मीडियल ट्रायंगल, मीडियल ट्रायंगल। ठीक है ना। अगर आप किसी भी ट्रायंगल की तीनों भुजाओं के मिड पॉइंट को मिलाते हैं तो जो ट्रायंगल बनता है उसे मीडियल ट्रायंगल कहते हैं। इसका एरिया, ट्रायंगल डीईएफ का जो एरिया है वो ओरिजिनल ट्रायंगल के एरिया का एक बटे चार होगा। चार ट्रायंगल बनते हैं, चारों का एरिया बराबर होता है। तो इस ट्रायंगल का जो एरिया है वो ओरिजिनल ट्रायंगल का एक बटे चार होगा, जबकि पेरीमीटर जो होगा वो ओरिजिनल ट्रायंगल का आधा होगा। तो बच्चों अगर हम एक इनफाइनाइट सीरीज चला दें, माना एक ट्रायंगल एबीसी है जिसका एरिया है ए, पेरीमीटर है पी, इसके मिड पॉइंट को मिला के एक ट्रायंगल बनाया गया, फिर उसके भी मिड पॉइंट को मिला के एक ट्रायंगल बनाया गया, फिर उसके भी मिड पॉइंट को मिला के एक ट्रायंगल बनाया गया, फिर उसके भी मिड पॉइंट को मिला के एक ट्रायंगल बनाया गया, और ऐसे सीरीज अनंत तक करी गई। तो इन सभी ट्रायंगल के एरिया का सम क्या होगा, एरिया का योग क्या होगा, इन सभी ट्रायंगल के एरिया का सम कितना होगा, जवाब दो एरिया का सम। तो अगर ओरिजिनल ट्रायंगल का एरिया ए है तो इसके अंदर का ए बटे चार बटे चार होता जाएगा, फिर बटे चार करेंगे सोलह, फिर बटे चार करेंगे चौसठ, और ये अनंत तक जा रहा है। या ये ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन बनेगी, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन का फॉर्मूला लगाएंगे A upon one minus common difference एक बटे चार, तो आ जाएगा फोर बाई थ्री ए। तो इन सभी इनफाइनाइट ट्रायंगल के एरिया का सम होगा चार बटे तीन ए, चार बटे तीन ए, चार बटे तीन ए। पेरीमीटर क्या होगा बच्चे, पेरीमीटर बच्चों अगर ओरिजिनल ट्रायंगल का पेरीमीटर पी है तो डीएफ का क्या हो जाएगा, पी बटे दो, फिर उसके भी मिड पॉइंट को मिला के ट्रायंगल बनाएगा, फिर बटे दो हो जाएगा, बटे चार, फिर इसका भी आधा बट पी बटे आठ, और ये अनंत तक चलेगा। ये फॉर्मूला लगाएंगे ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन के इनफाइनाइट टर्म्स का, तो ये आएगा टू पी, ये ध्यान रखिएगा। तो अगर किसी भी ट्रायंगल के मिड पॉइंट को मिलाते हुए हम अंत ट्रायंगल बनाते हैं तो उन सभी के एरिया का सम होगा four by three A, four by three A, four by three A. Perimeter का सम होगा टू पी, पेरीमीटर का सम होगा two P, two P, two P. समझ में आया गधो लोग?
ठीक है, फोर बाई थ्री ए, समझ में भैया? और पेरीमीटर का सम होगा two P in any triangle, ठीक है ना। चलेगा बच्चों। तो आइसोसेलेस ट्रायंगल, सब लोग अपनी कॉपी में हेडिंग डालेंगे आइसोसेलेस ट्रायंगल समद्विबाहु त्रिभुज, ठीक है ना। एक ही स्लाइड में इसके सारे कंसेप्ट है, ध्यान सुनिएगा। आइसोसेलेस ट्रायंगल, आइसोसेलेस ट्रायंगल में देखो, आइसोसेलेस ट्रायंगल में दो साइड बराबर होती हैं, ठीक है भाई, दो एंगल बराबर होती है, अल्फा ये अल्फा। आइसोसेलेस ट्रायंगल में आपने मेरे दोस्तों एल्टीट्यूड डाला, आइसोसेलेस ट्रायंगल में आपने मेरे दोस्तों ये परपेंडिकुलर डाला, तो भैया ये दोनों राइट एंगल ट्रायंगल बन गए, दोनों कॉन्ग्रुएंट होंगे, यानी कि लाइन आपकी मीडियन भी होगी, यही लाइन आपकी एंगल बाइसेक्टर भी होगी। आइसोसेलेस ट्रायंगल में यहाँ दोनों इक्वल साइड मिलती है, यही लाइन एल्टीट्यूड होगी, यही लाइन एडी मीडियन होगी, यही लाइन एंगल बाइसेक्टर होगी, यही साइड बीसी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होगी, सब कुछ यही एक लाइन होगी मेरे प्यारे भाई। आइसोसेलेस ट्रायंगल की खास बात क्या है कि इसके चारों centre, in centre, ortho centre, centroid और सरकम सेंटर, वो एक ही जगह होते हैं चारों, सॉरी इसी लाइन पर होंगे। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल के चारों सेंटर एक ही जगह होते हैं, एक ही जगह। आइसोसेलेस ट्रायंगल के चारों सेंटर एक जगह नहीं होंगे, लेकिन चारों होंगे इसी एक लाइन में, चारों सेंटर। समझ में आया? क्योंकि यही लाइन आपकी एंगल बाइसेक्टर भी बनेगी, यही हाइट भी बनेगी, यही मीडियन भी बनेगी और यही साइड बीसी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर भी बनेगी। तो समद्विबाहु त्रिभुज के चारों सेंटर जो है वो एक ही लाइन पर होते हैं। वो लाइन क्या होती है? हाइट, ये वाली हाइट। अब देखो किसी आइसोसेलेस ट्रायंगल का जैसे एरिया निकालना है तो हम एरिया कैसे निकालेंगे, ध्यान रखना। जैसे आइसोसेलेस ट्रायंगल, इसकी साइड है सत्रह, सत्रह और सोलह, आपके पास एक समबाहु त्रिभुज है, समद्विबाहु त्रिभुज है, इसकी साइड है सत्रह, सत्रह, सोलह, तो एरिया कैसे निकालते हैं? यहां से परपेंडिकुलर डालो तो बाइसेक्ट हो जाएगा आधा आधा, सोलह का आधा आठ आठ, और ये हो जाएगा पंद्रह। अब एरिया क्या होता है? एरिया होता है एक बटे दो बेस गुणा हाइट। आधार कितना है? आधार है सोलह, आधार कितना है सोलह, और हाइट कितनी है पंद्रह, तो दो से सोलह आठ बार कट जाएगा ना, तो एरिया कितना हो गया आठ गुणा पंद्रह। आठ गुणा पंद्रह का मतलब इन दोनों की सीधी सीधी गुणा, इन दोनों की सीधी सीधी गुणा कर देंगे, आइसोसेलेस ट्रायंगल का एरिया आ जाता है। ध्यान रखिएगा, दिमाग में बिठा लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट शॉर्टकट है कि भाई इन दोनों की सीधी सीधी गुणा कर देंगे पंद्रह और आठ की, आइसोसेलेस ट्रायंगल का एरिया आ जाएगा, एरिया, क्योंकि ये एक बटे दो बेस है, एक बटा दो बेस है और ये हाइट गुणा करेंगे आ जाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट समझना आपको isosceles right angle triangle, isosceles right angle triangle मेरे प्यारे भाई, आइसोसेलेस राइट एंगल ट्रायंगल, समद्विबाहु समकोण त्रिभुज, समद्विबाहु समकोण त्रिभुज, समद्विबाहु समकोण त्रिभुज मेरे प्यारे भाई। आइसोसेलेस राइट एंगल ट्रायंगल जानते हैं? एक ऐसा राइट एंगल ट्रायंगल जिसकी दोनों लेग्स या दोनों नब्बे डिग्री बनाने वाली साइड जो है वो सेम होती है। ठीक है भाई, बस हमारा सर्कल और राइट एंगल ट्रायंगल और बाकी है इसमें। Geometry पहाड़ चैप्टर है, geometry मतलब अर्थमेटिक के पांच चैप्टर, सबसे ज्यादा सवाल भी इससे आने, तीस में से चार सवाल आ सकते हैं geometry से, चार क्वेश्चन, इसको हल्के में मत लेना, ठीक है भाई। तो ये नब्बे पैंतालीस पैंतालीस, ये आइसोसेलेस ट्रायंगल का मतलब होता है नब्बे पैंतालीस पैंतालीस, एक ऐसा राइट एंगल ट्रायंगल जिसकी दो साइड बराबर होती है, नब्बे पैंतालीस पैंतालीस, पैंतालीस के सामने ये और ये इक्वल होंगे मेरे दोस्तों। अगर इसका हाइपोटेनस एच, अगर हाइपोटेनस एच है, नब्बे पैंतालीस पैंतालीस में साइड का रेशियो कितना होगा, वन रेशियो वन रेशियो रूट दो। अगर नब्बे के सामने एच है तो पैंतालीस के सामने एच बटे रूट दो, ये भी पैंतालीस के सामने एच बटे रूट दो, तो उसका एरिया क्या आएगा एक बटे दो, इन दोनों की गुणा एच स्क्वायर बटे चार। पेरीमीटर क्या आएगा, इन तीनों को जोड़ूंगा, तीनों को जोड़ूंगा तो एच बटे रूट दो प्लस एच बटे रूट दो मैं एच जोड़ूंगा, ये पेरीमीटर आएगा एच इंटू रूट दो प्लस वन। तो दिमाग में बिठा लो, सभी लोग दिमाग में बैठा लो कि अगर किसी आइसोसेलेस राइट एंगल ट्रायंगल का हाइपोटेनस एच है, उसका कर्ण एच है, तो उसका एरिया होगा एच स्क्वायर बटे चार। अगर किसी समद्विबाहु समकोण त्रिभुज का हाइपोटेनस एच है तो उसका एरिया एच स्क्वायर बटे चार होगा, उसका perimeter h into root two plus one होगा, h into root two plus one होगा। क्यों होगा, आपके सामने लिखा हुआ है जी मेरे प्यारे भाई। देखो राइट एंगल ट्रायंगल के कंसेप्ट सबसे ज्यादा बेहतरीन और मुझे सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग लगते हैं समकोण त्रिभुज। भाई आपके सामने राइट एंगल ट्रायंगल बनाया गया, राइट एंगल ट्रायंगल, ये इसका इनसेंटर है, इनसेंटर तो कोने में क्या बनता है, स्क्वायर बनता है हमेशा कोने में स्क्वायर, इनसेंटर, ये इसका इनसर्कल है, इसकी रेडियस है स्मॉल आर, ये भी स्मॉल आर होगा, ये भी स्मॉल आर होगा, तो क्या बन गया मेरे प्यारे भाई, ये स्क्वायर बनता है हमेशा कोने में। तो बच्चों ये राइट एंगल ट्रायंगल के कंसेप्ट बता रहा हूं, पहले पाँच स्लाइड है, कंसेप्ट पढ़ लिया फिर सवाल हो जाएगा। साइन थीटा पता है तो टेन थीटा निकाल लिया प्रज्ञा हमने। है भाई, ये इन सर्कल है, इन सेंटर, इन सेंटर से साइड तक की दूरी रेडियस, ये भी रेडियस, तो ये भी स्मॉल आर, ये भी स्मॉल आर, कोने में एक वर्ग बनता है, ये ऑर्थो सेंटर है। ऑर्थो सेंटर से इन सेंटर की दूरी क्या होगी, आर रूट दो। तो राइट एंगल ट्रायंगल में ऑर्थो सेंटर से, ऑर्थो सेंटर एच है, इन सेंटर है आई, इनके बीच की जो दूरी होती है वो रूट टू आर होती है। Concept number one. Right angle triangle के इन रेडियस का फॉर्मूला है P plus B minus H बटे दो। राइट एंगल ट्रायंगल का जो हाइपोटेनस होता है वो सरकम रेडियस का डबल होता है, सरकम रेडियस का डबल क्या होता है, सरकम रेडियस का डबल। तो ये दो को इधर मल्टीप्लाई करते हैं, हाइपोटेनस की जगह क्या रख देते हैं, टू आर, हाइपोटेनस की जगह क्या रख देते हैं, two R, twice of capital R. तो small R plus capital R बराबर पी प्लस बी बटे पी प्लस बी बटे दो, important concept. Right angle triangle की रेडियस और सरकम रेडियस का जो सम है वो नब्बे डिग्री बनाने वाली साइड का आधा होता है, नब्बे डिग्री बनाने वाली साइड का आधा। आप जानते हैं कि सेमी सर्कल में बना एंगल हमेशा नब्बे डिग्री होता है, यानी कि राइट एंगल ट्रायंगल हमेशा एक सेमी सर्कल बनता है। सर्कल है तो सर्कल का आधा हिस्सा सेमी सर्कल में हमेशा राइट एंगल ट्रायंगल बनता है। भाई अगर ये राइट एंगल ट्रायंगल है तो हमेशा सेमी सर्कल में बनेगा, ये नब्बे डिग्री है, अर्धवृत्त होगा। इस सेमी सर्कल का डायमीटर होगा एसी, तो डायमीटर का मिड पॉइंट हो गया मेरे दोस्तों सरकम सेंटर। तो सरकम सेंटर होता है हाइपोटेनस का मिड पॉइंट। अब सरकम सेंटर से वर्टेक्स तक की दूरी सरकम रेडियस, ये भी सरकम रेडियस है, ये भी सरकम रेडियस है, ये भी सरकम रेडियस है, यानी कि ये सरकम रेडियस है बीओ, ये हाइपोटेनस की मीडियन भी है, ये हाइपोटेनस की माध्यिका भी है, हाइपोटेनस की माध्यिका क्या होती है, हाइपोटेनस की माध्यिका, हाइपोटेनस का आधा। अगर ये हाइपोटेनस की मीडियन है, हाइपोटेनस का मिड पॉइंट होता है सरकम सेंटर, हाइपोटेनस की माध्यिका होगी, हाइपोटेनस के मिड पॉइंट को वर्टेक्स से मिलाया गया है, तो हाइपोटेनस की मीडियन है, सेंट्रोइड इसी लाइन पे होगा, सेंट्रोइड, सेंट्रोइड दो रेशियो में बांटेगा, तो ये है ऑर्थो सेंटर से सेंट्रोइड तक की दूरी। जी क्या है, सेंट्रोइड है, जी क्या है, सेंट्रोइड, जी सेंट्रोइड है, बी क्या है, ऑर्थो सेंटर है, लंब केंद्र। ठीक है बच्चे, तो ऑर्थो सेंटर से सेंट्रोइड तक की दूरी क्या होगी, सरकम रेडियस का टू थर्ड, कैपिटल आर का टू थर्ड। सरकम रेडियस क्या है, सरकम रेडियस है हाइपोटेनस का आधा, दो से दो कट जाएगा एच बटे तीन, यानी कि ये लेंथ होगी एच बटे तीन, ऑर्थो सेंटर और सेंट्रोइड के बीच की दूरी ये होगी एच बटे छह, एच बटे तीन एच बटे छह। ऑर्थो सेंटर और इन सेंटर के बीच की दूरी रूट टू आर। बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है दोनों, सारे कंसेप्ट बड़े डिटेल में बारीकी से लिखे हुए हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट ट्रिपलेट आप जानते हैं, ट्रिपलेट मुझे बताने की जरूरत नहीं है, ये बनाओ बच्चों, ये बनाओ।
देखो बच्चों, मैं बड़े प्यार से आपको कंसेप्ट समझाऊँगा, थोड़ा दिमाग लगा के मेरे दोस्त इनको समझिएगा। यहाँ पे प्रूफ भी लिखा हुआ है, हालाँकि मैं इनका प्रूफ समझा नहीं सकता, फिर भी मैं चलो मैं शॉर्ट में बता देता हूँ। ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें एंगल 90 डिग्री है, 90 डिग्री। ये 90 डिग्री बनाने वाली भुजाएँ पी और बी, हाइपोटेनस एच। तो राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया होगा एक बटे दो पी गुणा पी, ये होता है। अगर किसी राइट एंगल ट्रायंगल की इन रेडियस आर है, राइट एंगल ट्रायंगल की इन रेडियस आर है मेरे दोस्तों, तो ये भी तो हो जाएगा एरिया डेल्टा बराबर आर इंटू एस। आप जानते हैं कि राइट एंगल ट्रायंगल की रेडियस होती है P plus B minus H बटे दो। अब माइनस एच को मैं ऐसे लिख सकता हूं, एच जोड़ा एच घटाया, ये क्या बन गया, मैं ये क्या बन गया, सेमी पेरीमीटर बन गया, तीनों साइड का आधा सेमी पेरीमीटर बन गया, तो स्मॉल आर आ गया एस माइनस एच। एच क्या होता है, एच होता है टू आर, यानी कि बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है मेरे पास, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट कि राइट एंगल ट्रायंगल में समकोण त्रिभुज में स्मॉल आर बराबर S minus two R, right angle triangle में स्मॉल आर बराबर एस माइनस टू आर, आ गया कि नहीं आ गया भाई? मैंने यहाँ से प्लस एच, एच माइनस एच को लिख दिया, एच माइनस टू एच ये लिख दिया मैंने, ये सेमी पेरीमीटर बन गया, माइनस एच, एच का मतलब टू आर, तो स्मॉल आर आ गया एस माइनस टू आर। आप जानते हैं कि राइट एंगल ट्रायंगल का या किसी भी ट्रायंगल का एरिया होता है डेल्टा बराबर आर इंटू एस, आर की वैल्यू यार ये रख सकता हूं मैं यहाँ पे, ये रख सकता हूं आर की जगह S minus two R into S. ये भी राइट एंगल ट्रायंगल के एरिया निकालने का कंसेप्ट है। अगर किसी सवाल में राइट एंगल ट्रायंगल का सेमी पेरीमीटर दिया हुआ है, सेमी पेरीमीटर दिया हुआ है और आपको सरकम रेडियस दी हुई है, सरकम रेडियस, तो उसका एरिया हो जाएगा S into S minus two R, S into S minus two R, important concept है। S into S minus two R, S into S minus two R, S into S minus two R, important concept है, ध्यान से समझिएगा मेरे दोस्तों, ध्यान से कंसेप्ट, ठीक भाई। अगर मैं यहां से एस निकालूँगा एस, तो एस कितना आएगा भाई, टू आर इधर, small R plus twice of capital R आ जाएगा। अब देखो एरिया क्या होता है, डेल्टा बराबर आर इंटू एस, तो अगर मैं एस की वैल्यू रख देता हूं आर, एस की जगह मैं रख देता हूं small R plus twice of capital R, ये रख देता हूं, तो आर गुणा R, R square plus twice of capital R small R, यानी कि किसी राइट एंगल ट्रायंगल की, किसी समकोण त्रिभुज की अगर आपको इन रेडियस दी हुई है, इन रेडियस, और उसकी सरकम रेडियस दी हुई है, तो इसका एरिया आ जाएगा small R square plus twice of small R capital R, small R square plus twice of small R capital R. तो राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया निकालने के चार तरीके हैं। पहला तरीका one by two P into B, दूसरा आर इंटू एस। अब यहां से मैंने प्रूफ किया small S into S minus two R. अगर किसी समकोण त्रिभुज की रेडियस और सरकम रेडियस दी है तो एरिया होगा small R square plus twice of small R capital R, रट लीजिएगा। अगला कंसेप्ट, आपके सामने समकोण त्रिभुज है, इसका इंसर्कल है, ये इंसर्कल जो हाइपोटेनस को यहां पे टच कर रहा है डी पे, ये इंसर्कल हाइपोटेनस को, ये इंसर्कल हाइपोटेनस को यहां पॉइंट डी पे टच कर रहा है इंसर्कल, तो ए से डी तक की लंबाई एक्स है, ये लेंथ एक्स है, और ये जो लेंथ है यहां से यहां तक की वाई, ये लेंथ वाई है। अगर ये एक्स और वाई दी हुई है तो डायरेक्ट एरिया होता है आइसोसेलेस ट्रायंगल, राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया होता है एक्स गुणा वाई। ये समकोण त्रिभुज का इंसर्कल है जो हाइपोटेनस को डी पे टच कर रहा है, तो ए से डी तक की दूरी एक्स है, सी से डी तक की दूरी, डी टचिंग पॉइंट है, वाई है, तो एरिया होगा एक्स गुणा वाई, एरिया बराबर एक्स गुणा वाई, एरिया बराबर एक्स गुणा वाई। इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, आप बोलोगे हाँ सर बहुत इंपॉर्टेंट। आगे चलेंगे, नेक्स्ट ये बताओ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मेरे प्यारे भाई, बहुत से ज्यादा इंपॉर्टेंट आगे जी आपके सामने, हद से ज्यादा। देखो बच्चों, पहले स्लाइड को ढंग से देखो और समझो। मेरे हिसाब से तो ये जो आपके सामने स्लाइड लिखी हुई है, इस स्लाइड पर एक क्वेश्चन मेंस के पेपर में आना तय है, फिक्स है गारंटी से कि इस स्लाइड से एक क्वेश्चन राइट एंगल ट्रायंगल से पेपर में आएगा।
जी सुनिएगा, देखो मेरे प्यारे भाई, जब हम एक राइट एंगल ट्रायंगल में 90 डिग्री वर्टेक्स से हाइपोटेनस पे परपेंडिकुलर डालते हैं तो तीन तीन राइट एंगल बनते हैं, एक बड़ा वाला, एक नीचे वाला, एक ऊपर वाला। तीनों राइट एंगल ट्रायंगल एक दूसरे के सिमिलर होते हैं, समरूप, और यहाँ सिमिलरिटी लगा के कुछ रिजल्ट बनाए गए हैं, वो रिजल्ट आपको ध्यान रखने हैं। एबीसी राइट एंगल ट्रायंगल सी नब्बे है, तो 90 डिग्री वर्टेक्स से 90 डिग्री है, हाइपोटेनस पे परपेंडिकुलर डाला गया है सीडी, तो ये भी नब्बे, ये भी नब्बे है, तो तीन तीन राइट एंगल ट्रायंगल बन रहे, तीनों एक दूसरे के सिमिलर हैं। भाई ये थीटा है तो ये नब्बे, ये नब्बे माइनस थीटा, ये थीटा, फिर ये नब्बे, ये नब्बे माइनस थीटा, तो थीटा नब्बे, नब्बे माइनस थीटा, थीटा नब्बे, नब्बे माइनस थीटा, थीटा नब्बे, नब्बे माइनस थीटा, तो तीनों राइट एंगल ट्रायंगल एक दूसरे के सिमिलर हैं। ठीक है भाई, सिमिलर हैं तो सिमिलरिटी लगाएँगे। उससे पहले आप जानते हैं किसी भी ट्रायंगल का एरिया बेस इंटू हाइट एक बटे दो आधार गुणा होता है, ये ए है ये बी है, तो एरिया क्या होगा, एक बटे दो ए गुणा बी। अब ये जो है मेरे दोस्तों, ये क्या है, सीडी, ये हाइपोटेनस की हाइट, ये हाइपोटेनस की हाइट है, इसको बोलते हैं हाइपोटेनस की हाइट। ये सरकम रेडियस नहीं है, सरकम रेडियस होता है हाइपोटेनस के मिड पॉइंट को मिलाने वाली लाइन, दोनों अलग अलग चीजें। हाइपोटेनस की हाइट, हाइट का मतलब सामने वाले वर्टेक्स से हाइपोटेनस पे लंब। तो अगर हाइपोटेनस आपका सी है, ये हाइपोटेनस पर सामने वाले वर्टेक्स से हाइट है, तो एरिया होगा वन बाई टू सी गुणा पी, वन बाई टू कर जाएगा, तो पी बराबर आएगी AB by C. Important concept, अगर किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल की तीनों साइड आपको पता है तो हाइपोटेनस कर्ण की जो हाइट होती है वो होती है पी बराबर एबी बटे सी, पी बराबर एबी बटे सी। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। यहां से मैं इसका उल्टा करूंगा तो वन बाई पी बराबर सी बटे ए बी, दोनों तरफ से स्क्वायर करूंगा, सी स्क्वायर क्या आएगा, पाइथागोरस से A square plus B square, इससे भाग दूंगा तो वन बाई पी स्क्वायर बराबर one upon A square plus B square, ये भी होता है, ठीक है ना। पूछा जाता है चारों ऑप्शन में से कौन सा ट्रू है, वन बाई पी स्क्वायर बराबर one upon A square plus one upon B square, one by P square बराबर one upon A square plus one by B square, important concept है बच्चों। अगर मैं सिमिलरिटी लगाऊंगा, ये राइट एंगल ट्रायंगल है, 90 डिग्री, 90 डिग्री से हाइपोटेनस पे परपेंडिकुलर डाला गया है, ठीक है ना। तो जैसे मुझे ये वाली टांग निकालनी, वाली टांग, ये वाली टांग ए बी, तो ए बी का स्क्वायर क्या होगा, ये वाली टांग निकालनी ए बी लेग्स, ए बी का स्क्वायर क्या होगा, तो ए बी का स्क्वायर पहले छोटी छलांग मारो एडी, फिर बड़ी छलांग मारो एसी, तो ए बी का स्क्वायर बराबर होगा एडी गुणा एसी, ए बी स्क्वायर बराबर एडी गुणा AC. Concept number one, A B square बराबर एडी गुणा एसी। मेरे दोस्तों पॉइंट डी है, ये पॉइंट है डी, ये पॉइंट डी है, ए बी स्क्वायर बराबर एडी गुणा एसी, ए बी स्क्वायर बराबर एडी गुणा एसी, ठीक है ना। सिमिलरिटी से आएगा मेरे दोस्त, यहाँ पे प्रूफ भी लिखा हुआ है। अब मुझे ये वाली टांग निकालनी, वाली टांग, ये वाली टांग बीसी, ये वाली टांग बीसी, तो बीसी क्या होगा, पहले छोटी छलांग मारो सीडी, फिर बड़ी छलांग मारो सीए।
तो बीसी का स्क्वायर बराबर सीडी गुणा एसी, बीसी का स्क्वायर बराबर सीडी गुणा सी, सीडी गुणा सी। अब मैं इन दोनों को डिवाइड करता हूं, तो ए बी स्क्वायर से बीसी स्क्वायर को डिवाइड करूंगा तो ए बी स्क्वायर बटे बीसी स्क्वायर, एसी एसी कट जाएगा, एडी बाई सीडी। तो यानी कि एडी से सीडी का जो रेशियो होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि एडी से सीडी का जो रेशियो होगा मेरे दोस्तों क्या आएगा मेरे प्यारे भाई, ए बी स्क्वायर बटे बीसी स्क्वायर। ये इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है मेरे प्यारे भाई, समझ में आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। यहां तक किसी बच्चे को कोई समस्या? यानी कि मेरे प्यारे भाई ये पॉइंट है आपका डी। दो कंसेप्ट समझ में, फिर मैंने इन दोनों को डिवाइड कर दिया। तो ए बी स्क्वायर बटे बीसी स्क्वायर बराबर एडी अपॉन सीडी। एडी से सीडी का जो रेशियो होगा, एडी से सीडी का जो रेशियो होगा वो AB square upon BC square होगा। पेपर में बस इतना सा सवाल भी आ सकता है कि साइड 9 सेंटीमीटर है और ये साइड 12 सेंटीमीटर है, 12 सेंटीमीटर पूछ लेगा एडी से सीडी का रेशियो क्या होगा, एडी से सीडी का अनुपात क्या होगा, इतना पूछ लेगा। तो एडी से सीडी का रेशियो कितना आएगा मेरे दोस्तों, ए बी स्क्वायर बटे बीसी स्क्वायर, नौ बटे बारह, नौ बटे बारह होगा जी तीन बटे चार, तीन बटे चार का स्क्वायर नौ बटे सोलह, तो नौ बटे सोलह आ जाएगा एडी से सीडी का रेशियो। बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ठीक है ना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, दिमाग में बिठा लीजिए मेरे दोस्तों। ये दोनों तरफ से अंडर रूट लूंगा, दोनों तरफ से अंडर रूट, तो एबी, एबी से बीसी का रेशियो क्या आएगा, root AD by CD. AB से बीसी का रेशियो क्या आएगा, root AD by CD, under root लूंगा, एबी से बीसी का रेशियो क्या आएगा, root AD by CD, root AD by CD. अगर सपोज आपको ये दे दिया कि यह है सोलह रेशियो पच्चीस, एडी से सीडी का रेशियो सोलह रेशियो पच्चीस है, और आपसे पूछ लिया एबी से बीसी का अनुपात क्या होगा, तो एबी से बीसी का अनुपात क्या होगा, इनका अंडर रूट सोलह और पच्चीस का अंडर रूट चार रेशियो पांच, एबी से बीसी का जो रेशियो आएगा वो चार रेशियो पांच आ जाएगा एबी से बीसी का। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल समझ में आया है, ठीक है ना। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, हद से ज्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, हद से ज्यादा। भाई एक तो मैंने आपको बता दिया कि राइट एंगल ट्रायंगल में 90 डिग्री वर्टेक्स से हाइपोटेनस पे परपेंडिकुलर डाला गया, तो ये जो हाइपोटेनस की हाइट है बीडी क्या होगा, बीडी इन दोनों की गुणा एबी गुणा बीसी, एबी गुणा बीसी बटे थर्ड साइड, ये मैंने बता दिया ना आपको, पी बराबर AB by C, right angle बनाने वाली साइड की गुणा बटे थर्ड साइड, तो बीडी बराबर आ जाएगा एबी गुणा बीसी बटे थर्ड साइड एसी। दूसरा तरीका भी है, किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में मेरे दोस्तों अगर हाइपोटेनस की हाइट खींची गई है, क्या है हाइपोटेनस की हाइट, this is what hypotenuse की हाइट, यह है हाइपोटेनस की हाइट मेरे दोस्तों, तो इसकी जो लंबाई होगी, अगर आपको एडी, ये ऊपर नीचे के ट्रायंगल सिमिलर, इनमें सिमिलरिटी लगाओगे, आपको एडी दिया है सीडी दिया है, आपको एडी दिया है सीडी दिया है, तो बीडी का स्क्वायर आ जाएगा, बीडी का स्क्वायर आ जाएगा एडी गुणा सीडी, बीडी का स्क्वायर बराबर एडी गुणा सीडी, बीडी का स्क्वायर बराबर इसका स्क्वायर, बीडी का स्क्वायर बराबर एडी गुणा सीडी, दोनों की गुणा, बीडी का स्क्वायर बराबर एडी गुणा सीडी, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, बीडी का स्क्वायर बराबर एडी गुणा सीडी। सवाल इतना सा आ जाएगा कि 4 सेंटीमीटर है, 9 सेंटीमीटर है, बीडी बताओ, तो बीडी क्या आएगा, बीडी का स्क्वायर बराबर चार गुणा नौ छत्तीस का रूट छह, छह आ जाएगा। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया है, आगे चलेंगे। ये बताओ, square inside a triangle, square inside a triangle, square inside a triangle, square inside a triangle. देखो मेरे दोस्तों अभी इनको भूल जाओ, आप कोई भी ट्रायंगल बना लो, कैसा भी, किसी भी साइज का, किसी भी शेप का, आप कोई भी ट्रायंगल बना लो, कोई भी ट्रायंगल। अगर किसी ट्रायंगल के अंदर एक स्क्वायर बनाया गया है, जैसे भाई ये ट्रायंगल है, ये ट्रायंगल है, दिखाई दे रहा है, यहाँ पे प्रूफ भी दिया गया ट्रायंगल है, इस ट्रायंगल की साइड एक्स है। अब इस ट्रायंगल की साइड के ऊपर, इस साइड एक्स के ऊपर स्क्वायर बनाया गया, वर्ग बनाया गया, वर्ग। आपसे पूछा गया इस स्क्वायर की साइड क्या होगी मेरे दोस्तों, स्क्वायर की साइड, और ये मेरे दोस्तों हाइट है, जिस साइड पे स्क्वायर बना गया उस साइड के करस्पॉन्डिंग हाइट पता होनी चाहिए, साइड के करस्पॉन्डिंग हाइट पता होनी चाहिए।
तो सिमिलरिटी से आएगा, स्क्वायर की जो साइड होगी X Y upon X plus Y, X Y upon X plus Y, X Y upon X plus Y, दिमाग में बिठा लीजिए X Y upon X plus Y. किसी भी ट्राइंगल में, किसी भी ट्राइंगल में मेरे दोस्तों ये भुजा एक्स है और इस भुजा के एक्स के करस्पॉन्डिंग हाइट है वाई, तो साइड एक्स पर एक स्क्वायर बनाया गया है, तो इस स्क्वायर की साइड क्या होगी, एक्स गुणा Y upon X plus Y, X गुणा Y upon X plus Y. समझ में आया? अब मेरे दोस्तों किसी भी ट्राइंगल के लिए ट्रू है, मेन आता है पेपर में right angle triangle, right angle triangle आता है। अब एक राइट एंगल ट्राइंगल के अंदर दो तरीके से स्क्वायर बन सकता है, राइट एंगल ट्राइंगल के अंदर दो तरीके से स्क्वायर बन सकता है, एक तो ऐसे, दूसरा ऐसे। समझ में आया? एक राइट एंगल ट्राइंगल जो कि मेरे दोस्तों जिसका एक वर्टेक्स 90 डिग्री वर्टेक्स के साथ कोइंसाइड करता है, ये क्या है, समकोण त्रिभुज के अंदर राइट एंगल, राइट एंगल के अंदर एक स्क्वायर बनाया गया है, स्क्वायर का एक वर्टेक्स और राइट एंगल ट्रायंगल का एक वर्टेक्स संपाती है एक ही जगह। दूसरा एक स्क्वायर बनाया गया कि स्क्वायर की एक साइड हाइपोटेनस पे, स्क्वायर की एक साइड हाइपोटेनस पे है। अगर हम सेमी राइट एंगल के अंदर, सेमी राइट एंगल के अंदर स्क्वायर बनाएँ, अगर इसकी भुजा एक्स है वाई है तो एक्स बड़ा होता है वाई से, यानी कि ये जो राइट एंगल के अंदर स्क्वायर बनेगा ये मैक्सिमम एरिया का आएगा, मैक्सिमम एरिया, मैक्सिमम एरिया। अगर पेपर में सवाल आएगा ना कि एक समकोण त्रिभुज के अंदर अधिकतम क्षेत्रफल का, अधिकतम क्षेत्रफल का एक वर्ग बनाया गया एक राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर, बताओ उस वर्ग का साइड क्या है, उस वर्ग का भुजा क्या है, ये आ गया। तो आप समझ जाओगे कि राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर अगर मैक्सिमम एरिया का एक स्क्वायर बनाया गया तो ये वाला स्क्वायर होगा, ये वाला स्क्वायर होगा मेरे प्यारे भाई। समझ में आया? ठीक है ना। इन दोनों में एरिया इसका ज्यादा होगा, इसका कम होगा। तो मेरे प्यारे बच्चों समझने की कोशिश करेगा भाई, ये, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है जिसकी ये भुजा बी है, ये ए है। अब इसके अंदर स्क्वायर बनाया गया, स्क्वायर की साइड कितनी है एक्स, स्क्वायर की साइड कितनी है एक्स, आप बोलोगे सर तो स्क्वायर की साइड क्या आएगी भाई, स्क्वायर किस पे बनाया गया, इस भुजा इस पे, इस पर हाइट क्या है ये भाई, ये बेस है, इसके ऊपर हाइट ये है, तो एरिया इसकी साइड क्या हो जाएगी, A B upon A plus B, A B upon A plus B, X गुणा Y upon X plus Y. अगर इस भुजा पर स्क्वायर बनाया गया तो उसके ऊपर हाइट है ये A B upon A plus B, A B upon A plus B. Now इस वाले स्क्वायर की बात करें भाई, ये स्क्वायर इसका हाइपोटेनस है सी, इसका हाइपोटेनस सी है, हाइपोटेनस कितना है सी, हाइपोटेनस सी। अब इस हाइपोटेनस के करस्पॉन्डिंग मेरे दोस्तों ये जो है आपका हाइपोटेनस की हाइट है पी, हाइपोटेनस की हाइट है पी, तो इस स्क्वायर की साइड क्या हो जाएगी, इस स्क्वायर की साइड क्या हो जाएगी, वाई मान ली मैंने, इस स्क्वायर की साइड क्या हो जाएगी मेरे दोस्तों, वाई बराबर C P upon C plus P, Y बराबर C P upon C plus P, Y क्या हो जाएगा भाई, इस स्क्वायर की साइड मैंने वाई मानी है तो ये हाइपोटेनस है, इस हाइपोटेनस की हाइट है P, C P upon C plus P. अब पी की जगह मेरे दोस्तों अगर आप ए बी बटे सी रख देंगे, पी की जगह ए बी बटे सी, तो ये आ जाएगा, ये प्रूफ कर सकते हो आप, पी की जगह आप ए बी बटे सी रख दोगे, समझ में आया? तो एक राइट एंगल के अंदर दो तरीके से स्क्वायर बना जा सकता है, लेकिन मैक्सिमम एरिया जो होगा वो इसका होगा, इसका एरिया कम होगा। आगे चलते हैं, लास्ट कंसेप्ट, लास्ट। आप अब आप इसको देखो मेरे प्यारे भाई, इसको देखो, आप इसको देखो, ना। एक और इसमें रहता है कंसेप्ट, ध्यान समझिएगा भाई। आपके सामने ये एक जो है राइट एंगल ट्रायंगल है, इसके अंदर स्क्वायर बनाया गया है, स्क्वायर की साइड है ए और स्क्वायर की जो एक भुजा है वो हाइपोटेनस पे है। अब आपको ये लेंथ दी हुई है, आपको ये लेंथ दी हुई है कि ये लेंथ वाई है और ये वाली जो लेंथ है एक्स है। ये लेंथ बच्चों, ये लेंथ आपकी वाई है ये और ये एक्स है। अगर आपको ये लेंथ दी हुई है तो स्क्वायर की जो साइड होगी वो रूट एक्स वाई होगी, स्क्वायर की जो साइड होगी रूट एक्स वाई होगी। क्यों? ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जाएंगे, दोनों ट्रायंगल सिमिलर सिमिलरिटी से। ये थीटा, ये नब्बे है, नब्बे माइनस थीटा, ये थीटा है, ये नब्बे है, ये नब्बे माइनस थीटा, ये नब्बे है, ये थीटा, दोनों सिमिलर हो गए। थीटा के सामने यहाँ एक्स है, यहाँ थीटा के सामने ए है, एक्स बटा ए। यहाँ मेरे दोस्तों नब्बे माइनस थीटा के सामने ए है, यहाँ वाई है, है भाई ये रहा। तो ए स्क्वायर बराबर क्या आएगा, वाई गुणा एक्स, ए स्क्वायर बराबर आएगा वाई गुणा एक्स, यानी कि ए बराबर आएगा रूट एक्स वाई। ये लेंथ दी है, ये लेंथ दी है, तो स्क्वायर की साइड रूट एक्स वाई। पेपर में इतना सवाल आ जाएगा कि स्क्वायर है, ये राइट एंगल इसके अंदर स्क्वायर बनाया गया, वर्ग बनाया गया, वर्ग, ये वर्ग बनाया गया मेरे दोस्तों। ये चार है और ये नौ है। आपसे पूछेगा इस स्क्वायर की साइड बताओ ये क्या होगा, ए, तो डायरेक्ट क्या लिख देंगे, रूट चार गुणा नौ यानी कि छह। आ गया उत्तर। लास्ट कंसेप्ट भाई, आपके सामने राइट एंगल ट्रायंगल है, समकोण त्रिभुज, जिसमें एंगल नब्बे है। अब इसकी तीनों साइड को, राइट एंगल ट्रायंगल की तीनों ही साइड को मेरे दोस्तों डायमीटर मान के सेमी सर्कल खींचे गए। तीनों साइड को डायमीटर मान के, साइड ए बी को डायमीटर मान के सेमी सर्कल खींचा गया, ए बी को डायमीटर मान के, साइड बीसी को व्यास मान के सेमी सर्कल खींचा गया है, बीसी को व्यास मान के, और हाइपोटेनस को डायमीटर मान के ये सेमी सर्कल खींचा गया है जो कि वर्टेक्स बी से गुजरेगा। क्यों? क्योंकि सेमी सर्कल में बना एंगल नब्बे होगा, तो ये शेडेड एरिया बन जाएगा। तो शेडेड एरिया की जो वैल्यू होगी वो ट्रायंगल एबीसी के एरिया के बराबर होगी। जो शेडेड एरिया होगा वो ट्रायंगल एबीसी के एरिया के बराबर होगा। इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, शेडेड एरिया बराबर equal to area of triangle ABC. ठीक है ना, यहाँ पे प्रूफ भी दिया हुआ है पर मैं नहीं समझा सकता, टाइम नहीं भाई। ऐसे चित्र भी दे सकता है कि राइट एंगल ट्रायंगल है, है भाई ये हो गया मेरे दोस्तों, सॉरी ये राइट एंगल ट्रायंगल है मेरे प्यारे बच्चे। तो अरे यार, तो एक ये हो गया मेरे दोस्तों सेमी सर्कल, एक ये हो गया मेरे प्यारे भाई, और एक ये हो गया हाइपोटेनस को डायमीटर मान के, तो शेडेड एरिया ये। तो बेटा ऐसे भी चित्र दे सकता है टेढ़ा करके भी, तो ये जो शेडेड एरिया होगा वो राइट एंगल ट्रायंगल के एरिया के बराबर होगा। खत्म सवाल। तो सारे कंसेप्ट है राइट एंगल ट्रायंगल के, बड़े अच्छे से मैंने समझाए, इन पर डायरेक्ट पेपर में सवाल आने की उम्मीद है। अपनी कॉपी में हेडिंग डालेंगे लास्ट चीज सर्कल, सर्कल। एक सवाल इससे पेपर में गारंटी से आना है। हो सकता है इतना इजी आ जाए जो आप पहले से पढ़ रखा हो, हो सकता है कुछ ऐसा नया सा आ जाए जिसमें आपको दिमाग लगाना पड़े, और मुश्किल नहीं आएगा। अगर आपने सर्कल की सारी Theorems भी पढ़ी है तो भी आप जो है उन पे बेस्ड सवालों जो को नाइंटी परसेंट सवालों को कर पाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा मेरे प्यारे भाई कंसेप्ट, स्लाइड में बनवाई है, ठीक है जी। चलो ये तो आप अच्छी तरीके से जानते हो, थ्योरी तो बेसिक वाली है जी।
नेक्स्ट देखें, ये टेंजेंट लाइन और रेडियस के बीच में हमेशा 90 डिग्री का एंगल होता है। सर्कल के सेंटर से अगर आप कॉर्ड पे परपेंडिकुलर डालोगे तो हमेशा बाइसेक्ट करता है, ये बात आप जानते हो। ये सीकेंट लाइन कहलाती है, सीकेंट लाइन जो दो पॉइंट पे खींचती हुई जाए। दो बराबर लंबाई की जो कॉर्ड है सर्कल के सेंटर पे बराबर एंगल बनाती है। ये बहुत बेसिक बेसिक से कंसेप्ट है, ये आपको पहले से आते होंगे। हाँ जी, मेरे को जो बताना है वो है ये ना, ध्यान से सुनेगा मेरे प्यारे भाई। सर्कल के किसी आर्क द्वारा सेंटर पे बना कोण सरकमफ्रेंस पे बने कोण का डबल होता है। सर्कल के किसी आर्क द्वारा सेंटर पे बना कोण सरकमफ्रेंस पे बने एंगल का डबल होता है। अब जैसे मैंने ये आर्क ले लिया एबी, अब इस आर्क द्वारा सर्कल की परिधि में कहीं भी कोई एंगल बनाओ, अगर ये थीटा है तो सेंटर पे हमेशा डबल बनेगा टू थीटा, ये बात आप जानते हो। ये मैंने माइनर आर्क लिया, मैं मेजर आर्क ले लेता हूं मेरे दोस्तों। जैसे मैंने ये वाला आर्क ले लिया, ये वाला आर्क, ये वाला आर्क। अब इस आर्क द्वारा सर्कल की परिधि पे कहीं भी आपने एंगल बनाया अल्फा, तो सेंटर पे हमेशा डबल बनेगा टू अल्फा, ध्यान रखिएगा। अगला कंसेप्ट कि सेम साइड में angle made by any arc on same side of circle are equal. Circle के किसी चाप द्वारा सेम आर्क में बने एंगल बराबर होते हैं। अब जैसे मैंने ये चाप ले लिया, ये वाला चाप, ठीक है, ये वाला। अब कहीं भी आप एंगल बनाओ, अगर आप बनाते हो कि एंगल अल्फा है, तो इसमें कहीं भी आप एंगल बनाओ वो अल्फा ही बनेगा। सेम आर्क में बने एंगल हमेशा बराबर होते हैं, अच्छे से एक्सप्लेन किया है। सेमी सर्कल अर्धवृत्त में बना कोण हमेशा 90 डिग्री होता है भाई, सेंटर पे 180, सरकमफ्रेंस पे आधा बनेगा 90। Angle made in quarter circle is 135 degree, ये शायद आपको ना पता हो। क्वार्टर सर्कल में बना एंगल हमेशा 135 डिग्री होता है, सर्कल का एक चौथा हिस्सा है, यानी क्वार्टर सर्कल हो गया मेरे दोस्तों ओ ए बी। तो इस क्वार्टर सर्कल का आर्क, इस आर्क में कहीं भी आप एंगल बनाओ 135 डिग्री बनेगा। क्यों? कि भाई ये 90 है, ये 90 है बेटे, तो 270 बचा। अगर सेंटर पे 270 है तो सरकमफ्रेंस पे क्या हो गया आधा, तो क्वार्टर सर्कल में बना एंगल हमेशा 135 डिग्री होता है। आगे चलेगा, नेक्स्ट कंसेप्ट, ये बताओ जल्दी से बनाए, ये बनाओ जी, करो। लास्ट है सर्कल, ठीक है भाई, geometry में लास्ट है सर्कल, और इसको आपको ढंग से पढ़ना और समझना है। चलिए, अल्टरनेट सेगमेंट Theorem, सब लोग अपनी कॉपी में हेडिंग डालेंगे अल्टरनेट सेगमेंट Theorem. ये जानते हैं अल्टरनेट सेगमेंट Theorem? जैसे बच्चों मैंने आपके सामने यहां पर एक सर्कल बनाया और ये सर्कल की टेंजेंट है और ये कॉर्ड है, तो टेंजेंट और कॉर्ड के बीच में ये वाला एंगल थीटा है। जहां टेंजेंट और कॉर्ड दिखाई देंगी वो ये Theorem लगेगी लगेगी। Angle made by chord and tangent is equal to the angle made by chord in other segment. ये कॉर्ड है सर्कल की जो यहाँ पे जो है एबी और पॉइंट ए पर टेंजेंट है, तो ये जो एंगल थीटा है, अब इस सेगमेंट के अलावा इधर जो है इस कॉर्ड द्वारा कहीं भी एंगल बनाएंगे थीटा ही बनेगा। ये अल्टरनेट सेगमेंट Theorem है। ऐसी ये भी है भाई, ये सर्कल की टेंजेंट है, कॉर्ड है, टेंजेंट और कॉर्ड के बीच में एंगल अल्फा है, तो अल्टरनेट सेगमेंट में इधर नहीं उधर सेगमेंट में एंगल अल्फा ही बनेगा। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आया है, कोई परेशानी नहीं है। आगे की तरफ अगला कंसेप्ट, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आपके सामने, जैसे भी सर्कल है, सर्कल के बाहर किसी पॉइंट से अगर आप टेंजेंट खींचते हो तो दोनों टेंजेंट बराबर इक्वल होती है लंबाई में, ठीक है भाई। तो जहाँ पॉइंट पी होगा ये बनेगा माइनर आर्क, ये माइनर आर्क होगा, माइनर आर्क पॉइंट पी की तरफ, और इस तरफ होगा मेजर आर्क। तो सर्कल के बाहर पॉइंट पी से दो टेंजेंट खींची गई है पीए और पीबी, दो टेंजेंट खींची गई है पीए और पीबी, ये एंगल थीटा है। तो सेंटर पे कितना एंगल बनेगा, ये ये 90 है, ये भी 90 है, तो 90 90 180 ये थीटा है, तो 180 डिग्री माइनस थीटा, ये थीटा है तो 180 डिग्री माइनस थीटा होगा, कंसेप्ट नंबर 1। अगर ये एंगल थीटा है तो ये 180 डिग्री माइनस थीटा होगा सेंटर पे। अब आप बताओ, अब अगर आप मेजर आर्क पे एंगल बनाओगे, मेजर आर्क है तो कितना होगा मेरे दोस्तों, मेजर आर्क पे 180 माइनस थीटा का आधा, ये 90 माइनस थीटा बटे दो होगा, 90 माइनस थीटा बटे दो, यानी कि मेजर आर्क में जो है एक्यूट एंगल बनेगा 90 माइनस थीटा बटे दो। आप बताओ माइनर आर्क में आप एंगल बनाओगे, छोटे आर्क में ये एंगल कितना बनेगा, कहीं भी एंगल बना लो एबी द्वारा कितना बनेगा ये, भाई ये साइक्लिक बन गया ए बी, ये जो है ये साइक्लिक बन गया, साइक्लिक, अब ये डी नाम देता हूँ, साइक्लिक बन गया ये ए डी बी सी। अब ये 90 माइनस थीटा बटे दो है, ये 90 माइनस थीटा बटे दो साइक्लिक में आमने सामने का सम 180 होता है साइक्लिक में, ये 90 माइनस थीटा बटे दो है तो ये कितना आएगा, ये 90 प्लस थीटा बटे दो होगा, ध्यान रखिएगा। तो माइनर आर्क में 90 माइनस थीटा बटे दो, मेजर आर्क में 90 प्लस थीटा बटे दो, ये एंगल 180 डिग्री माइनस थीटा, दिमाग में बिठा लो, दिमाग में बिठा लीजिएगा, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, ठीक है ना। एक एक्यूट एंगल और ये आपका ऑब्ट्यूस एंगल। अगला कंसेप्ट भाई, अगर आपके सामने सर्कल है, सर्कल के बाहर पॉइंट पी से टेंजेंट खींची गई है, ये, ये सेंटर है, ये एंगल थीटा है तो ये कितना होगा, 180 डिग्री माइनस थीटा, 180 डिग्री माइनस थीटा, टेंजेंट है ओ ए बी। आप इसको यहाँ से मिलाइएगा, यहाँ से ए से बी को, तो ये जो एंगल बनेंगे दोनों एंगल आपस में बराबर होंगे, दोनों एंगल को रेडियस सेम है, ये थीटा बटे दो। कई बार ये पूछा ये थीटा है तो कितना होगा, थीटा बटे दो होगा, थीटा बटे दो, ये थीटा है तो ये थीटा बटे दो होगा, दिमाग में बिठा लो थीटा बटे दो, ठीक है जी। ये कंसेप्ट आपको समझने हैं, आगे चलेंगे, ये बताएँगे दोस्तों। नेक्स्ट कंसेप्ट, हद से ज्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, हद से ज्यादा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये जो कंसेप्ट है हद से ज्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे प्यारे भाई, हद से ज्यादा। थोड़ा सा दिमाग लगाइए, थोड़ा सा दिमाग। भाई ये सर्कल है, सर्कल की दो कॉर्ड है ए बी और सी डी, एक दूसरे को पॉइंट पी पर काटती हैं। इस सर्कल की दो कॉर्ड है ए बी और सी डी, ऐसे सर्कल है, सर्कल की दो कॉर्ड है एक दूसरे को A B C D P पर काटती हैं। तो आप आमने सामने के चाप ले लो, आमने सामने के आर्क, मैंने आमने सामने के आर्क ये पकड़ लिया, ये वाला आर्क है एडी, एडी और ये वाला आर्क है बीसी, और इन आर्क द्वारा सेंटर पे बना एंगल दिया हुआ है, आपको एंगल एओडी दिया हुआ है, एओडी, और आपको एंगल बीओसी दिया हुआ है, दो दिया हुआ। आमने सामने के आर्क ले लो, चाहे आप इन दोनों को ले सकते हैं, चाहे आप इन दोनों को। एडी द्वारा सेंटर पे बना एंगल दिया है, बीसी द्वारा सेंटर ओ पे बना एंगल आपको दिया है। तो मेरे प्यारे भाई अगर आपको ये दोनों एंगल दिए हैं, ठीक है ना, ध्यान सुनेगा मेरे दोस्तों, ये सर्कल है, मैं आमने सामने के चाप ले रहा हूँ, ये दोनों कोड यहाँ पे पॉइंट पी पर काट रहे हैं, मैं ये वाले आर्क ले रहा हूँ, ये वाले आर्क, ये वाले आर्क, ठीक है बच्चे। तो आपको एंगल भी इन्हीं आर्क के सामने का देखना है, चाहे आप ये वाला एंगल लो बेसिस आर्क के सामने, चाहे ये वाला, चाहे ये वाला, ठीक है मेरे प्यारे भाई। तो ये जो एंगल एपीडी होगा या फिर ये जो एंगल बीपीसी होगा, एंगल एपीडी और एंगल बीपीसी की जो वैल्यू होगी, दोनों एंगल आपस में बराबर होंगे, इन दोनों का एवरेज होगी एओडी प्लस बीओसी का आधा, इन दोनों एंगल का एवरेज होगी। समझ में आया?
समझ में आया? सर्कल है, सर्कल की दो जीवाएँ हैं ए बी सी डी, एक दूसरे को पॉइंट पी पर काट रही है। मैंने आमने सामने के आर्क लिए हैं, है भाई। तो देखिए यहाँ पे इस आर्क के सामने ये वाला एंगल आ रहा है, ये वाला एंगल आ रहा है, इसकी जो वैल्यू होगी इन दोनों का है वो क्या होगी, एओडी प्लस बीओसी का आधा होगी। समझ गए तो ठीक है, नहीं तो बाढ़ में जाओ, इससे ज्यादा टाइम नहीं है समझाने का, ठीक है ना, बहुत ज्यादा सिलेबस है। अकेले सर्कल में ही बयासी Theorem है, एट्टी टू Theorem सर्कल में, जिन हर एक Theorem पे सवाल आता है। अगर मैं एक एक Theorem को भी दो दो मिनट समझाऊं ना तो भी तीन घंटे का लेक्चर होता है, सवाल तो दूर की बात है। समझ में आया ना, समझ में आती है आपको बात? एडी द्वारा सेंटर पे बना एंगल, ये बीसी द्वारा सेंटर पे बना एंगल आपको दिया है, तो ये एंगल एपीडी और बीपीसी जो होगा इन दोनों का एवरेज होगा। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। मतलब पेपर में आपको दिया होगा एंगल एओडी गिवन होगा और आपको एंगल बीओसी गिवन होगा, बीओसी। अब देखो ये एडी आर्क द्वारा आपने आर्क कौन सा लिया, आपने आर्क लिया है एडी और आपने आर्क लिया है बीसी। इन आर्क द्वारा सेंटर पे बना एंगल दिया। देखो इन सेंटर पे, सेंटर पे बने एंगल की जगह ओ की जगह बस पी आ जाएगा। या तो आपसे एपीडी पूछेगा एपीडी, या आपसे बीपीसी पूछेगा। ओ की जगह बस पी आ जाएगा, या तो आपसे एपीडी पूछेगा या आपसे बीपीसी पूछेगा, और इन दोनों की वैल्यू जो होगी एवरेज होगी मेरे दोस्तों। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर। कभी कभी आपसे क्या करता है कि ये एंगल एपीडी, ये वाला एंगल ना पूछ के एपीडी, इससे सटा हुआ ये एंगल आपसे पूछ लेता है, ये वाला एंगल, एंगल एपीसी है भी। भाई आपको दिया एओडी और बीओसी, आपको एंगल दिए हुए हैं, दोनों कोण दिए हुए हैं। आपसे पूछना चाहिए एपीडी, ये पूछना चाहिए भाई, ओ की जगह पी आ जाना चाहिए, लेकिन आपसे पूछा है एपीसी, तो आपको तुरंत समझना चाहिए कि जो एंगल आपसे पूछा है उससे सटा हुआ होगा, ज्यादा दिमाग लगा नहीं, इससे सटा हुआ एंगल पूछा है, यानी कि 180 डिग्री में से एपीडी माइनस कर देना है, 180 डिग्री में से एपीडी माइनस कर देना है, ठीक है जी। समझ में आया है? आप बोलोगे हाँ जी सर, एपीसी आपको निकालना है तो 180 डिग्री में से एंगल एपीडी माइनस कर देना है। पूछना आपको एओडी दिया है तो एपीडी निकलेगा, बीओसी दिया है बीपीसी निकलेगा मेरे प्यारे भाई। ये एडी और बीसी आमने सामने के आर्क हैं, लेकिन आपसे एपीसी पूछा है, एपीडी पूछना चाहिए था, पूछा एपीसी तो गारंटी से सटा हुआ एंगल होगा, कैसे आएगा 180 डिग्री में से घटा के। अगला कंसेप्ट ये देखिएगा मेरे प्यारे भाई, नेक्स्ट कंसेप्ट ध्यान से समझिएगा मेरे दोस्तों सब लोग। तो आपके सामने सर्कल बनाया है, यहां पर दो है भाई, मैंने सर्कल बनाया है, यहां पर ये जो दो कॉर्ड है सर्कल के अंदर नहीं काट रही, अभी मैंने थोड़ा बताया दो कॉर्ड सर्कल के अंदर काट रही, अंदर नहीं है, सर्कल की दो कॉर्ड आगे बढ़ाने पर काट रही है, आगे बढ़ाने पर। तो बच्चों सर्कल है, इस सर्कल की दो जीवाएँ हैं ए बी और सी डी, ये दो जीवाएँ हैं, ये आगे बढ़ाने पर काट रही हैं पॉइंट पी पर, यहां पर पॉइंट पी पर काट रही है, ये जो पॉइंट पी है। आमने सामने के आर्क लेने, मेरे को ये आर्क दिया हुआ एसी और ये बीडी, इन आर्क द्वारा सेंटर पे बना एंगल दिया, ये एसी और बीडी द्वारा सेंटर पे बना एंगल है थीटा और अल्फा। आगे बढ़ाने पर काट रहे हैं यहां पर, तो ये एंगल जो बनेगा, ये जो एंगल बनेगा, पहले क्या था जोड़ के आधा करना है, ये होगा घटा के आधा करना है। एंगल एपीसी जो होगा वो थीटा माइनस अल्फा बटे दो होगा। क्या होगा बेटे? थीटा माइनस अल्फा बटे दो, दोनों को घटा के आधा कर देना है, थीटा माइनस अल्फा बटे दो। अब कुछ बच्चे कहेंगे सर ऐसा क्यों होता है, कब कहां कैसे, हमें जवाब चाहिए, जनता जवाब चाहती है। तो बेटा आपको जवाब भी मिलेगा, करारा जवाब आपको मिलेगा, ध्यान से सुनेगा। देखो बच्चों, ऐसे सवाल में कुछ नहीं करना, कुछ ना कुछ मिलाना होता है। ये थीटा अल्फा आपको ये एंगल निकालना है, ठीक है भाई, कुछ भी मिला दो जो आपको पसंद है। मैंने ये मिला दिया, ये अब सर्कल के इस आर्क को देखो, इस आर्क द्वारा सेंटर पे अल्फा है तो सरकमफ्रेंस पे आधा हो जाएगा अल्फा बटे दो हो जाएगा। इस आर्क को देखो, इस चाप को चाप एसी, आर्क एसी द्वारा सेंटर पे एओसी थीटा है तो सरकमफ्रेंस पे A D C, A D C theta बटे दो हो जाएगा। तो केवल बीच का वर्टेक्स बदलता है, बाकी सेम रहता है। ये है ना, सेंटर पे अगर थीटा है तो सरकमफ्रेंस पे आधा हो जाएगा ये थीटा बटे दो, केवल बीच का वर्टेक्स बदलता है, बाकी ए और सी सेम रहता है। ए ओ सी थीटा तो ए डी सी थीटा बटे दो आधा। अब सवाल देखिए खत्म, ये एक्सटीरियर एंगल है थीटा बटे दो, एक्सटीरियर एंगल है, ये इंटीरियर एंगल अल्फा बाई टू, तो ये ट्रायंगल देखो A P D, triangle A P D देखो, ए पी डी, ये एक्सटीरियर एंगल है थीटा बटे दो, अल्फा बाई टू है, तो क्या आएगा थीटा बाई टू में से अल्फा बाई टू माइनस कर देंगे, थीटा माइनस अल्फा बटे दो। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, बात अच्छी तरीके से क्लियर है। आगे चलते हैं, अभी बताओ आप last theorem, very very important theorem है, वेरी वेरी आपकी जान से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट थ्योरम है, कौन करेगा जिस थ्योरम को, ठीक है ना। प्रूफ मैं बता नहीं सकता भाई, इतना समय नहीं है, प्रूफ आप, आप कर भी सकते हो, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख के बताऊंगा, ज्यादा अच्छे समझोगे। भैया सर्कल है, सर्कल के बाहर पॉइंट पी से, सर्कल के बाहर पॉइंट पी से टेंजेंट खींची गई है पी और पीबी, जो सर्कल को ए और बी पे टच कर रही है। तो सर्कल है, सर्कल के बाहर से दो टेंजेंट खींची गई है, है भाई प्यारे बच्चे, जो ए और बी पे टच कर रही है। सर्कल की तीसरी टेंजेंट है, ये सर्कल की तीसरी टेंजेंट है जो बाकी दोनों टेंजेंट को सी और डी पे काट रही है। सर्कल के बाहर से दो टेंजेंट खींची गई हैं, एक सर्कल की कोई भी तीसरी टेंजेंट बना दो मुंह उठा के, तीसरी टेंजेंट बना दो कोई भी मुंह उठा के सीडी, जो बाकी दोनों टेंजेंट को सी और डी पे काट रही है। तो सी से मैंने ओ को मिलाया, मैंने डी से ओ को मिलाया। अगर ये कोण थीटा है तो ये कोण नब्बे माइनस थीटा बटे दो होगा। ये कोण थीटा है, थीटा तो ये नब्बे माइनस थीटा बटे दो होगा, नब्बे माइनस थीटा बटे दो, ये ध्यान रखिएगा। ये कोण थीटा है तो नब्बे माइनस थीटा बटे दो होगा। थीटा है नब्बे माइनस थीटा बटे दो होगा। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई परेशानी। अब मैं आपको थोड़ा समझाता हूं, बड़े प्यार से आप समझिएगा। जैसे बच्चों आपके सामने मैंने एक सर्कल बनाया है, ठीक है ना, जैसे स्टूडेंट्स हमने आपके सामने एक सर्कल बनाया और सर्कल के बाहर एक पॉइंट से इसकी दो टेंजेंट खींची हैं, दो टेंजेंट ऐसे हमने दो टेंजेंट खींची है मेरे प्यारे भाई, ठीक है। तो सर्कल के बाहर ये पॉइंट पी है, ये दो टेंजेंट खींची जो सर्कल को ए और बी पे टच कर रही है। ये पी ए एक्स टेंजेंट है और ये पी बी वाई टेंजेंट है। समझ में आई आपको हमारी बात? आप बोलोगे हाँ जी सर। बच्चों इस सर्कल का सेंटर है ओ। अब यहां जो है मेजर आर्क में कोई पॉइंट है, सपोज कोई पॉइंट है एस, मेजर आर्क में कहीं कोई पॉइंट एस है, एस कहीं कोई पॉइंट एस है मेजर आर्क में। मैंने एस से मिलाया मेरे दोस्तों बी को और मैंने एस से मिलाया ए को। ये एंगल अल्फा है, ये बीटा है। तो मैं जानना चाहता हूं कि ये वाला एंगल कितना होगा मेरे प्यारे भाई, ये एंगल कितना होगा, जवाब देंगे। ये एंगल कितना होगा स्टूडेंट, जवाब देंगे। अल्फा है बीटा है तो ये एंगल कितना होगा मेरे दोस्तों। अगर ये कोण अल्फा है ये बीटा है तो ये एंगल होगा 180 degree minus alpha plus beta, 180 degree minus alpha plus beta. ये ध्यान रखिएगा मेरे प्यारे भाई, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट। क्यों होगा भाई? अगर मैं ए से बी को मिला दूं, ए से बी को, तो भाई ये सर्कल की टेंजेंट है, कॉर्ड है, टेंजेंट कॉर्ड के बीच में ये एंगल है अल्फा, तो ये भी अल्फा है भाई। ये सर्कल की टेंजेंट है, कॉर्ड है, ये बीटा, तो ये भी बीटा, अल्टरनेट सेगमेंट Theorem. अब ये अल्फा है, ये बीटा है, तो कितना बचेगा? ट्रायंगल की तीनों एंगल का सम 180, तो 180 माइनस अल्फा प्लस बीटा। आगे कि नहीं आगे? मिलाते ही आ जाएगा, आप बोलोगे हाँ सर। अगर ये 180 माइनस अल्फा प्लस बीटा है, अब ये मेजर माइनर आर्क में सपोज कोई पॉइंट टी है, ये माइनर आर्क में कोई पॉइंट टी है, तो यहां पर ये जो एंगल बनेगा, माइनर आर्क में कोई पॉइंट टी है, तो ये जो एंगल बनेगा ये कितना होगा भाई? साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, आमने सामने का सम 180, तो ये एंगल होगा अल्फा प्लस बीटा, ये एंगल अल्फा प्लस बीटा होगा। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, अच्छी तरीके से समझ गया, सारी Theorem बता दी थी, ये, ये 90 माइनस थीटा बटे दो, 90 प्लस थीटा बटे दो, सब कुछ समझाया है, ये मैंने आपको अच्छी तरीके से समझाया है। अब ये मैंने आपको समझाया दोस्तों, अब ये, ये मैंने आपको दोनों Theorem समझाई है कि भाई अगर सर्कल है, सर्कल की दो जीवाएं हैं ए बी सी डी, ये आमने सामने के आर्क मैंने लिए हैं, आगे बढ़ाने पर यहां मिलती है पॉइंट पी पर, ये एंगल थीटा या अल्फा है, तो ये जो एंगल बनेगा एपीसी बोलेंगे, एपीसी बोलेंगे या बीपीडी बोलेंगे, जो एंगल होगा इन दोनों के डिफरेंस का आधा होगा। मैंने आपको कल समझाया था, आप बोलोगे हाँ जी sir. Next concept, next concept ये था कि भाई अगर ये सर्कल है, सर्कल के बाहर से दो टेंजेंट खींची गई है, ये सर्कल की तीसरी टेंजेंट है, अगर ये थीटा है तो ये जो एंगल होगा 90 माइनस थीटा बटे दो होगा, ये थीटा है तो एंगल होगा 90 माइनस थीटा बटे दो। Very very important concept, concept को आत्मा में बिठा लीजिए, छोड़ नहीं सकते, ध्यान सुनिएगा। अगला कंसेप्ट आपके सामने, बहुत प्यारा कंसेप्ट दोस्तों। भाई ये सर्कल है, सर्कल के बाहर से दो टेंजेंट खींची गई है पीए और पीबी, समझ में आया? पी और पीबी सर्कल के बाहर से दोनों टेंजेंट की लंबाई बराबर होगी। अब एक तीसरी टेंजेंट खींची गई है सीडी, जो बाकी दोनों टेंजेंट को सी और डी पे काट रही है। तीसरी टेंजेंट खींची गई है सीडी, जो बाकी दोनों टेंजेंट को पॉइंट सी और डी पे काट रही है। तो ये जो ट्रायंगल बनेगा पीसीडी, ये जो ट्रायंगल बनेगा, इस ट्रायंगल का जो पेरीमीटर होगा, इस त्रिभुज का जो परिमाप होगा, ट्रायंगल पीसीडी का पेरीमीटर, वो चाहे पीए ले लो चाहे पीबी ले लो उसका दुगना होगा। पीसीडी का जो परिमाप होगा वो चाहे पीए ले लो चाहे पीबी ले लो उसका दुगना होगा, twice of PA, twice of PA और ट्वाइस ऑफ पीबी। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आया। बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट। नेक्स्ट कंसेप्ट देखेगा मेरे दोस्तों, प्यार से समझने की कोशिश करेगा, प्यार से, प्यार से समझिएगा। आपके सामने बच्चे सर्कल हैं, दो सर्कल है, दो सर्कल, दो सर्कल एक दूसरे को एक्सटर्नली टच कर रहे हैं, बाहर से स्पर्श कर रहे हैं। दो सर्कल एक्सटर्नली टच कर रहे हैं, ये इनकी डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट है, डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट यहां पर टच कर रहे हैं सी से। ये जो कॉमन टेंजेंट है दोनों सर्कल को ए और बी पे टच कर रही है, ए और बी पे टच कर रही है, ए और बी पे। समझ में आया? तो मैंने ए से सी को मिला दिया, मैंने बी से सी को मिला दिया, ए से सी को, बी से सी को। तो भाई ये जो एंगल बनेगा एसीबी, ये एंगल हमेशा 90 डिग्री का होगा, ये एंगल जो बनेगा हमेशा 90 डिग्री का होगा, एसीबी 90 डिग्री का। बहुत important concept, very very important, आपकी जान से भी ज्यादा है। ये एंगल 90 डिग्री का होगा। आप बोलोगे हाँ जी सर। क्यों होगा भाई? सर्कल के बाहर से टेंजेंट बराबर होती है, जो टेंजेंट एडी की लंबाई है वही बीडी की लंबाई है, वो डीबी की लंबाई है, बराबर होगा मेरे दोस्तों, तीनों बराबर हो जाएगा। जब तीनों बराबर है, अगर किसी ट्रायंगल में इस तरीके का कोई फिगर है तो राइट एंगल ट्रायंगल होता है और ये सरकम रेडियस बन जाती है। ये जो एंगल बनेगा एसीबी 90 डिग्री का होगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, ठीक है भाई, चलेगा। नेक्स्ट कंसेप्ट आपके सामने। चलो बच्चों, ये मैंने आपको पहले भी पढ़ा है, इसका इस्तेमाल भी किया है कि भाई अगर एक सर्कल है, ध्यान सुनिएगा, अगर एक सर्कल है, सर्कल, मेरे प्यारे भाई ध्यान सुनिएगा, अगर आपके पास ये जो है आपके पास एक एंगल है, एंगल के अंदर दो सर्कल बनाए गए हैं, दो सर्कल एंगल के अंदर जो है वो दो सर्कल बनाए गए हैं, इनकी रेडियस है आर वन और are to.
आर वन आर टू, ठीक है ना। दोनों सर्कल एक दूसरे को एक्सटर्नली टच कर रहे हैं, दोनों सर्कल एक दूसरे को एक्सटर्नली टच कर रहे हैं। इस छोटे सर्कल की रेडियस आर वन है, बड़े की आर टू है। तो आर वन से आर टू का जो रेशियो होगा, आर वन से आर टू का वन माइनस साइन थीटा बटे वन प्लस साइन थीटा होगा। आर वन से आर टू का जो रेशियो होगा वो वन माइनस साइन थीटा बटे वन प्लस साइन थीटा होगा, आर वन से आर टू का। बच्चों अगर मैं इसको आगे बढ़ा के यहां पर एक और सर्कल और बना देता हूं, मैं इसको आगे बढ़ाता हूं, ठीक है बच्चे, और मैं यहां पे एक और सर्कल और बना देता हूं जिसकी रेडियस है आर थ्री। तो इन सभी सर्कल के सेंटर और टचिंग पॉइंट सीधी रेखा में होंगे, सभी सर्कल के सेंटर्स और ये टचिंग पॉइंट सीधी रेखा में होंगे, सीधी रेखा में, ठीक है बच्चों। अगर मैं पहले दो सर्कल लेता हूं, पहले दो सर्कल, पहले दो सर्कल, तो आर वन से आर टू का रेशियो वन माइनस साइन थीटा बटे वन प्लस साइन थीटा, और मैं बाद के दो सर्कल लेता हूं, बाद के दो सर्कल, तो आर टू से आर थ्री का रेशियो भी आना चाहिए, आर टू से आर थ्री का रेशियो भी आना चाहिए मेरे दोस्तों, वन बटे sine theta upon one plus sine theta. पहले दो सर्कल के हिसाब से आर वन बटे आर टू की आएगा one minus sine upon one plus sine, बाद के दो सर्कल लेता हूं तो वन माइनस साइन बटे वन प्लस साइन यही आएगा मेरे दोस्तों, ये बराबर होगा। तो आर टी गुणा आर टू क्या आएगा, आर टू स्क्वायर बराबर आर वन आर थ्री, यानी कि आर टू की जो वैल्यू होगी वो under root R one R three होगी। यानी कि जब भी ऐसा कुछ आएगा तो इन सर्कल की जो रेडियस होती है वो जीपी में होती है। जो पहले दो सर्कल की रेडियस का ratio R one by R two, भाई मैं इसको भूल जाऊं, ये दो सर्कल दिखाई दे रहे हैं, यहां भी आर टू से आर थ्री का रेशियो ही बनेगा, ये एंगल बाइसेक्ट होगा, ऊपर आधा नीचे आधा, ऊपर थीटा नीचे थीटा, बाइसेक्ट है, हाफ हाफ है, थीटा थीटा, तो ये बनेगा। यानी कि जो पहली दो सर्कल का रेशियो है भाई बाद की दो सर्कल का रेशियो है, यानी कि रेडियस किस पे बनेगी, जीपी में बनेगी। रेडियस किसमें होंगी, इन सभी सर्कल्स की जीपी में होंगी। और यहां से सवाल बनता है रेडियस किसमें होंगी, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में होंगी। समझ में आया शिवम? समय नहीं है भाई उतना, ठीक है बच्चे। तो यहां पे जो सर्कल की रेडियस होंगी बच्चों वो जीपी में होंगी। अब इतना बेसिक सा सवाल ये भी बन सकता है कि चार है, एक सेकंड, आपके मेंस के पेपर में आजकल तो लेवल काफी गिर गया है, पहले तो बहुत इजी आता था, चार है नौ है, आपसे पूछ लेगा इसकी रेडियस, तो चार नौ का जो है ज्योमेट्रिक मीन निकाल देंगे छह। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट था ये आपके सामने। आगे चलेंगे अब, सभी को समझ में आया? बहुत प्यारा सवाल है। आगे नेक्स्ट देखो, इसमें साइक्लिक क्वालिटल है क्या? क्या अभी साइक्लिक क्वालिटल नहीं समझाया क्या हमने अभी तक? साइक्लिक क्वालिटल नहीं है, अभी आएगा, चिंता ना करें। देखो बच्चों अगला concept, if a circle is inscribed in a quadrilateral, देखो आपके सामने सर्कल दिया हुआ है, एक क्वाड्रिलेटरल के अंदर इंस्क्राइब्ड है, चतुर्भुज के अंदर इंस्क्राइब्ड है मेरे प्यारे भाई, ठीक है जी, ध्यान से सुनिएगा। आपके सामने प्यारे भाई ये सर्कल है, ये सर्कल एक क्वाड्रिलेटरल के अंदर इंस्क्राइब है, चतुर्भुज के अंदर इंस्क्राइब है। तो अगर इस सर्कल क्वाड्रिलेटरल के अंदर इंस्क्राइब का मतलब होता है कि सर्कल जो है इस क्वाड्रिलेटरल की चारों साइड को टच कर रहा है, ठीक है ना, ये जो सर्कल है क्वाड्रिलेटरल की चारों भुजाओं को टच कर रहा है मेरे प्यारे भाई, ठीक है। और अगर ऐसा है मेरे प्यारे भाई तो आमने सामने की साइड का सम बराबर होगा, A B plus C D बराबर B C plus A D, आमने सामने की साइड का सम बराबर होगा, आमने सामने की साइड का सम बराबर होगा, ठीक है बच्चों। आप बोलोगे हाँ जी सर। आपको कोई तीन वैल्यू देगा और आपसे चौथी वैल्यू पूछ लेगा, ए बी प्लस सी डी बराबर B C plus A D. Clear हो गया कंसेप्ट? आप बोलोगे हाँ जी सर। नेक्स्ट कंसेप्ट मेरे प्यारे भाई, देखिए ये सर्कल की दो कॉर्ड है ए बी और सी डी। अगर किसी सर्कल की दो जीवाएँ सर्कल के अंदर एक दूसरे को पॉइंट पी पर काटती हैं, अगर किसी सर्कल की दो कॉर्ड एक दूसरे को ए बी और सी डी पॉइंट पी पर काटती हैं, पॉइंट पी पर, तो मेरे प्यारे पी ए गुणा पी बी बराबर आएगा पी सी गुणा पी डी, पी ए गुणा पी बी बराबर पी सी गुणा पी डी, प्रोडक्ट सेम होगा, पी ए गुणा पी बी बराबर आएगा पी सी गुणा पी डी। बात समझ में आई? आप बोलोगे हाँ जी सर। अगर सर्कल के अंदर दो कॉर्ड काटती है, ना ध्यान सुनेगा, अगर किसी सर्कल की दो जीवाएँ एक सर्कल के अंदर ना काट के सर्कल के बाहर काटती हैं तो बन जाएगा सीकेंट लाइन। जैसे ये जीवा ए बी है, सी डी है, ये आगे बढ़ाने पर सर्कल के बाहर पॉइंट पी पर काटती है, तो प्यारे बच्चों पॉइंट पी से बी तक की दूरी, फिर पॉइंट पी से ए तक की दूरी, पीबी गुणा पी ए बराबर, फिर पॉइंट पी से डी तक की दूरी और पॉइंट पी से सी तक की दूरी, पीबी गुणा पी ए बराबर पी डी गुणा पी सी, पीबी गुणा पी ए बराबर पी डी गुणा पी सी। ये कंसेप्ट बनेगा। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आया है। आपको यहां पे कोई भी तीन वैल्यू देगा और आपसे चौथी वैल्यू यहां पर पूछ लेगा। आगे चलते हैं, अगला कंसेप्ट, ठीक है ना। नेक्स्ट कंसेप्ट बड़े प्यार से समझिएगा मेरे दोस्तों, very very important concept, very very important. और देखो इसका आपको प्रूफ भी समझना बहुत जरूरी है, इसका आपको प्रूफ भी समझना जरूरी है। भाई ये सर्कल है, सर्कल के बाहर पॉइंट पी है, पॉइंट पी, तो पॉइंट पी से सर्कल की एक टेंजेंट खींची गई है पीटी, टेंजेंट खींची गई है पीटी है मेरे प्यारे भाई, और ये सीकेंट लाइन खींची गई है पीबीए छेदक रेखा। तो पीटी का स्क्वायर क्या होगा, पहले छोटी लंबाई फिर पूरी बड़ी लंबाई, पीबी गुणा पीए, तो पीटी का स्क्वायर आएगा पीबी गुणा पीए। बाहरी बिंदु से एक छेदक और स्पर्श रेखा खींची जाती है तो पीटी का स्क्वायर कितना आएगा भाई, पीबी गुणा पीए। समझ में आया? एक बात मैं आपको और बता देना चाहता हूं कि यहां पे मेरे प्यारे सिमिलरिटी का कंसेप्ट और इस्तेमाल होता है। आपको यहां पे दो दो ट्रायंगल दिखाई दे रहे हैं, दो दो ट्रायंगल आपको जो है मेरे प्यारे भाई यहां पर, इसको मैं हटा दे रहा हूं अभी, दो दो ट्रायंगल दिखाई दे रहे हैं, दोनों ट्रायंगल एक दूसरे के सिमिलर हैं। दो दो ट्रायंगल आपको मेरे दोस्तों यहां पर दिखाई दे रहे हैं। एक आपको ट्रायंगल दिखाई दे रहा है T B P B T, ये वाला ट्रायंगल, और दूसरा बड़ा वाला ट्रायंगल मेरे दोस्तों पी पी ए टी, दोनों एक दूसरे के सिमिलर है, छोटा बड़ा ट्रायंगल, दो ट्रायंगल आपको यहां दिखाई दे रहे हैं। दोनों ही ट्रायंगल में ये वाला एंगल कॉमन है, दोनों ही ट्रायंगल में ये वाला एंगल कॉमन है। आप बोलोगे हाँ सर, भाई ये वाला कोण अगर थीटा है, ये वाला कोण थीटा है, तो ये भी थीटा होगा, अल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम। टेंजेंट और कॉर्ड के बीच में ये एंगल थीटा है तो ये भी थीटा होगा, अल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम। आप बोलोगे हाँ जी सर, अगर किन्हीं भी दो ट्रायंगल में है भी दो एंगल बराबर है तो तीसरा एंगल ऑटोमेटिकली बराबर हो जाएगा, तीसरा एंगल ऑटोमेटिकली बराबर हो जाएगा, यानी कि इस ट्रायंगल का तीसरा एंगल ये, इस ट्रायंगल का तीसरा एंगल ये ऑटोमेटिकली बराबर हो जाएगा, तो सिमिलर हो गए। छोटा ट्रायंगल टीबीपी, टीबीपी, बड़ा ट्रायंगल मेरे प्यारे भाई एपीटी, सिमिलर हो गए। सिमिलरिटी लगाएंगे तो यहीं से प्रूफ होता है। तो भाई इन दोनों ट्रायंगल की सिमिलरिटी पे भी क्वेश्चन बना सकता है एग्जामिनर, ठीक है ना, इन दोनों ट्रायंगल की सिमिलरिटी पे भी एग्जामिनर क्वेश्चन बना सकता है। समझ में आ गया दोस्तों, क्लियर है, कोई तकलीफ? ठीक है, तो इसलिए आपको इसका प्रूफ जानना भी जरूरी है, बाकी का प्रूफ ना जाने कोई दिक्कत नहीं। आगे चलते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट की तरफ, ठीक है बच्चों।
Yes, very very important concept, very very important concept, ध्यान से सुनेगा मेरे प्यारे भाई, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट जो है, इफ ए बी डायमीटर है तो क्या होगा? बच्चे का डाउट है, ए बी डायमीटर है तो क्या होगा, तो भी ये सेम अप्लाई होगी धीरज, कोई फर्क नहीं है। डायमीटर भी तो एक टाइप की कॉर्ड है, तो भी ये थ्योरम अप्लाई होगी, घबराओ मत। अगला मेरे प्यारे भाई नेक्स्ट कंसेप्ट देखो बच्चों, बहुत प्यार से समझिएगा, इस साल के सीडीएस के पेपर में इस कंसेप्ट पे सवाल भी आया था, ठीक है बच्चे। देखो जैसे आपके सामने सर्कल बनाया गया है, अगर मैं सर्कल की दो पैरेलल टेंजेंट खींचता हूं, तो समांतर जीवाएँ खींचता हूं, पैरेलल टेंजेंट, अगर हम सर्कल की दो पैरेलल टेंजेंट खींचते हैं तो वो हमेशा डायमीटर के एंड पॉइंट्स पर होंगी, डायमीटर के एंड पॉइंट्स पर बनेंगी। अगर मैं सर्कल की दो पैरेलल टेंजेंट खींचता हूं तो हमेशा सर्कल के व्यास के अंतः बिंदु पर होंगी। पेपर में इस बार सवाल क्या आया था सीडीएस के पेपर में, एक सर्कल की रेडियस 5 है तो इसकी दो पैरेलल टेंजेंट के बीच की दूरी बताओ, ये सवाल था। सर्कल की रेडियस 5 है तो इसकी दो समांतर स्पर्श रेखाओं के बीच की दूरी। जब भी हम सर्कल की दो पैरेलल टेंजेंट खींचेंगे वो हमेशा डायमीटर के एंड पॉइंट पर खींचेंगे, क्योंकि ये भी रेडियस है, ये भी रेडियस है, 90 90 है तो स्ट्रेट लाइन होनी चाहिए, ठीक है ना। तो दो पैरेलल टेंजेंट के बीच की दूरी हमेशा डायमीटर के बराबर होगी। अब ध्यान से सुनिएगा मेरे प्यारे भाई, देखो बच्चों दो कंसेप्ट यहां से बनते हैं। ये सर्कल का डायमीटर है एबी, डायमीटर एबी पर दो टेंजेंट खींची गई तो दोनों टेंजेंट एक दूसरे के पैरेलल होंगे। डायमीटर एबी पर दो टेंजेंट खींची गई है, अब एक और तीसरी टेंजेंट खींची गई, सर्कल है, दो पैरेलल टेंजेंट खींची गई है, एक और तीसरी टेंजेंट खींची गई है मेरे दोस्तों, तीसरी टेंजेंट सीडी। अब ये सेंटर है तो इस सेंटर पे जब मैं सी से डी को मिलाऊंगा तो एंगल हमेशा 90 डिग्री का होगा। ये जो एंगल बनेगा ये हमेशा 90 डिग्री का एंगल बनेगा, ठीक है भाई। आप बोलोगे हाँ जी सर। दो पैरेलल टेंजेंट है, सर्कल की तीसरी टेंजेंट है, सेंटर है ओ, अगर मैं सी से ओ को मिलाऊंगा सीओडी 90 डिग्री का बनेगा, ठीक है। यहाँ पे प्रूफ भी लिखा हुआ है कि ऊपर वाले दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है, नीचे वाले दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है, थीटा थीटा नीचे अल्फा अल्फा, तो पूरा जो है two theta plus two alpha एक सौ अस्सी डिग्री, तो थीटा प्लस अल्फा बनेगा 90 डिग्री। समझ में आई बात? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आई है, ठीक है जी। ये जो एंगल बनेगा 90 डिग्री बनेगा। दूसरी बात भाई, अगर ये लेंथ ए है, ये लेंथ ए है तो ये भी तो ए होगी, सर्कल के बाहर से खींची गई टेंजेंट बराबर होती है। अगर ये लेंथ यहां से यहां तक की बी है तो ये भी तो बी होगी, यहां से यहां तक की ये भी तो बी होगी। अगर ये बी है तो ये भी बी होगी। आप बोलोगे हाँ जी सर। अब मैंने आपको बताया ये सर्कल की क्या है, रेडियस है स्मॉल are. अब ध्यान से सुनिएगा मेरे प्यारे भाई, इस ट्रायंगल को गौर से देखो, इस ट्रायंगल को गौर से देखो, ये राइट एंगल ट्रायंगल है, समकोण त्रिभुज। ये सर्कल की रेडियस है स्मॉल are, ये राइट एंगल ट्रायंगल है, ये स्मॉल ए है तो ये भी स्मॉल ए है, ये स्मॉल बी है तो ये भी स्मॉल बी है। राइट एंगल ट्रायंगल में 90 डिग्री वर्टेक्स से हाइपोटेनस पे परपेंडिकुलर डाला गया है। इस समकोण त्रिभुज में 90 डिग्री वर्टेक्स से हाइपोटेनस पे परपेंडिकुलर डाला गया है। तो ये जो आर होगा वो क्या होगा, रूट ए बी होगा। आर कितना होगा, रूट ए बी होगा। आर बराबर रूट ए बी, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है भाई। ये राइट एंगल ट्रायंगल बनेगा, सीओडी 90 होगा। जब सीओडी 90 है, 90 डिग्री वर्टेक्स से हाइपोटेनस पे परपेंडिकुलर डालेंगे, रेडियस है, टेंजेंट रेडियस के बीच में 90 डिग्री, तो आर क्या होगा, रूट ए बी होगा। राइट एंगल ट्रायंगल में पढ़ाया मैंने, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगला कंसेप्ट, नेक्स्ट कंसेप्ट, बहुत प्यारा कंसेप्ट है मेरे प्यारे भी, बहुत प्यारा कंसेप्ट, ध्यान से सुनिएगा।
देखो बच्चों, देखो बच्चों, अगर दो सर्कल एक दूसरे को इंटरनली टच करते, अंतः स्पर्श करते, इंटरनली टच करते हैं यहां पर पॉइंट पी पर, तो हमने दो लाइन खींची है इस प्रकार से, पी ए बी और पी सी डी, दो लाइन खींची है, इंटरनली टच कर रहे हैं पी ए बी और पी सी डी। तो जो रेशियो पीओ से पीबी का होगा वही रेशियो पीसी से पीडी का होगा, जो रेशियो पीए से पीबी का होगा वही रेशियो पीसी से पीडी का होगा, जो अनुपात पीए से पीबी का होगा वही अनुपात पीसी से पीडी का होगा। अब आप कहोगे सर ऐसा क्यों? देखिए मेरे दोस्तों ध्यान से समझने की कोशिश करेगा, ध्यान से समझने की कोशिश करेगा। मैंने यहां पे अपनी मर्जी से एक टेंजेंट खींच दी, मैंने यहां पर पॉइंट पी से जाने वाली अपनी मर्जी से जो है पॉइंट पी से जाने वाली एक टेंजेंट लाइन खींच ली। ये छोटे सर्कल की भी टेंजेंट है, बड़े सर्कल की भी टेंजेंट है। अब ये एंगल थीटा है, अगर ये थीटा है तो ये भी थीटा होगा, ये भी थीटा होगा, अल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम से ये भी थीटा होगा। और किसी भी ट्रायंगल में ये टेंजेंट है, है भी मेरे दोस्तों, और ये कॉर्ड है, तो एंगल कितना बनेगा, थीटा बनेगा कि नहीं? ये थीटा है तो ये भी theta, alternate segment theorem, theta theta. अब ऐसे अगर ये कोण अल्फा है तो ये भी अल्फा, ये भी अल्फा, यानी कि ये जब ये दोनों कोण बराबर हो गए तो लाइन पैरेलल नहीं होगी। जब ये दोनों लाइन पैरेलल होगी तो क्या लग जाएगा, थेल्स थ्योरम है भाई। ये दोनों, ये alpha alpha theta theta same हो गया। जब दोनों लाइन समांतर होगी तो थेल्स थ्योरम लग जाएगी। तो बेसिकली थेल्स है, पी जो रेशियो पीए से पीबी का होगा वही रेशियो पीसी से पीडी का होगा। अब इसमें आपको कोई तीन वैल्यू देके चौथी वैल्यू पूछ लेगा, कोई आपको तीन वैल्यू देके चौथी वैल्यू पूछ लेगा। जो पीए से पीबी का रेशियो है वही पीसी से पीडी का रेशियो है, ठीक है जी। नेक्स्ट कंसेप्ट आपके सामने, ठीक है बच्चों, चलो अब ध्यान सुनेगा। अभी मैंने आपको बताया था इंटरनली टच, सेम कहानी एक्सटर्नली टच के लिए भी होती है भाई। जैसे आपके सामने दो सर्कल हैं, ये दो सर्कल एक दूसरे को यहां पॉइंट पी पर एक्चुअली टच करते हैं, पॉइंट पी पर, और इस पॉइंट पी से जाने वाली मैंने दो लाइन खींची है इस तरीके से, ये दो लाइन हमने खींची है एपीबी और सीपीडी। तो यहां पर भी सेम कंसेप्ट लगेगा, जो रेशियो पीए से पीबी का होगा वही रेशियो पीसी से पीडी का होगा। जो रेशियो एक लाइन को पकड़ लो, पीएबी पकड़ ली, जो पीए से पीबी का रेशियो है वही पीसी से पीडी का रेशियो है। प्रोडक्ट सेम मत कर देना, जो रेशियो पीए, हाँ जी इन सब पे एसएससी में सवाल आया हुआ है, जो रेशियो पीए से पीबी का होगा वही रेशियो पीसी से पीडी का होगा। यहां पर भी सेम तरीका है। अभी अगर आप ऐसे जब भी सवाल आते हैं ना तो इस कॉमन पॉइंट पे यहां पे टच कर लेना, यहां से टेंजेंट लाइन खींचो, टेंजेंट लाइन। अब ये एंगल अगर थीटा मान लेता हूं तो ये भी थीटा आ जाएगा, अल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम। भाई ये थीटा है तो ये भी theta, vertically opposite angle, theta theta vertically opposite angle. अब ये थीटा है तो भैया ये भी थीटा आ जाएगा। अब आप बताओ अगर दो लाइन है, दो लाइन और इनकी ट्रांसवर्सल लाइन है, ये थीटा है ये थीटा, तो ये दोनों लाइन पैरेलल नहीं होगी, बताओ पैरेलल नहीं होगी, यानी कि ये दोनों लाइन समांतर हो जाएंगी। जब ये दोनों लाइन समांतर हो जाएंगी तो आमने सामने के ट्रायंगल क्या बन जाएंगे, सिमिलर। यहां पर बेसिकली दोनों ट्रायंगल क्या बन चुके हैं, सिमिलर बन चुके, ट्रायंगल पीएसी और ट्रायंगल पीबीडी सिमिलर हो गए, और सिमिलरिटी से रिजल्ट आएगा, सिमिलरिटी से। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, बहुत बेहतरीन कंसेप्ट। तो ये देखो मैंने आपको दो चीजें बताई हैं, ठीक है ना, एक मैंने आपको बताया इंटरनली टच के लिए, दूसरा मैंने आपको बताया एक्सटर्नली टच के लिए। समझ में आई कहानी? अगला कंसेप्ट मेरे प्यारे भाई, कंसेप्ट की कोई कमी नहीं है सर्कल में, हर कंसेप्ट पे पेपर में सवाल पूछा गया। केवल कंसेप्ट कंसेप्ट बताओ तो दो घंटे लगेंगे अगर कंसेप्ट कंसेप्ट ही समझाया जाए, सवाल तो छोड़ दो, ठीक है ना।
अब यहाँ पर ये दो सर्कल है मेरे प्यारे भी, आपके सामने दो सर्कल है। ये दो सर्कल जो हैं एक दूसरे को पी और क्यू पे काट रहे हैं, एक दूसरे को पी और क्यू पे काट रहे हैं मेरे दोस्तों, पी और क्यू पे काट रहे हैं दो सर्कल। इन दोनों सर्कल की मेरे दोस्तों कॉमन टेंजेंट है, डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट है ए बी और ये सी डी। तो देखिए जो लंबाई ए बी की होगी वही लंबाई सी डी की होगी, ए बी और सी डी की, ठीक है ना बच्चों। आप बोलोगे हाँ जी सर। तो अभी बस इतना देखो कि ये दो सर्कल हैं, ये दोनों सर्कल एक दूसरे को कहां काट रहे हैं, पी और क्यू पे काट रहे हैं, दोनों सर्कल की कॉमन टेंजेंट है ए बी और सी डी। अब जब मैं पी क्यू को आगे बढ़ाता हूं, जब मैं इस पी क्यू को आगे बढ़ाता हूं तो ये जो है टेंजेंट को आर और एस पे काट रहे हैं। मैंने जब पी और क्यू को आगे बढ़ाया, जब हमने पी और क्यू को आगे बढ़ाया तो काट रहा है पॉइंट are पर, ये काट रहा है पॉइंट एस पर। ध्यान से देखो, जैसा पिक्चर ऊपर है वैसा ही नीचे, कोई भेदभाव नहीं है। तो Theorems ये बनती है कि आर एस का स्क्वायर, ये जो आर से एस तक की पूरी दूरी है, आर एस का स्क्वायर बराबर आर एस का स्क्वायर बराबर, ध्यान सुनिएगा, आर एस का स्क्वायर बराबर ए बी, चाहे ए बी ले लो चाहे सी डी ले लो, A B square plus P Q square. दिमाग में बिठा लो, मुश्किल है याद करना तो मुश्किल झेलो, मैं कुछ नहीं कर सकता। 2016 के मेंस के पेपर में सवाल आया था इस पे, 2016 के मेंस में आर एस का स्क्वायर बराबर आर से एस तक की दूरी, ये पूरी दूरी आर एस का स्क्वायर, ये पूरी दूरी आर एस का स्क्वायर बराबर ए, चाहे ए बी ले लो चाहे सी डी ले लो, A B square plus A B square plus P Q square. आपको इसमें से कोई दो वैल्यू देके तीसरी वैल्यू पूछ लेगा, कोई भी दो वैल्यू देके। समझ में आया? आगे चलते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट की तरफ। नेक्स्ट कंसेप्ट, अगला कंसेप्ट, अगला कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे प्यारे, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ठीक है भाई। जैसे आपके सामने सर्कल है, सर्कल है, इस सर्कल के अंदर एक ट्रायंगल बना हुआ है इस प्रकार से ए बी सी, सर्कल के अंदर ट्रायंगल बना हुआ है A B C, A B C triangle बना हुआ है, ठीक है बच्चों। अब मैंने यहां पे एंगल ए का बाइसेक्टर खींचा है, एंगल ए का बाइसेक्टर, ये लाइन एंगल ए का बाइसेक्टर है, आधा ये भी थीटा ये भी थीटा, एंगल ए का बाइसेक्टर। जो साइड बीसी को मिलता है पॉइंट डी पे और सर्कल को जाके मिलता है पॉइंट ई पे, साइड बीसी को डी पर मिलता है और ये पॉइंट ई पर मिलता है। 2012 के मेंस में आया था भाई, उसके बाद से नहीं आया, पर मैं फिर भी बताऊंगा। 2012 के मेंस में सवाल आया था ये वाला, ठीक है ना, ठीक है बच्चों। आप बोलोगे हाँ सर ये डी पर मिलता है ई पर मिलता है, तो बच्चों ध्यान से समझिएगा, मैं अगर यहां पे इसको मिला दूं, इसको यहां पे मिला दूं इसको, तो देखिए सर्कल के आर्क को देखो, आर्क एसी को, इस आर्क एसी द्वारा ये एंगल अल्फा, तो ये भी एंगल अल्फा होगा। आप बोलोगे हाँ सर सेम आर्क में बने एंगल, तो आपको यहाँ पे दो दो ट्रायंगल दिखाई दे रहे हैं, दोनों सिमिलर है, दो दो ट्रायंगल। ये सवाल आया था लेटेस्ट 2021 के पेपर में, दो ट्रायंगल दिखाई दे रहे हैं, थीटा अल्फा थीटा अल्फा, तीसरा एंगल ऑटोमेटिकली इक्वल हो जाएगा, तीसरा एंगल ऑटोमेटिकली इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पे दो ट्रायंगल सिमिलर हैं, तो इन दो ट्रायंगल की सिमिलरिटी पर भी क्वेश्चन बन सकता है। ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, हो सकता है आपको कोई तीन वैल्यू देके चौथी वैल्यू पूछ ली जाए। ट्रायंगल ए बी डी और triangle A E C similar है, सिमिलर। समझ में आया? यस और नो? केवल आप इतना ध्यान रखो, केवल आप इतना ध्यान रखो कि जब भी ऐसा कोई फिगर आएगा कि सर्कल के अंदर एक ट्रायंगल है, ट्रायंगल का हमने खींचा है एक एंगल का बाइसेक्टर, तो दो ट्रायंगल दिखाई दे रहे हैं, दो ट्रायंगल सिमिलर बनेंगे और इस सिमिलरिटी पे क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है ना। प्रॉपर Theorems क्या है? प्रॉपर Theorems आप सुनिएगा, ये है प्रॉपर Theorems मेरे प्यारे भाई, ये वाली क्या है Theorems? ए बी गुणा ए सी, ए बी गुणा ए सी प्लस ए बी गुणा ए सी प्लस अब ये ये सर्कल है, सर्कल के अंदर ट्रायंगल ए बी गुणा ए सी प्लस, पहले मेरे दोस्तों पूरी लेंथ लेंगे ए फिर ये छोटी लेंथ लेंगे डी प्लस ए गुणा डी ए बी साइड है ए सी साइड है, मैंने एंगल ए का बाइसेक्टर खींचा है, ये पूरी लेंथ ए ये छोटी लेंथ डी बराबर होगा ए का स्क्वायर, बराबर ए का स्क्वायर होगा। समझ में आया? आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही। कैसे होगा भाई? ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, जब मैं सिमिलरिटी लगाऊंगा तो यहाँ मेरे दोस्तों अल्फा के सामने एडी है, यहाँ अल्फा के सामने एसी है, एडी बाई एसी, ठीक है भाई। उसके बाद यहाँ ग्रीन एंगल के सामने एबी है या ग्रीन एंगल के सामने ए है, तो एडी गुणा ए, ये जो है ए कितना आ जाएगा, एडी गुणा ए आ जाएगा, एबी गुणा एसी आ जाएगा, आ जाएगा कि नहीं? तो अगर मैं यहाँ पे एबी गुणा एसी की जगह एबी गुणा एसी जो है इसकी जगह अगर मैं एडी गुणा ए रख दूं, एडी गुणा ए प्लस ए गुणा डीई, ए तो कॉमन आ गया, ए यहां भी है, ए यहां भी है, ए कॉमन आ गया। जब ए कॉमन आ जाएगा तो ब्रैकेट में क्या बचेगा, ब्रैकेट में बचेगा AD plus D, AD plus D और एडी प्लस डी फिर से ए बन गया, तो ए का स्क्वायर हो गया कि नहीं? तो ये Theorem भी सिमिलरिटी से ही आई है। बेसिकली अगर ये Theorem आ भी जाती है पेपर में तो आप आसानी से कर पाओगे, कोई भी ऐसा सवाल बनाया जाए पेपर में हर बालक आसानी से कर सकता है। बस आपको यह ध्यान रखना है कि दोनों ट्रायंगल सिमिलर बनेंगे, ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर बनेंगे, ठीक है ना। आगे चलते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट की तरफ चलेगा मेरे दोस्तों। ये तो सभी ने देखा होगा, ये तो सभी ने देखा होगा। देखो बच्चों, अगर किसी सर्कल की दो जीवाएं एक दूसरे को 90 डिग्री के एंगल पर काटती हैं, सर्कल की दो कॉर्ड एक दूसरे को 90 डिग्री के एंगल पे काटती हैं, यहां पे प्रूफ भी लिखा हुआ है, मैं प्रूफ नहीं समझा सकता। जैसे सर्कल है, इस सर्कल की दो जीवाएं हैं ए बी और सी डी, ये दोनों जीवाएं एक दूसरे को यहां काटती हैं 90 डिग्री के एंगल पर। ये एंगल जो है ये 90 डिग्री का है मेरे प्यारे भाई, 90 डिग्री का, ठीक है बच्चे। अब ये लेंथ एक्स है, ये वाई है, ये जेड है, ये डब्ल्यू है, यहां काटती हैं, ये पॉइंट पी मान लेते हैं, पी पर ए बी और सी डी एक दूसरे को पी पर काटते हैं 90 डिग्री पर। ये चारों लेंथ सेगमेंट आपको दिया, ये एक्स, ये वाई, ये जेड, ये डब्ल्यू। अगर ये चारों लेंथ सेगमेंट दिया है तो सर्कल की जो रेडियस होगी वो होगी under root x square plus y square plus z square plus w square बटे दो। बिठा लो दिमाग में, सर्कल की रेडियस कितनी होगी, under root of x square plus y square plus z square plus w square बटे दो। ये चारों लेंथ सेगमेंट अगर आपको दिए हैं एक्स वाई जेड डब्ल्यू, ठीक है ना। पहली बात तो एक्स गुणा वाई बराबर जेड इंटू डब्ल्यू होगा, पहली बात तो कि दो कॉर्ड एक दूसरे को काट रही हैं तो प्रोडक्ट सेम होना चाहिए, एपी गुणा पीबी बराबर सीपी गुणा पीडी, और ये दोनों कॉर्ड 90 डिग्री के एंगल पे इंटरसेक्ट कर रही है तो रेडियस क्या होगा, under root x square plus y square plus z square plus w square बटे दो। ये सर्कल की रेडियस होगी। रेडियस है, डायमीटर, एरिया कुछ भी पूछ सकता है। एक कंसेप्ट यहां से और बन जाता है, एडवांस लेवल का है, अभी तक नहीं आया पेपर में, पर आएगा जरूर। देखो ध्यान सुनेगा भाई, अगर मैं इसको यहां से मिला देता हूं तो सपोज ये लेंथ स्मॉल ए है, इसको यहां से मिला देता हूं, ये लेंथ स्मॉल बी है, ये आपको दे दिया, आपको दे देगा स्मॉल ए और स्मॉल बी। तो आप बताओ x square plus w square क्या है, ये x square plus w square क्या है मेरे प्यारे, जवाब दो आप भाई। ये पाइथागोरस से x square plus w square नब्बे है, क्या आ जाएगा, रूट ए स्क्वायर आ जाएगा कि नहीं पाइथागोरस Theorem से? ये y square plus z square नब्बे पाइथागोरस Theorem से कितना आएगा, बी स्क्वायर आएगा, y square plus z square b square बटे दो, यानी कि सर्कल की रेडियस कितनी आएगी, root a square plus b square बटे दो, root a square plus b square बटे दो। ये भी कंसेप्ट बनेगा, root a square plus b square बटे दो। समझ में आई बात? आप बोलोगे हाँ जी सर बात समझ में आई है, ठीक है ना। तो दोनों कंसेप्ट मैंने आपको समझा दिया अच्छी तरीके से। अगला कंसेप्ट देखो बच्चों, देखो अब यहां पे टची टची मैं आपको समझाऊंगा, टची टची केसेस। देखिए, अगर दो सर्कल एक दूसरे को एक्सटर्नली टच करते हैं, बाहर से टच करते हैं, अगर दो सर्कल एक दूसरे को एक्सटर्नली टच करते हैं, बाहर से टच कर रहे हैं, जैसे दो सर्कल है बाहर से टच कर रहे हैं, तो उन दोनों सर्कल के सेंटर्स और ये टचिंग पॉइंट एक सीधी रेखा में होंगे, स्ट्रेट लाइन होगी। जैसा पिक्चर ऊपर है वैसा ही पिक्चर नीचे है, कोई भेदभाव नहीं। तो पूछा जाता है कि अगर दो सर्कल एक दूसरे को एक्सटर्नली टच कर रहे हैं तो उनकी कितनी कॉमन टेंजेंट पॉसिबल है? तीन टेंजेंट पॉसिबल है, एक ऊपर है ए बी, एक नीचे सी डी और तीसरी हो गया ई एफ, तीसरी ई एफ। ऐसे टच कर रहे हैं तो ये दो हैं और एक ए है, तीन टेंजेंट पॉसिबल है मैक्सिमम। एक्सटर्नली टच करते हैं तो सेंटर के जो बीच की दूरी होगी वो रेडियस का सम होगी। अगर दो सर्कल एक्सटर्नली टच करते हैं तो ये स्ट्रेट लाइन होगी और उनके सेंटर के बीच की दूरी होगी रेडियस का sum R one plus R two. क्या होगी दूरी? R one plus R two. Next concept, भाई अगर दो सर्कल एक दूसरे को इंटरनली टच करते हैं, इंटरनली टच इस तरीके से इंटरनली टच करते हैं, तो इन दोनों सर्कल के सेंटर्स और ये टचिंग पॉइंट एक ही सीधी रेखा में होंगे और मैक्सिमम कॉमन जो टेंजेंट होगी वो वन होगी और सेंटर के जो बीच की दूरी होगी वो रेडियस का डिफरेंस होगी। अगर दो सर्कल एक दूसरे को इंटरनली टच कर रहे हैं तो उनके सेंटर के जो बीच की दूरी है वो रेडियस का डिफरेंस होगी। समझ में आया? नेक्स्ट कंसेप्ट देखिए, ये रहा चित्र आपके सामने ना। अगर दो सर्कल एक दूसरे से पर्याप्त दूरी पे, दोनों सर्कल जो है एक दूसरे से ज्यादा दूरी पर, यानी कि उनके सेंटर के जो बीच की दूरी है ओ वन ओ टू वो रेडियस के सम से ज्यादा है, रेडियस के सम से ज्यादा है, सेंटर जो है वो त्रिज्याओं के सम से ज्यादा दूरी पर है। तो इस केस में मेरे दोस्तों चार टेंजेंट खींची जा सकती है मैक्सिमम। दो होंगी ऊपर ए बी और सी डी, जिनको हम बोलते हैं डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट, ए बी और C D direct common tangent, और दो होती है मेरे प्यारे भी इस तरीके से टेढ़ी टेढ़ी अभी एस आर और पी क्यू, इनको हम बोलते हैं transverse common tangent, transverse common tangent. तो चार टेंजेंट खींची जा सकती हैं। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर। अब पेपर में सवाल ऐसे बन जाएगा कि दो सर्कल है जिनकी रेडियस 7.3 और 5.7 रेडियस है जिनकी, और उनके सेंटर के जो बीच की दूरी है वो 15 है, बताओ इनकी कितनी टेंजेंट पॉसिबल है। ऐसा सवाल बन जाएगा पेपर में कि दो सर्कल है जिनकी रेडियस 7.3 और 5.7 है, उनके सेंटर के बीच की दूरी 15 है, बताओ कितनी टेंजेंट खींची जा सकती है। तो रेडियस का सम आ रहा है 13, रेडियस का जो सम है उससे ज्यादा है सेंटर के बीच की दूरी, यानी कि ये फिगर आएगी सेंटर के जो बीच की दूरी है वो रेडियस के सम से ज्यादा है, यानी कि दो सर्कल एक दूसरे से पर्याप्त दूरी पर है, ठीक है भाई, वो टच नहीं कर रहे तो चार टेंजेंट पॉसिबल होंगी। ठीक है बच्चों, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। अगला कंसेप्ट देखिए, अगर दो सर्कल एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं, इंटरसेक्ट जैसे यहां पर है, दो सर्कल एक दूसरे को ये ए और बी पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो इस केस में उन दोनों की मैक्सिमम दो ही टेंजेंट खींची जा सकती है, मैक्सिमम दो डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट, एक ऊपर एक नीचे, एक ऊपर एक नीचे, मैक्सिमम दो टेंजेंट खींची जा सकती है। अच्छा, ये दोनों सर्कल एक दूसरे को यहां पर टच कर रहे हैं ए बी पर, ए बी पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, सॉरी, तो ये जो लाइन होगी ए बी, ये दोनों सर्कल की कॉमन कॉर्ड कहलाई जाएगी। क्या कहलाई जाएगी लाइन ए बी? दोनों सर्कल की कॉमन कॉर्ड, उभयनिष्ठ जीवा, उभयनिष्ठ जीवा ए बी को क्या कहते हैं? Common chord. अब जैसे सर्कल का सेंटर ओ वन है, इस सर्कल का सेंटर ओ टू है, अगर मैं इसको मिलाऊंगा ओ वन ओ टू को, तो जैसा पिक्चर ऊपर है वैसा ही पिक्चर नीचे होगा, कोई भेदभाव नहीं होगा। ये सी है, जैसा पिक्चर ऊपर है वैसा ही नीचे, भाई ये सीधी रेखा है, ऊपर नीचे बराबर होगा एंगल नब्बे नब्बे है, यानी कि मेरे दोस्तों जो एसी है वही बीसी है मेरे प्यारे भाई, और होगा एबी का आधा।
कभी कभी कॉमन कॉर्ड की लंबाई निकालने के लिए पेपर में आ जाता है, तो कॉमन कॉर्ड की लंबाई कैसे निकालेंगे, जवाब दो भाई। ये सर्कल की रेडियस है आर वन, ये सर्कल की रेडियस है आर टू, और ये दोनों सर्कल के बीच की दूरी है, सेंटर के बीच की दूरी है डी, आपको दिया रहेगा, ये दिया रहेगा। तो आप इस ट्रायंगल का एरिया निकाल सकते हैं, ट्रायंगल का एरिया निकाल सकते हैं, इस triangle O one A O two का एरिया निकाल सकते हैं, area O one A O two area निकाल सकते हैं। भाई अगर किसी ट्रायंगल की तीनों भुजाएँ दी हैं तो हीरोन्स फॉर्मूला से एरिया आ जाएगा। अब एरिया क्या होता है भाई, जैसा ऊपर है वैसा नीचे नब्बे डिग्री का कोण बनेगा, स्ट्रेट लाइन है, ऊपर नीचे बराबर करना है तो नब्बे नब्बे। एरिया क्या होता है, एक बटे दो बेस गुणा हाइट, एक बटे दो बेस क्या है, बेस है सेंटर के बीच की दूरी इंटू हाइट, हाइट क्या आ जाएगा मेरे दोस्तों एसी। तो यहाँ से आप एसी फाइंड आउट कर सकते हैं और एसी आपने निकाल ली तो उसका दुगना आ जाएगा कॉमन कॉर्ड। ये तरीका है, ये कंसेप्ट है, दिमाग में बिठा लो कि अगर कभी भी ऐसा सवाल आएगा तो आप triangle O one A O two का एरिया निकालो और एरिया बराबर एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई कर देंगे, आधार है डी और एसी जो है मेरे दोस्तों हाइट हो जाएगी, हाइट आ जाएगी तो मेरे दोस्तों सवाल सॉल्व। ठीक है, नेक्स्ट कंसेप्ट, अगर एक के अंदर एक सर्कल है तो कोई टेंजेंट नहीं खींची जा सकती, कोई टेंजेंट पॉसिबल नहीं है। अगला कंसेप्ट मेरे प्यारे भाई, बेटा ये तो केवल कंसेप्ट बता रहा हूँ, कंसेप्ट इन पे बेस सवाल आपको खुद से करने हैं, खुद से, ठीक है जी। चलो ये बताओ, अब उतारते रहो, पीपीटी में इनकी अपलोड करवा दूँगा, ये हमारी कंसेप्ट इनकी बुक में भी दिए हुए हैं, बनाएँगे। Length of direct common tangent, direct common tangent की लंबाई, डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट की लंबाई। आपके सामने बच्चों दो सर्कल हैं, दो सर्कल सभी को साफ साफ दिखाई दे रहे हैं, दो सर्कल आपके सामने बच्चों दो सर्कल हैं, उनके सेंटर के बीच की दूरी है ओ वन ओ टू, उनके सेंटर, उनके सेंटर के बीच की जो दूरी है डी है। इस सर्कल की रेडियस are to है, इसकी आर वन है, इसकी जो रेडियस है वो आर वन है, इसकी जो रेडियस है वो are to है। तो यहाँ प्रूफ भी लिखा हुआ है, वैसे जरूरत नहीं है। तो ये होते हैं direct common tangent, A B और सी डी, डीसीटी बोलते हैं, डीसीटी शॉर्ट में क्या आएगा, under D square minus under D square minus R one minus R two का होल स्क्वायर। यहाँ से पैरेलल लाइन ड्रॉ करते हैं, पैरेलल लाइन are to है तो ये भी are to आएगा, ये बचेगा R one minus R two, R one minus R two बचेगा नब्बे डिग्री, पाइथागोरस से आएगा under D square minus R one minus R two का होल स्क्वायर। मेरे प्यारे भी बड़ा अच्छे से प्रूफ यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये R one minus R two बचेगा आपका, ठीक है ना। अब length of transverse common tangent, आपके सामने मेरे प्यारे भाई यहाँ पे दो सर्कल दिखाए गए, इनकी रेडियस आर वन और are to है। आपके सामने यहाँ पे दो सर्कल दिखाए गए, इनके सेंटर के जो बीच की दूरी है वो डी है, दोनों सर्कल की जो रेडियस है आर वन और are to है, सेंटर के बीच की दूरी डी है मेरे प्यारे भाई, ठीक है ना। तो ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट है, तिर्यक बनी स्पर्श रेखा पी क्यू और आर एस, पी क्यू और आर एस क्या है मेरे दोस्तों, ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट, दोनों की लंबाई बराबर होगी, क्या होगी, under D square minus R one plus R two का whole square, under root D square minus R one plus R two का whole square, under root D square minus R one plus R two का होल स्क्वायर। दो सर्कल की डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट हमेशा ही ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट से बड़ी होती है, दो सर्कल की डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट हमेशा ही उनके ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट से बड़ी होती है। Direct common tangent is greater than transverse common tangent, ठीक है ना। आजकल एक बड़ी चीज ट्रेंडिंग में सिमिलरिटी पे पूछ लेता है भाई, यहाँ पे दो दो ट्रायंगल आपको दिखाई दे रहे हैं, आपको आपको दो दो राइट एंगल ट्रायंगल दिखाई दे रहे हैं, दो दो सिमिलर है, आपको यहाँ पे दो दो राइट एंगल ट्रायंगल दिखाई दे रहे हैं, दोनों राइट एंगल ट्रायंगल एक दूसरे के सिमिलर है। भाई ये नब्बे डिग्री है टेंजेंट रेडियस के बीच में, ये भी नब्बे डिग्री है, ये वर्टिकल अपोजिट एंगल है, वर्टिकल अपोजिट एंगल, तीसरा एंगल ऑटोमेटिकली सेम हो जाएगा। दो एंगल बराबर है, तीसरा ऑटोमेटिकली बराबर हो जाएगा। तो दो राइट एंगल है, दोनों आपस में सिमिलर होंगे, सिमिलर सिमिलर है तो सिमिलरिटी से भी सवाल बन सकता है। आगे चलते हैं अब नेक्स्ट। तो अगर दो सर्कल एक दूसरे को एक्सटर्नली टच करते हैं, अगर दो सर्कल एक दूसरे को एक्सटर्नली टच करते हैं तो उनके जो सेंटर के बीच की जो दूरी है वो कितनी आ जाएगी, R one plus R two radius का सम, इसकी रेडियस आर वन, इसकी R two, R one plus R two. तो डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट की जो लंबाई होगी, डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट की अगर दो सर्कल एक्सटर्नली टच करते हैं two under root R one R two क्यों होगी भाई, डी की जगह R one plus R two रख देंगे, फॉर्मूले में ये आएगा। तो अगर दो सर्कल जिनकी रेडियस आर वन और are to हैं वो एक दूसरे को एक्सटर्नली टच करते हैं, बाहर से स्पर्श करते हैं, तो उनकी डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट की लंबाई होगी two under root R one R two, two under root R one R two. समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आया है। अगर दो सर्कल एक दूसरे को एक्सटर्नली टच करते हैं तो direct common tangent two under root R one R two. Next concept मेरे प्यारे भाई, यहां पे ध्यान से देखिएगा बच्चों, ये दो सर्कल हैं, दो सर्कल, ये इनकी डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट है, डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट है, बीच में खाली जगह में भी एक सर्कल डाला जा सकता है। अब इसकी रेडियस आर वन है, इसकी are to, इसकी रेडियस जो है आर थ्री। तो भैया ये एसी कितना आ जाएगा, एसी आ जाएगा two under root R one R three, इस कंसेप्ट से, इसी कंसेप्ट से। ये बीसी क्या आ जाएगा भैया, बीसी कितना आ जाएगा, बीसी, बीसी आ जाएगा two root R two R three, बराबर क्या आ जाएगा, बराबर आ जाएगा ए बी, ये रेडियस आर वन है, are to externally touch कर रहे हैं तो ए, ए बी आ जाएगा। दो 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 कट गया, दोनों तरफ R one R two R three से भाग देंगे root R one R two R three से, तो कंसेप्ट बनेगा one by root R three बराबर one by under root R three बराबर one by under root R one plus one by under root R two, ये कंसेप्ट बनेगा, ठीक है ना। वन बाई, अगर इन दोनों सर्कल की radius R one R two है तो बीच वाले सर्कल की रेडियस आर थ्री है, तो one by under root R three बराबर one upon under root R one plus one upon under root R two, one by under root R three बराबर one upon under root R one plus one by under root R two. समझ में आया? बहुत बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, सब बालक लोग समझता है। आगे चलेंगे, ये रहा यहाँ पे ना। नेक्स्ट बच्चों सुनिएगा, अगर दो सर्कल एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं ए और बी पर तो ये लाइन कहलाएगी कॉमन कॉर्ड। भाई ये ए बी कॉमन कॉर्ड है, ये पी पर काट रहे हैं मेरे दोस्तों, सेंटर को मिलाने वाले नहीं, ये नब्बे होगा, जो ऊपर एपी है नीचे पीबी। अभी मैंने समझाया, अगर इस कॉमन कॉर्ड की लंबाई निकालनी है तो हम एरिया को बराबर करते हैं, एरिया को बराबर। Triangle O one A O two का जो एरिया होगा वो क्या होगा, half of O one O two गुणा एपी। ठीक है बच्चे, आप बोलोगे हाँ जी सर। नेक्स्ट और लास्ट कंसेप्ट, नेक्स्ट और लास्ट, अगर दो सर्कल एक दूसरे के सेंटर से होकर गुजरते हैं, अगर दो सर्कल हैं वो एक दूसरे के सेंटर से होकर गुजरते हैं, अगर दो सर्कल एक दूसरे के सेंटर से होकर गुजरते हैं तो दोनों की रेडियस बराबर है, सेंटर से परितक की दूरी रेडियस, सेंटर से परितक की दूरी रेडियस, दोनों की रेडियस सेम है। अगर दो सर्कल एक दूसरे के सेंटर से होकर गुजरते हैं तो उनकी रेडियस सेम होगी। जैसे यहां पर if two circle pass through each other centre, तो दोनों की रेडियस सेम होगी, तो ये बनेगी कॉमन कॉर्ड, इक्विलेटरल ट्रायंगल बन जाएगा यहाँ पे भाई, ये भी रेडियस, ये भी रेडियस, ये भी रेडियस, तो ये कॉमन कॉर्ड की जो लंबाई होगी भाई, अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड are है तो इक्विलेटरल ट्रायंगल की हाइट होगी, हाइट का दुगना, जो ऊपर है वही नीचे, तो दो से दो कट जाएगा रूट थ्री आर. यानी कि अगर दो इक्वल सर्कल इक्वल रेडियस के एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं तो कॉमन कॉर्ड की जो लंबाई होगी वो होगी root three R, root three R. Mains के पेपर में इस पे सवाल भी आया था। ठीक है बच्चे, बोलो। चलिए लास्ट आपका रह गया मेरे दोस्तों, अगर आपके पास ये सर्कल है, सर्कल के अगर सर्कल के अंदर कोई ऐसा क्वाड्रिलेटरल बनाया जाए कि उसके चारों वर्टेक्स, अगर किसी क्वाड्रिलेटरल के चारों वर्टेक्स एक सर्कल की परिधि पे है, परिधि पे ए बी सी डी जैसे ही हो गया, तो एक क्वाड्रिलेटरल कहलाता है cyclic quadrilateral. Cyclic quadrilateral, cyclic quadrilateral में आमने सामने के एंगल का जो सम होता है, आमने सामने के एंगल का सम वो 180 डिग्री होता है चक्रीय चतुर्भुज में आमने सामने कोणों का सम। अगर आप इसको आगे बढ़ाओगे साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का, तो ये एक्सटीरियर एंगल थीटा, तो ये भी थीटा होगा भाई, ये थीटा, इससे सटा हुआ एंगल ये है, इसके सामने वाला एंगल ये है। तो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का एक्सटीरियर एंगल जो होता है वो अपोजिट इंटीरियर एंगल के बराबर होता है। क्यों बच्चों? ये थीटा, तो ये 180 डिग्री माइनस थीटा, आमने सामने का सम स्ट्रेट लाइन है तो ये थीटा बचेगा, स्ट्रेट लाइन है थीटा, तो एक्सटीरियर एंगल जो हो गया वो अपोजिट इंटीरियर के बराबर आएगा। समझ में आया? आप बोलोगे जी। तो ये सर्कल की सारी Theorems थी।